उनके एलीट्स में और उनकी जनता में हमेशा एक विभेद रहा है और साओधी अरेबिया इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है आपको इस बात से अंदाजा रहेगा कि साओधी अरेबिया अभी तक हमास के फेवर में खुल कर कभी नहीं बोला है और इस वार में भी साओधी अरेबिया ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध थमें तो फिर से अपने USA का जो नज़दीक आने का एक एजेंडा था उसका वो आगे बढ़ा सके और सिर्फ साओधी अरेबिया भी नहीं जितने भी आसपास के देश है जॉर्डन ले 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 देखिए इनका एजेंडा क्या था इसराइलियों का कि किसी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप में धकेल दिया जाए तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी वन्स एट फौर ओल ये सेटल हो जाएगा लेकिन इजिप इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाते थे लेकिन साओधे अरेबिया का सबसे बड़ा अब्जेक्शन है कि हमास मुस्लिम ब्रदर हुट का पार्ट है जो मुस्लिम ब्रदर हुट एक तरह से इसलामिक डिमॉक्रसी पूरे वेस्टेशिया में चाता है और इजिप्ट उसका अड़ा है और इसी तरह जितने भी लेकिन आपने एक बड़ी बात कही कि जनता और लोग उनके जो नेता उनमें एक राय नहीं है लेकिन कुछ ऐसे देश हैं जहां पर सरकारें चाहें एंटी इस्रेल ना हो लेकिन एंटी समेटिजम घटनाए वहां पर बहुत बढ़ गई हैं और मैं चाहता हूं कि मैं अपने वीवर्स को यह दिखा हूं इसके लिए मुझे आपर गोप्रो आपर स्टूडियो जाना पड़ेगा जहां से हम ग्राफिक्स आपको दिखाएंगे त्योंकि देखिए अब पैलेस्टीन के समर्तन में आपने बहुत हेट क्राइम दिख रहे हैं आप देखिए गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहूदी विरोधी घटनाय अचानक बढ़ गई हैं अमरिका के लॉस एंजलेस ब्रिटन के लंडन चीन में सोशल मीडिया पर इसके अलावा जर्मनी और दक्षिन अफ् अथा, धर्म, परंपरा और राजिका प्रतीक है यानि वो मार्किंग कर रहे हैं यानि वो बता रहे हैं कि ये घर जिसमें यहूदी रहता है कोई यानि वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये यहूदी है अब वो मार्किंग किसले कर रहे हैं आप इन घटनाओं से यह मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है लेकिन जिस हेट क्राइम के मैं बात कर रहा हूँ गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच लंडन में यहूदियों और मुसल्मानों के खिलाफ हेट क्राइम अचानक काफी बढ़ गया है आप देखिए यहूदि हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच यानि करीब साले 1300 परसंट का इजाफा हलाकि मुसल्मानों को भी निशाना बनाये गया है उनके खिलाफ भी घटनाएं हुई है इसी दर्मियान 1-18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी वो अब बलकर 101 हो गई है यानि यह 140 फिजदी जादा है लेकिन कंपैरिजन कोई नहीं है यहूदी धर मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख रहा पहला क्या गाजा के लिए दुनिया भर के मुसल्मान एक होंगे और दूसरा क्या इसरेल में मचेगा परमाडू घमासान यह दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे क्योंकि यह दो बहुत बड़ी खबरे हैं लेक इसरेल के खिलाफ बहुत बड़ी बात कह दी है तुरकिये के राश्ट्रबती ने मुसलिम देशों से इसरेल के खिलाफ मिलकर जंग लडने को कहा है उन्होंने अपील की है इतना ही नहीं एरदोन ने तो यहां तक कह दिया कि इसरेल के खिलाफ सन्युक्त सेना बनाने के लि उन्होंने बेहत सक्त लहजे में कहा कि ऐसा लगता है कि इसरेल ने अपना आपा खो दिया है एर्दोवन ने इसरेल को युद्ध अपरादी बताते हुए उसे इनसाफ के कटगरे में खड़ा करने की बात भी की है उन्होंने गाजा मेजरेल के युद्ध परादों में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरो भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाब तो आईए आपको बताते हैं कि रेसब तैयब अर्दोवान है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है जरा बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्क्रपती चुने गए हैं इससे पहले वो अर्दोवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं तुर्किये पर लंबे समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आतातुर्क के रिकॉर्ड को तोल चुके हैं अर्दोवान दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोवान की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्कीय नहीं इरान भी गाजा की जग में इस्रेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को लामबन करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्कीय और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूरती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सर्वोच निता ने मुस्लिम देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान की अपील कर रहे है क्या ये वाकई हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वार के अनाउंसमेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया जिस तरह से खूती ह tiles Allah, Hamas सब अक साथ अजरेल को निशाना बना रहे है क्या दूसरे बड़े देश बड़े मुस्लिम देश गाजा पर इस्लामिक देशों को फैसला करना होगा लोगों की मौत हो चुकी है इस्रेल के हमले में गाजा में मौत का आखड़ा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8,796 हो गई है गाजा और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हैं हूती मिसाइल का विनाशक यहां पर आपको दिखाते हैं हूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटेक करने की कोशिश कर रहा है इसरेल पर यह है इसरेल का वो एर डिफेंस सिस्टम जो उसकी मिसाइलों को लगातार कभी अमरिका तो कभी इसरेल उसकी मिसाइलों को ह भाग कर सकता है यह उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखिए इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पैंद है मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट ने है जनरल संजय कुलकरली है अस डेफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मेरे साथ ग्रुप कैपटन विनोद आउकस्टीन है और विनोद आउकस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और मेरे साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनरल कुलकरनी मैं आप से शुरू करूँगा ये जो गाजा में हम सुरंगे दिखा रहे हैं हिजबुल्ला की सुरंगे दिखा रहे हैं इन सुरंगों का क्या वक्त आ चुका है जिस तरह से इस्रेल की सेना वहां घुसी है अब फाइनल जो लड़ाई है इन सुरंगों में लड़ी जानी है आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा और मैं इस मॉडल के जरीए भी आपको बढ़ाने की कोशिश करूँगा यह जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है यह उस इलाके को दर्शारा है जो गाजा पत्ती है और यह जो हरी आप देख रहे हैं यह गाजा पत्ती जो तक्रीबन आप लगा सकते हैं कि 40 किलोमेटर लंबी है और 10 से 12 किलोमेटर चौड़ी है और 355 किलोमेटर का इसका इलाका है और इसके नीचे 500 किलोमेटर के आप सुरंगों का जाल बिछा रखा है और यह जो 500 किलोमेटर का जाल बिछा रखा है यही कारण है कि जब हमास ने हमला किया साथ अक्तूबर को तो हमास को यह लगा कि इसरेल जो है तुरंट हमला करेगा और वो इनको जो जाल बिछा रखा है इनोंने सुरूंगों का उसमें वो फच जाएगा और उस फचने के इसरेल जो हार माननी पड़ेगी इसरेल को लेकिन शायद उसको इस बात के एहसास थे हुआ कि इसरेल ने जो है थोड़ा बहुत जो तुमाचा लगा उस तुमाचे के बाद जो दो तिन दिन इसरेल ने लिए अपने आपको समारने के लिए उसके बाद जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरे जो सुरंगे बिशा रखी है उस सुरंगे की जो लड़ाई है वो वाकि बहुत बहुत खतरनाक है और इसलिए जो मलबा बन रहा है दबा करके जो फारिंग हो रही है गाजा पट्टी के उपर उसका मकसद ही है इस सुरंगों का जो एंट्री है एक्जिक पॉइंट है उसको बंद किया जाए गैस का इस्तिमाल किया जाए किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे बहुत बढ़ी आपने कहा कि क्यों नहीं गाजा पट्टी के लोग इस सुरंगे हैं उनका जो लोजिस्टिक सस्तेनेंस ह वो उनके 50,000 लोगों के लिए हैं जाय हो दो मेने के लिए बनाया हूँ अगर लंबी लड़ाई खिछती है तो फिर आप देखेंगी कि उधर भी पानी की कमी हो जाएगी खाने की कमी हो जाएगी बिझली की कमी हो जाएगी जेनरेटर में तेल नहीं होगा तब वो सरेंडर करेंगे लेकिन सेर मार तो रहा है हमास हमार मर रहा है आम फिलिस्तिनी ये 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 देखे सबसr Juda के लड़ाके तो उन लोगों की ओ रही है अब वह हमास ये तो नहीं लोंग ediyorum यार नेवल लेखे पटी का एक हमने यहाँ पर detailed map अपने दर्शकों के सामने रखा है और एक एक चीज हम बता रहे हैं कि यहाँ से शुरू करें जो कि यह North Gaza है और यहाँ से देकर South Gaza तक यह बीच का जो यह highway हम आपको दिखा रहे हैं जो main main points हैं जो camps हैं जो गाजा में plants हैं जो यहाँ पर यह जबालिया कैम बहुत सुना होगा आपने यह सब यह सब जो है यह कैसे यहाँ पर अब IDF के निशाने पर है और बहुत आसानी से वो इसको कैसे pin point targeted attack कर रहे हैं यह सब हम अभी बताएंगे ग्रूप काप्टेन विनोद आगस्टिन एक चीज मुझे बताइए क्योंकि अब हम कह रहे हैं कि हूती भी आ रहा है हम कह रहे हैं यहाँ पर अब दूसरे तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ चाप्टेन आगस्टिन मुझे बताया जा रहा है काप्टेन विनोद आगस्टिन डिस्कनेक्ट होगा है मैं उनके पास जाऊंगा लेकिन हमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रती सहनुभूती है और यह अक्रॉस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्की है यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए है तो वो इसलिए भी गए है कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हलाकि इरान और तुर्की में बिलकुल नहीं पड़ती उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ है कि एक मत्यक के है पूरे इसलामिक वर्ल्ड में कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए और उसको एक वजन दिया जाए उसमें वो हमास को ही नहीं बलकि इसराइल के खिलाव भी है और पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है ऐसा नहीं है लेकिन वो कितना सहयो करें हो कि इस समय सिर्फ इरान उनके साथ खड़ा है तुर्किये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे है जो आपने तीनों एच बताए हमास, हूती और हेजबॉला ये तीनों इरान समर्थी थे हैं और तीनों इरान के समर्थन में यहाँ पर जो भी अटैक हो वो करते हैं ये येमन नहीं है तो आप समझ सकते हैं पूरा इस्लामिक वर्ल्ड इस समय साथ है लेकिन जब बात होगी कि एक्चुली इंटर्वीन करना है तो कोई सामने नहीं आएगा अब तक जितने भी इस्लामिक कंट्रीज हैं उन्होंने सिर्फ इनको बर्ग लाया है किसी ने इनको ये नहीं बताया कि देखो एक सोलूशन जो है एक शांतिपूर्न हल धूना जाए उसका उन्होंने कभी एमफेसाइज नहीं किया और इसको इसराइल की पॉलिटिक्स ने भी सपोर्ट किया है अगर आप मुझे एक मिनट का समय दें तो 2019 में नेतनियाहु ने अपने सेंटर राइट लिकुड पार्टी में एक स्पीच में कहा था और ये नियूर्ट टाइम्स में है आप बात कर रहे हैं सराइल भी पुरी तरह के जानता है अब जो कह रहे हैं उसका मतलब 2019 में आप कंफर्म करिएगा इसको 2009 में या 2019 में 2019 में हमास को सपोर्ट करने की बात नेतनियाहु ने कही थी आप यह कह रहे हैं बिलकुल हमास को सपोर्ट नहीं इगनोर करने के लिए कि उनको फंड्स आने दीजिए उनको सपोर्ट मिलने दीजिए यह हमारी पार्ट अफ स्ट्रेटिजी है यानि उनकी इंटेलिजेंस फेलियर जो दिखा रहे हैं वो शायद intelligence failure नहीं है, उनको पता था कि यह attack होने वाला है, इतने बड़े सुरंग बने हैं, एक विस्फोंग होने वाला है, उसको ignore किया है। कोशिश की है, यह missile हमले की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से यह missile यहां से निकल रही हैं, अब हूती के पास क्या वो 2200-2300 किलो मीटर तक जाने वाली missile हैं, क्योंकि यह हूती को अकर यमन से मारना है, तो इस रेल तक करीब इतनी दूरी है सर, और इसी बीच आ और उने एक animation वीडियो भी जारी किया, वो वीडियो भी जारी जो किया, वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन अब तक गाजा पर 11000 हमले हो चुके हैं, 11000 हमले हो चुके हैं अब तक, और अगर आप 25 दिन, तो किया 26 वा दिन है, 25 दिन का average निकालें तो यह करी हमास जो है, वो टिका हुआ है, नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है, एक तरफ हूती हमास और हिजबुला है, दूसरी तरफ भी आईडिया फे, और यह इरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ ख़़े दिख रहे हैं, लग रहा है कि एसकेलेट हो रहा है, एसकेलेट होना न यह उचाई पर पहुंचेंगे, यह तो आपने जो बात कही सर इतनी समझ में आती है, तो शायद लोग वारी नहीं करते हैं, लेकिन देखिए इसे बीच गाजा पर इसरेली बॉम देखिए, गाजा पर इसरेल के बॉम आपको दिखा रहा हूँ मैं, यह कैसे गाजा पर दि जितना से वाँ मौत हुई है, सब इस वक्त कहीं न कहीं उस खौफ के साई में जरूर होंगे, लेकिन इस बीच हमास है, जो कह रहा है कि हम लोहा लेंगे और हम नहीं छोड़ेंगे, तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इसरेली सिना ने हमले जारी कर रखे हैं, आईड के उन इलाकों को मैं दिखाता हूँ, यहां पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरीए, यह 3D ग्राफिक्स आपके सामने, जैसे आपसे देख सकते हैं, उत्तरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सिटी, जुहूर, अद कोई स्ट्राटिजी दिखती है, यहां पर जिसमें आपको लगता हूँ कि इधर ही इतने अटैक क्यों हो रहे हैं, देखेगा यह जो नौदन गाजा है, जिसमें दो डिस्ट्रिक्ट हैं, जैसे का आपने उत्री गाजा और गाजा में सिटी, यह जो इलाका है, तक्रीमन आ जारा किलोमेटर जो है, वो इजिप्ट के साथ लगता है, जिसको राफा बॉर्डर बोलते हैं, इजिप्ट ने भी उसको रुख के रखा हुआ है, इजिप्ट किसी भी महाँ से जो हमास के और फिलस्तिनी हैं, उनको आने नहीं दे रहा है, तो यह जो इलाके हैं, इनको हम बास्ते यूमन शील्ड बना रिका है, जिससे की जितने भी पलस्तिनिन्स हैं, वो यूमन शील्ड है, अब देखें जब दक्षिन कभी आ गया, अब यहां पर उत्तर की बात कर रहे थे, अब दक्षिनी गाजा में बरबादी का मनजर आप देखिए, यहां पर नुसेरत, बुरैज, मगाजी, अलमसदर, दीदलबला, अलकरारा, बानी सुहेला, अबासान, अलकबीरा, खुजा खान, यूनिस, अलफुखारी, अम कमेल, अम अलकिलाब, शौकत असूफी और ताल अससुल्तान, यह तमाम इलाके जो लाल रंग वाले जितने हिससे यहां पर बिलिं पर, क्योंकि इसरेइल ने कहा ता है, हुमैनिटेरिन असिस्टेंस के लिए, उन्होंने कहा था, कि सारे कि सारे नौधन गाज़ा से संदन गाज़ा में जाईएगा, वो लोग गए नहीं, पलाएं उन्हें, क्या नहीं, क्योंकि इजिप्ट किसी को नहीं आने दे रहा है, तो क्योंकि पूरी गाजा पट्टी के साथ दो ही देश हैं, एक इस्रेयल और दूसरा है इजिप्ट और तीसरा है अपना मेडिटेरेंसी, तो क्या कर सकता है, क्योंकि लोग पलाएं नहीं कर पारें, और वहाँ पे लोगों के ऊपर अब मुझे लगता है, इस्रेयल भी अब गाजा में हमास और लिबनन में हizबला के लावा यमन के हुटी विद्रॲयों ने भी इसरेल के खिलाफ मौचा खोल दिया है यमन से हुटी विद्रॲयों ने तीसरी बार इज्रेल पर बलेस्टिक मिसायल मारी है हलाकि इसरेल के Aero 3 Air Defense System ने इस हमले को नाकाम कर दिया खूती विद्रोयों के निशाने पर इसरेल के परमाडू बेस थे लेकिन खूती विद्रोयों की तीसरी बार इस तरह की हिमाकत उनकी फेल हुई और यह इशारा कर रही है कि गलती से भी अगर इसरेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसाइल गिरती है तो इसरेल की धरती से मिडल इस्ट में न्यूकलियर तबाही बढ़ जाएगी यह 2000 किलो मिटर, 200 किलो मिटर तक की मिसाइल हुटी के पास होना यह भी एक सवाल है अपने आप में चर्चा जब इसरेल के आटमी बेस की हो रही है तो यह भी बता देते हैं कि इसरेल में कहां कहां परमाणू केंद्र हैं जो हुटी और हमास के टार्गेट पर हैं डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंद्र है जहां प्लूटोनियम उत्पादन किया जाता है अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहां परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके अलावा फार, जेखरिया, नाहल, सोरे, योधेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं जो हमास और हुटी के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हुटी ने भी बलस्टिक मिसाइल मार कर चिंता बढ़ा दी है इसरेल इस वक्त तीन मोर्चों पर जंग लड़ रहा है गाजा में उसकी सीधी लड़ाई हमास से है तो लेबनन से हिजबुल्ला और यमन से हुटी विद्रोही भी उसे लगातार निशाना बना रहे हैं ऐसे में अब अमेरिका ने भी इसरेल को सेन साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी है सिर्फ 24 घंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A ग्लोब मास्टर 3rd की 53 उडान और C-5M मिलिटरी ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट की साथ उडाने देखी गई है अमेरिका ने मध्यपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फोर्स के 300 जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की सबसे बड़ी ताकत भी यही अमेरिका का सपोर्ट है जो वहाँ पर हर तरह से उसको मदद कर रहा है मेरे साथ ग्रूप करटेंट विनोद आगस्टीन है मैं उनके पास जाओ उसे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद कैसे चल रहा है यह आप देखिए गाजा के भीतर जमीन पर इसरेल के युद की तस्वीर अब आपके सामने आ रही है जमीन पर इजरेल की सेना अब वहाँ अपना ओपरेशन चला रही है लगातार वो वहाँ पर टैंकों के जरिए बुल्डोजर के जरिए पैदल सैनिक गाजा के अंदर घुस चुके हैं और नेतन्याहू तो खुद कह चुके हैं कि ये थर्ड स्टेज है इसका मतलब थर्ड स्टेज के बाद अब यहाँ पर जमीन के पर और ये ऑपरेशन बढ़ जाएंगे और इजरेल की सेना जो अबी तक एर स्ट्राइक कर रही थी जो अबी तक रॉकेट मार रही थी या टैंकों से गोले मार रही थी वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लड़ाई अब हमास से और ज़्यादा करेंगे और लेडी हुई है इसी बीच इस्रेली हाइवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते हैं यह देखे हमास ने कैसे और यह तस्वीर आपने आप में बहुत विद्वनसक है यह तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लड़ाई की इंटेंसिटी आपको बताती है यह तस्वीर बताती है कि हमास ने कैसे वहाँ पर पिन पॉइंट अटैक किये है ये मिसाइल हाईवे के दाइबाई भी गिर सकती थी लेकिन बिलकुल एक हाईवे पर इस तरह की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट मियाना ये देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उनके पास है अबी हमने आपको दिखाया था कि कैसे आटमी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हूती तो आए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहां कहां हमास और हूती के निशाने पर कौन-कौन से परमानू ठिकाने है गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हत्यार का इस्तमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल असफ गाइड़ टॉर्पीडो इसमें वारहेट ले जाने की शमता है हमास का अल असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले छोटा जरूर है लेकिन इस्रेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर है लेकिन जब इस तरह के हत्यारों की इस्रेल के पास कार्ड की बात होती है तो इस्रेल ने पहली बार एरो थ्री डिफेंस सिस्टम का इस्तेमाल कर बताया दुन्या को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है इसकी खास्यत यह है कि यह पहले लॉंग रेंज की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके वारहेट को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोल कर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो ग्रूप कार्टें विडियो दॉगस्ट्रिन आप तो इनी सब चीजों के माईर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिगेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बड़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार हैं दो-दो-हजार किलो मिटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बड़ी है सर बिलकुल निसंदे गौरव एंड इंटाक मैं इसमें किताब भी लिख रहा हूं आम जानते हैं जानते हैं जो फेस ऑफ वार जो आगे वाने आने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पालट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टु इंटरसेप्ट है अब अब ही दर्शकों को यह बताना चाहरा था आप देखिए मेरे हाथ में यह डिखिए इसका साइस और यह कम से कम नहीं तो दो गरिंड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फवेट मात्र दो 230 यह 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कारगर ड्रोन ब 120-20-250 a drone, कम से कम ने तो दो या तरी गरिनेड ले जाने का पादिल है और यसी drone का action हमने Russian-Ukraine War में देखा दा, यह आते हैं स्वाम में और यह बना हुआ है देखीएगा यह बना हुआ प्लास्तिक का, बहुत ही पतला सा प्लास्तिक, इसमें कोई कोई मेटल पार्ट नहीं है कि इस मोटर के कोई मेटल पार्ट नहीं यह किसी भी रेडार में या किसी भी चीज में पकड़ में आएगा तो और सोचेगा यह इससे भी छोटा फाइटर जहाज लाउंच कर सकता है रहा है फूर्टीन टॉमकैट या एफ 15 श्वाइक इगल ने एफ 18 ने ऐसे हजारों ड्रोन लाउंच किये हैं और यह बिल्कुल एक लोकस्ट की तरह एक बहुर की तरह आपके उपर आपके अठाक करेंगे यह हमता हमास के पास है और हमास के पास अंडर वाटर ड्रोन की जो आपने दिल्सक्र की मैं दस दिन पहले इसके बारे में बात कर रहा था अंडर वाटर ड्रोन ही नहीं उनके पास यह बहुत कर सकते हैं इस तरह की ट्रेनिंग उनको एरान ने प्रवाइड किया हुआ है लेकिन गौरव एक बहुत ही मतपून सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था सारे जो मुस्लिम वर्ल्ड और इसलाम के जो लोग है अगर यह एकठा आगए तो क्या होगा यह बहुत ही मतपून सवाल क्यूं है क्योंकि अभी शिया और सुन्नी करबला के बाद एक दुसरे के खिलास है और हम जानते ही हैं शिया सुन्नी कहीं मिल जाते हैं तो ए लेकिन उनके बीच में भी अभी एक ता नजर आना शुरू हो गया है और यह जो अगर हुआ तो यह सब लोग अपना पैसा जोकेंगे टेक्नालोजी जोकेंगे यह इसराइल के लिए इसराइल नुकलियर फैसलिटी के लिए वेस्टरन वर्ल्ड के लिए और सारी दुनिया के बहुत बड़ा खत्रा है इसके लावा फार जेखरिया, नहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं यह इसरेल के नक्षे पर आप देख सकते हैं उपर से लेकर नीचे तक यह निकलर फैसलिटीज हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाइल मार कर चिंता और बढ़ा दी है और जिस तरह से हम लगातार देख रहे थे कि रूस और यूक्रेन वार में वो परमाणू दुरगटना होने का वो चेर्णोबिल वाली 1986 के दुरगटना के बाद जैपोरीजिया में कुछ परमाणू दुरगटना ना हो जाए इसके खत्रे लगातार वहाँ पर मंड़ा रहा था कुछ ऐसा ही अब इसरेल में मंड़ा रहा है और इसलिया हम बोलने कि क्या परमाणू घमासान मत जाएगा नौर्थ गाज़ा में जबालिया रेफ्यूजी कैम्प पर हुए हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं क्या हुआ जबालिया रेफ्यूजी कैम्प इसरेली फोर्स ने पहले उसे सरेंडर का कई बार मौखा दिया अबराहिम बियारी 7 अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था लेकिन सरेंडर नहीं करने पर इसरेली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टारगेटेड इटाइक किया इस अटाइक के बाด जो हालात है उसके हिसव से कैजवल्टी बढ़ेगी तो हालात और विद्वनसक होंगे एर्दवान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी हलाकि साओधी अरब ने कहा है कि युद रुके तो इसरेल से रिष्टे सामाने करेंगे तो मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है आईए इ देखिये बंबारी के बाद लोग कैसे वहां पर उसी मल्मे में उसी आग के बीच लोगों को ढूंटे हुए तो ये जवालिया कैम्प हमने आपको कल मैप दिखाया था उपर नौट गाजा की तरफ है और वहां पर ये हमला हुआ है गाजा में इसरेल के जमीनी हमले के बाद इसरेली सेना ने पहली बार अपने 11 सैनिको की मौत की बात मानी है आईडियाफ ने मंगलबार को अपने दो जवान सार्जेंट ड्रॉय वुल्फ और सार्जेंट लेवी लिफशिड्स की मौत की बात मानी थी और आज 9 अन्य सैनिको की मौत पर उन्होंने मौर लगाई है यह सैनिक हैं कार्पूरल आसिफ लौगर यहाँ पर लेटेन एरियल रीच इसके अलावा सार्जेंट हिलेल सोलमन इसके अलावा आप देख सकते हैं सार्जेंट आदी दानन, सार्जेंट आदी लियोन, सार्जेंट इरेज मिशलोवसकी, कार्पूरल लियोर सिबनोविड्स यह तमाम जो सैनिक कार्पूरल इदो ओवादिया और सार्जेंट द्रोई दावी यह सैनिक 11 सैनिक इसरेल ने खोए हैं हलाकि वार है और जाहिर सी बात है वार में कहा था इस्रेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं लेकिन हमास को छोड़ेंगे नहीं लेकिन फिर से अपने कोर मुद्ध पर आएं प्रोफेसर मताप सिंग साओधी अरब जब ये कह दे कि हम वार खतम हो तो इसरेल से सामान रिष्टे कर लेंगे तब तो ये बताता है कि मुस्लिम वर्ल्ड में एक राय नहीं है इसरेल के खिलाब अधरवाइस अभी तक वो एक हो जाते देखें मुस्लिम वर्ल्ड कभी भी इसरेल के क्वेस्टन पे या पैलिस्टीन के क्वेस्टन पे एक नहीं रहे है उनके एलीट्स में और उनकी जनता में हमेशा एक विभेद रहा है और साओधी अरेबिया इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है आपको इस बात से अंदाजा रहेगा कि साओधी अरेबिया अभी तक हमास के फेवर में खुल कर कभी नहीं बोला है और इस वार में भी साओधी अरेबिया ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध थमे तो वो फिर से अपने USA का जो नजदीक आने का एक एजेंडा था उसका वो आगे बढ़ा सके और सिर्फ साओधी अरेबिया नहीं जितने भी आसपास के देश हैं जॉर्डन ले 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 इजिप्ट ले ले देखे इनका एजेंडा क्या था इसराइलियों का कि किसी भी तरह गज़ा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप्ट में धकेल दिया जाए तो ये पूरी तरह से गज़ा पट्टी खाली हो जाएगी ये सेटल हो जाएगा लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाहते थे लेकिन साओधे रेबिया का सबसे बड़ा अब्जेक्शन है कि हमास मुस्लिम ब्रदर हुड का पार्ट है जो मुस्लिम ब्रदर हुड एक तरह स अब सरकारें चाहें एंटी इस्रेल ना हो लेकिन एंटी समेटिजम घटनाए वहाँ पर बहुत बढ़ गई है और मैं चाहता हूँ कि मैं अब अपने वीवर्स को यह दिखा हूँ उसके लिए मुझे आपर गोप्रो आपर स्टूडियो जाना पड़ेगा जहां से हम वो ग घटनाएं बढ़ रही हैं उनके खिलाब हेट क्राइम दिख रहे हैं आप देखिए गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहूदी विरोधी घटनाएं अचानक बढ़ गई अमरिका के लॉस एंजलेस ब्रिटन के लंड़न चीन में सोशल मीडिया पर इसके अलावा जर्मनी और दक्षिन अफ्रीका में भी यहूदियों को नफरत का सामना करना पड़ रहा है फ्रांस की राजदानी पैरिस में तो रातो रात यहूदियों के घरों पर डैविट डेविट स्टेंसिल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहूदी आस्था ध इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं जो लंडन में हो रही है जो नियॉक में हो रही है जो लोस एंजलेस में हो रही है यह मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है लेकिन जिस हेट क्राइम के मैं बात कर रहा हूँ गाजा में इसरेल और हमास की जंग क का इजाफा हुआ है कैसे आपको बताता हूं 2022 में 15 घटनाएं सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए अब यहीं हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती हैं यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच य तो अब बढ़कर 101 हो गई हैं यानि यह 140 फिजदी जादा है लेकिन कंपारिजन कोई नहीं है यहूदी धर मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख रहा है इन आकलों में में मचेगा परमारू घमासान यह दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे क्योंकि यह दो बहुत बड़ी खबरे हैं लेकिन घाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की होल मची यह पहले इसकी बात करते हैं इन देशों में एक बड़ा नाम है तुर्किये का जिसके राश्ट्रपती रेसेप तैयप अर्दोगन ने इसरेल के खिलाफ बहुत बड़ी बात कह दी है तुर्किये के राश्ट्रपती ने मुस्लिन देशों से इसरेल के खिलाफ मिलकर जंग लर्णे को कहा है।। उन्होंने अपील की है। इतना ही नहीं। अरदोऑन ने तो यहाँ तक कह दिया ह। बनाने के लिए तुरकिये अपना योगदान भी देने को तैयार है। जाहिर है। ऐदोऑन कि इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम देश करना है तुर्किये के राश्टरपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्द से जल्द रोकने की अपील भी की है बहुत अपना आपा खुदिया है एरद्वान ने इसरेल को युद्ध अप्रादी बताते हुए उसे इंसाफ के कटगरे में खड़ा करने की बात भी की है उन्होंने गाजा मेजरेल के युद्ध परादो में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरो भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाब तो आईए आपको बताते हैं कि रेसब तैयब अर्दोवान है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है जना बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्क्रपती चुने गए हैं इससे पहले वो अर्दोवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं तुर्की पर लंबे समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आता तुर्क के रिकॉर्ड को तोल चुके हैं एर्दोवान दुनिया बर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अप पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोवान की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बापजूद उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्कीय नहीं इरान भी गाजा की जग में इसरेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को लामबन करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्कीय और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला अली खामनेई ने कहा है कि फौरन गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूर्ती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सर्वोच निता ने मुस्लिम देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान की अपील कर रहे हैं क्या ये वाकई हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वार के अनाउंसमेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया जिस तरह से हुटी, हिजबुल्ला, हमास सब एक साथ इस्रेल को निशाना बना रहे है क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुस्लिम देश गाजा पर इसलामिक देशों को फैसला करना होगा इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे यहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहुदी देश से आर्थिक सहयोग बंद करें इसलामिक देश यह इलान ने कहा है इसे बीच इज्रेल अमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का आख़डा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इज्रेल के हमले में गाजा में मौत का आख़डा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8,796 हो गई है गाजा में और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हूती मिसाइल का विनाशक यहाँ पर आपको दिखाते हैं हूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटेक करने की कोशिश कर रहा इसरेल पर उसको पल भर में खाक कर सकता है यह उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखिए इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पर नहीं है मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट नहीं जनरल संजय कोल कर ली है इस डिफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मेरे साथ ग्रुप कैपटन विनोद आकस्टीन है और विनोद आकस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और आपने साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनरल कुलकरणी मैं आप से शुरू करूँगा ये जो गाजा में हम सुरंगे दिखा रहे हैं हिजबुल्ला की सुरंगे दिखा रहे हैं इन सुरंगों का क्या वक्त आ चुका है जिस तरह से इस्रेल की सेना वहां घुसी है अब फाइनल जो लड़ाई है इन सुरंगों में लड़ी जानी है आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा और मैं इस मॉडल के जरीये भी आपको बजाने की कोशिश करूँगा यह जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है यह उस इलाके को दर्शारा है जो गाजा पट्टी है और यह जो हरी आप देख रहे हैं यह गाजा पट्टी जो तक्री का जाल बिछा रखा है और यह जो 500 किलोमेटर का जाल बिछा रखा है यही कारण है कि जब हमास ने हमला किया साथ अक्तूबर को तो हमास को यह लगा कि इसरेल जो है तुरंत हमला करेगा और वो इनको जो जाल बिछा रखा है इन्होंने सुरूंगों का उसमें वो फस जो तमाचा लगा उस तमाचे के बाद जो दो तिन दिन इसराइल ने लिए अपने आपको समारने के लिए उसके बाद जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरी जो सुरंगे बिचा रखी है उस सुरंगे की जो लड़ाई है वो वाकि बहुत बहुत है गास का इस्तेमाल किया जाए किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे बहुत बढ़ी आपने कहा कि क्यों नहीं गाजा पट्टी के लोग इन सुरंगे के इंदर चले जाते हैं जिस जो सुरंगे हैं उनका जो लोजिस्टिक सस्तेनेंस है वो उनके पचास एक हजार लो आम फलिस्तीनी ये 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 देखे सबस्यादा कैजॉल्टी तो उन लोगों की हो रही है अब वो हमास के लड़ाके है या नहीं ये तो नहीं मालूम लेकिन ऐसा जैसा कि हमास कहता है ये आम लोग है जिनको इज्रेल मार रहा है ये गाजा पट्टी का एक हमने यहाँ प ये सब जो है ये कैसे यहाँ पर अब आईडियाफ के निशाने पर है और बहुत आसानी से वो इसको कैसे पिंपॉइंट टार्गेटेड अटाक कर रहे हैं ये सब हम अभी अब बताएंगे ग्रूप काप्टेन विनोद आगस्टिन एक चीज़ मुझे बताईए क्योंकि अ यहाँ पर अब दूसरे तो तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ चाप्टेन आगस्टिन मुझे बताया जा रहा है क्रूप काप्टेन विनोद आगस्टिन डिस्कनेक्ट होगा है मैं उनके पास जाओंगा लेकिन हमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रती सहनुभूती है और यह अक्रॉस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्की है यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए हैं तो वो रहे हैं कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हलांकि एरान और तुर्की में बिल्कुल नहीं पड़ती है उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है कि एक मत्याक के है पूरे इसलाम करें हो कि इस समय सिर्फ इरान उनके साथ खड़ा है तुर्किये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे हैं जो आपने तीनों एच बताए हमास हूती और हेजबॉला यह तीनों इरान समर्थी थे और तीनों इरान के समर्थन में यहां पर जो भी इसलामिक कंट्रीज हैं उन्होंने सिर्फ इनको बर्गलाया है कि किसी ने इनको यह नहीं बताया कि देखो एक सोलूशन जो है एक शांतिपूर्ण हल धूना जाए उसका उन्होंने कभी एमफेसाइज नहीं किया और इसको इसराइल की पॉलिटिक्स ने भी सपोर्ट किया हमास एंडी ट्रांसफर अफ मनी टू हमास दिस पार्ट अफार स्ट्राइटजी और यह नियू यूर्क टाइंज में है आप बात कर रहे हैं इसराइल भी पुरी तरह जानता है कि हमास यह आने वाला हमास को सपोर्ट करने के लिए कि उनको फंड्स आने दीजिए उनको सप इसराइल की सरकार पर सवाल उठा लुटा दिए सर वहां पर चौदा सो लोगों की मौत हो गई है अर्दौान के जो कह रहे हैं वह तो बात की बात होगी यह ने तन्यावं का फिर यहां पर इनसाफ करना लोग शुरू कर देंगे, मैं आऊंगा इस पर, जनर्ल कुल करनी इस पर बात करेंगे, लेकिन मैं जलात कुछ तस्विरे दिखाना चाहता हूँ, इसरेल पर हूती का मिसाइल अटैक देखिए, यह तस्विरे आपके सामने, हूती ने कैसे इसरेल पर मिसाइल अटैक करने की हैं, क्योंकि यह हूती को अकर यमन से मारना है, तो इसरेल तक करीब इतनी दूरी है सर, और इसी बीच आप देखे, आपको मैं दिखाता हूँ कि कैसे ड्रोन का आटैक भी लगातार करने की धमकी दे रहा है हूती, हूती यह कह रहा है कि हमारे पास अपनी पूरी ड्रोन ब चुके हैं अब तक, और अगर आप 25 दिन, तो किया 26 दिन है, 25 दिन का एवरेज निकालें तो यह करीब 440 हमले रोज का हिसाफ बैठता है, एक 41 वाई 10 की पटी पर 440 हमले रोज, और उसके बावजूद भी 11,000 हमलों के बावजूद भी हमास चो है, वो टिका हुआ है, नही इसी तरफ भी आइडियाफ है, और यह इरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ खड़े दिख रहे हैं, लग रहा है कि एसकेलेट हो रहा है, एसकेलेट होना नहीं चाहिए, और मकसर यही होगा इस्रेयल का और यूएस का, कि यह गाजा पट्टी तक ही सीमित रहे, अगर यह इसकेलेट हो गया, तो पूरा वेस्ट एश्या में और पूरे विश्वबर में क्राइसिस के ही मुझे लगता है, नजर आते हैं, और उसका असर भारत पर भी बहुत जबर्दस्त होगा, क्योंकि तेल के जो कीमते हैं, इतनी उचाही पे पहुंचेंगी, यह तो आपने यह गाजा के लोगों को बिल्कुल सोने नहीं देती होगी, क्योंकि जिस तरह से यहाँ पर बंबारी हो रही है, हजारों लोगों की मौत हुई है, और हजारों लोगों की जिस तरह से मौत हुई है, सब इस वक्त कहीं न कहीं उस खौफ के साही में जरूर होंगे, लेकिन इ हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन डक्षणी गाजा के कुछ हिसों में ये रिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उतरी गाजा के उन इलाकों को में दिखाता हूँ यहाँ पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरिये ये 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उतरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सिटी, जुहूर, अदीक और अल-मुगरका में सर, यह देखिए, यहाँ ग्राफिक्स जरिया आ रहा है, यह सारे लाके हम बता रहे हैं, सर, आप वो, उसको, यह जो आ रहे हैं, यह यह जो आ रहे हैं, यहाँ पच्चीस अक्टूबर के बाद, भारी तबाही मची है, और यह जो है, यह कोई स्ट्राटिजी दिखती है, यहाँ पर जिसमें आपको लगता हूँ कि इधर ही इतने अटैक क्यों हो रहे हैं? इसको रोख के रखा हुआ है, इजिए किसी भी महाँ से जो हमास के और फिलस्तिनी हैं, उनको आने नहीं दे रहा है, तो यह जो इलाके हैं, इनको हमास ने यूमन शील्ड बना रखा है, जिससे कि जितने भी पिलस्तिनिन्स हैं, वो यूमन शील्ड हैं. अब देखें, उनिस, अल-फुखारी, उम कमेल, उम अल-किलाब, शौकत असूफी और ताल असुल्तान, यह तमाम इलाके जो लाल रंग वाले जितने हिससे यहां पर बिलिंक करते हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची हैं सर, तो अभी तक हम लोग कर रहे थे कि संद्गाजा से संद्गाजा में जाईएगा, वो लोग गए नहीं, पलायन उन्हें क्या ने, क्योंकि एजिप्ट किसी को नहीं आने दे रहा है, तो क्योंकि पूरी गाजा पट्टी के साथ दो ही देश हैं, एक इसरेल और दूसरा है इजिप्ट, और तीसरा है यह अपना हर तरह हमले शुरू हो रहे हैं, आपके पास आओं लुक्से पहले मैं यहाँ पर कुछ और बड़ी खबरे दिखाना जाता हूँ, देखें, हमास को खत्म करने के लिए इसरेल को तीन मोर्चों पर चुनौती मिल रही है, और गाजा में हमास और लिबनन में हेजबुला के अलावा यमन के हुती विद्रोयों ने भी इसरेल के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है, यमन से हुती विद्रोयों ने तीसरी बार इसरेल पर बलेस्टिक मिसाल मारी है, हलाकि इसरेल के एरो थ्री एर डिफेंस सिस्टम ने इस हमले को नाकाम कर दिया, हुती विद्रोयों के न न्यूक्लियर तबाही बढ़ जाएगी ये 2000 किलो मीटर 200 किलो मीटर तक की मिसाइल हूती के पास होना ये भी एक सवाल है अपने आप में चर्चा जब इस्रेल के आड़िमी बेस की हो रही है तो ये भी बता देते हैं कि इस्रेल में कहां कहां परमाणू केंदर हैं जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंदर है जहाँ प्लूटोनियम उत्पादन किया जाता है अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहाँ परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके अलावा फार जेखरिया, नाहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाइल मार कर चिंता बढ़ा दी है इसरेल इस वक्त तीन मोर्चों पर जंग लड़ रहा है गाजा में उसकी सीधी लड़ाई हमास से है अमेरिका ने मदेपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फॉर्स के 300 जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की सबसे बड़ी ताकत भी यही अमेरिका का सपोर्ट है जो वहाँ पर हर तरह से उसको मदद कर रहा है मेरे साथ ग्रुप्त करटन विनोद आउगस्टीन है मैं उनके पास जाओ उससे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद्ध कैसे चल रहा है यह आप देखिए गाजा के भीतर जमीन पर इसरेल के युद्ध की तस्वीर अब आपके सामने आ रही है जमीन पर इसरेल की सेना अब वहाँ अपना ऑपरेशन चला रही है लगातार वो वहाँ पर टैंकों के जरीए, बुल्डोजर के जरीए, पैदल सैनिक गाजा के अंदर घुश चुके है और नेतन्याहू तो खुद कह चुके हैं कि यह थर्ड स्टेज है इसका मतलब थर्ड स्टेज के बाद अब यहाँ पर जमीन पर और यह ऑपरेशन बढ़ जाएंगे और इसरेल की सेना जो अभी तक एर स्ट्राइक कर रही थी, जो अभी तक रॉकेट मार रही थी या टैंकों से गोले मार रही थी, वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लडाई अब हमास से और ज्यादा करेंगे, और लेडी हुई है इसी बीच इस्रेली हाइवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते हैं, यह देखिए हमास ने कैसे और यह तस्वीर आपने आप में बहुत विद्वनसक है ये तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लड़ाई की इंटेंसिटी आपको बताती है ये तस्वीर बताती है कि हमास ने कैसे वहाँ पर पिन पॉइंट अटेक किये हैं ये मिसाइल हाईवे के दाइबाई भी गिर सकती थी लेकिन बिल्कुल एक हाईवे पर इस तरह की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट में आना ये देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उनके पास है एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल उनके पास है वहाँ पर इस तरह की मिसाइले उनके पास है रॉकेट आइरन डॉम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे आटमी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हूती तो आएए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहां कहां हमास और हूती के निशाने पर कौन कौन से परमालू ठेकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हत्यार का इस्तमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल असफ गाइड़ टॉर्पीडो इसमें वार हेड ले जाने की शमता है हमास का अल-असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले छोटा जरूर है लेकिन इस्रेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर है लेकिन जब इस तरह के हत्यारों की इस्रेल के पास कार्ड की बात होती है तो इजरेल ने पहली बार Aero 3 Defense System का इस्तिमाल कर बताया दुन्या को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है इसकी खास्यत यह है कि यह पहले Long Range की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके Warhead को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोलकर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो ग्रूप कार्टेन विनोद आगस्टीन आप तो इनी सब चीजों के माहिर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिकेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बड़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार है दो-दो-हजार किलो मीटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बड़ी है सर बिलकुल निसन दे गौरव और इन इंपक्त मैं किताब भी लिख रहा हूँ अम द्रोन बनाते हैं आप जानते ही है जो आगे वाले जो फूटर वार्फेर का पूरा काया पलट करके हमाने करता है लो कोस्ट है दिफिकल्ट इंटरसेप्ट है और स्ट्रेटीजिक टार्गटिंग करता है और स्टरजिकल करता है और इतना अभी मैं दर्शकों को यह बताना चाहरा था आप देखिए मेरे हाथ में यह ड्रोन है देखिए इसका साइस और यह कम से कम ने तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक का पार्गर धिरॉन बन जाता है अब देख रहे है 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 मेरे यह हाथ में 220 ग्राम का ड्रॉन कम से छैकर दो यह ट्री मत रिमेड ले ले जाना का किसी भी चीज में पकड़ में नहीं आएगा तो और सोचिएगा यह इससे भी छोटा फाइटर जहाज लाउंच कर सकता है एक फोर्टीन टॉमकैट या एक फुटीन स्वाइक इगल ने एक एटीन ने ऐसे हजारों ड्रोन लाउंच किये हैं और यह बिल्कुल एक लोकस्ट की इसे दरात आपके उपर आपके अटाक करेंगे एच चमता हमास के पास है और हमास के पास अंडर्वॉटर ड्रोन की जो आपने दिल्स्क्र की मैं 10 दिन पहले इसके बारे में बात कर रहा था उंडर्वॉटर ड्रोन ही नहीं उनके पास यह भी इन्फरमेशन है कि मिजट आप compare कर सकते हैं इस तरह की ट्रेनिंग उनको इरान ने प्रवाइड किया हुआ है लेकिन गौरव एक बहुत ही महत्पून सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था सारे जो मुसलिम वर्ल्ड और इस्लाम के जो लोग हैं अगर ये एक अठाया आगए तो क्या होगा ये बहुत ही मौत्पून सवाल क्यूं क्यूं है क्यूंकि अभी शिया और सुनी करबला के बाद एक दुसरे के खिलास हैं तो हम जानते ही हैं शिया सुनी कर भाई मिल जाते हैं तो ए लेकिन उनके बीच में भी अभी एक ता नजर आना शुरू हो गया है और यह जो अगर हुआ तो यह सब लोग अपना पैसा जोकेंगे टेक्नालोजी जोकेंगे यह इसराइल के लिए इसराइल नुकलियर फैसिलिटी के लिए वेस्टरन वर्ल्ड के लिए और सारी दुनिया क अपने जो बात केना कि इसरेल की नुकलियर फैसिलिटीande के लिए ये बहुत बड़ा खत्रा है तो जरह हम अपने दर्शकों को दिखा देते हैं कि वो ल्युकिलयर फैसिलिटीज हैं कहां-कहां इसरेल में किस किस जगा पर नुकलर फेसिल्टीज हैं जिनको हमास, हूती इस तरह निशाना बना सकते हैं इसरेल में कहां कहां परमाणू केंदर हैं या आपके सामने जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंदर है जहाँ प्लूटोनियम का उत्पादन किया जाता है अलाइबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है जहाँ परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके लावा फार जेखरिया, नहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं ये इसरेल के नक्षे पर आप देख सकते हैं उपर से लेकर नीचे तक ये नीकलर फेसिल्टीज हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाईल मार कर चिंता और बढ़ा दी है और जिस तरह से हम लगातार देख रहे थे कि रूस और यूक्रेन वार में वो परमाणू दुरगटना होने का वो चेर्णोबिल वाली 1986 के दुरगटना के बाद जैपोरीजिया में कुछ परमाणू दुरगटना ना हो जाए इसके खत्रे लगातार वहाँ पर मंड़ा रहा कुछ ऐसा य verdict में बंड रहा है और इस लीए हम बोलने कि क्या परमाणू खमासान मत जाएगा नौर्थ गाजा में जबार रेफ्यूजिया केंपर हुए हमले को लेकर दुर बर में सवाल उट रहे हैं क्या हुआ जबालिया कैंप में? देखें, जबालिया रेफ्यूजी कैंप, यहाँ पर इसरेल की बंबारी हुई, जसमें 50 लोग मारे गए, लेकिन जब इस एक्शन पर सवाल उठे तो इसरेल ने दावा किया कि जबालिया रेफ्यूजी कैंप में फिलिस्तीनी शर्णारतियो उने पनार ले रखी है लेकिन इनी शर्णार्थियों के बीच कुछ लड़ाकों के साथ हमास कमांडर इबराहीम बियारी छिपा था इस्रेली फोर्स ने पहले उसे सरेंडर का कई बार मौखा दिया इबराहीम बियारी साथ अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था लेकिन सरेंडर नहीं करने पर इस्रेली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टार्गेटेड अटैक किया इबराहीम बियारी तो मारा गया लेकिन उ मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है। आईए इससे पहले कि हम अपने मेमानों से इस पर बात करें आपको कुछ तस्वीरे दिखा देते हैं। जबालिया कैम्प में तीन मिनट में पचास लोगों की मौत हो गई जिसको लेकर पूरी दुनिया में अब इसरेल के खिलाफ घुसा दिख रहा है। यह उसी जबालिया कैम्प की तस्वीरे हैं जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहाँ पर उसी मल्मे में उसी आग के बीच लोगों को धुन्टे हुए। की बार अपने 11 सैनिकों की मौत की बात मानी है। इसरेज मिशलोव्सकी, कारपूरल लियोर सिबनोविड्स, यह तमाम जो सैनिक, कारपूरल इदो ओवादिया और सार्जेंट द्रोई दावी, यह सैनिक, 11 सैनिक इसरेल ने खोए है। हलाकि वार है और जाहिर सी बात है, वार में कहा था इसरेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं लेकिन हमास को छोड़ेंगे नहीं। लेकिन फिर से अपने कोर मुद्ध पर आएं प्रोफेसर हमेताब सिंग, सौधी अरब जब यह कह दे कि हम वार खतम हो तो इसरेल से सामान रिष्टे कर लेंगे, तब तो यह बताता है कि मुस्लिम वर्ल्ड में एक राय नहीं है इसरेल के खिलाब, अधरवाइस अभी तक एक हो जाते, देखे, मुस्लिम वर्ल्ड कभी भी इसरेल के क्वेस्टन पे या पैलिस्टीन के क्वेस्टन पे एक नहीं रहे है, उनके एलीट्स में और उनकी जनता में हमेशा एक विभेद रहा है, और साओधी अरेबिया इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है, आपको इस इस बात से अंदाजा रहेगा कि साओधी अरेबिया अभी तक हमास के फेवर में खुल कर कभी नहीं बोला है, और इस वार में भी साओधी अरेबिया ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध हमें, तो वो फिर से अपने USA का जो नजदीक आने का एक एजेंडा था उसका, वो आगे बढ़ा सके, और सिर्फ साओधी अरेबिया नहीं, जितने भी आसपास के देश हैं, जॉर्डन ले लें, इजिप्ट ले लें, देखिए इनका एजेंडा क्या था इसराइलियों का, कि किसी भी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको एजिप्ट में धकेल दिया जाए, तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी, ये सेटल हो जाएगा, लेकिन एजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ, यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाहते थे, लेकिन साओधे अरेबिया का सबसे बड़ा उनके जो नेता हैं उनमें एक राए नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पर सरकारें चाहें एंटी इस्रेल ना हो, लेकिन एंटी समेटिजम घटनाए वहाँ पर बहुत बढ़ गई हैं, और मैं चाहता हूँ कि मैं आप अपने वीवर्स को ये दिखाओं, उसके घटनाए बढ़ रही हैं, उनके खिलाफ समाज में उनको वहाँ पर जलील करने की घटनाए बढ़ रही हैं, उनके खिलाफ हेट क्राइम दिख रहे हैं, आप देखिए गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहूदी विरोधी घटनाए अचानक पर डेविड स्टेंसल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहूदी आस्था, धर्म, परंपरा और राजिका प्रतीक हैं, यानि वो मार्किंग कर रहे हैं, यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहूदी रहता है कोई, यानि वो यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यहुदी है अब वो मार्किंग किसले करने हैं आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं जो लंडन में हो रही है जो नियॉक में हो रही है जो लॉस एंजलेस में हो रही है यह यह मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है लेकिन जिस हेट क्राइम के मैं गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच लंडन में यहुदियों और मुसल्मानों के खिलाफ हेट क्राइम अचानक काफी बढ़ गया है आप देखिए यह आप देखिए यहुदियों के खिलाफ 1-18 अक्टूबर इस घटना में 15353% का इजाफा हुआ है कैसे आपको बताता हूँ 2022 में 15 घटनाएं सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए अब यही हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहुदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच यानि करिब साले 1300% का इजाफा हलाकि मुसल्मानों को भी निशाना बनाए गया है उनके खिलाफ भी घटनाएं हुई है इसी दर्मियान 1-18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी वो अब बलकर 101 हो गई है यानि यह 140 फिजदी जादा है लेकिन कंपैरिजन कोई नहीं है यहूदी धर्मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख रहा है इन आक्टूबर के लिए दुनिया भर के मुसल्मान एक होंगे और दूसरा क्या इसरेल में मचेगा परमानू घमासान यह दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे क्योंकि यह दो बहुत बड़ी खबरें हैं लेकिन घाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की होल मची हुई है पहले इसकी बात करते हैं इन देशों में एक बड़ा नाम है तुर्किये का जिसके राश्ट्रपती रेसेप तैयप अर्दोगन ने इसरेल के खिलाफ बहुत बड़ी बात कह दी है तुर्किये के राश्ट्रपती ने मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ मिलकर जंग लडने को कहा है उन्होंने अपील किये इतना ही नहीं एर्दोवन ने तो यहाँ तक कह दिया कि इस्रेयल के खिलाफ संौय नयुक्त सेना बनाने के लिए तुरकिये अपना योगदान भी देने को तैयार है जाहिर है एर्दवान की इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम देश करना है तुर्किये के राश्टरपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्ब से जल्ब रोकने की अपील भी की है अपिस अपुर्णे उन्होंने बेहत सक्त लहिजे में कहा कि ऐसा लगता है कि इसरेल ने अपना आपा खोदिया है एर्दवान ने इसरेल को युद्ध अपरादी बताते हुए उसे इनसाफ के कटगरे में ख़ढा करने की बात भी की है उन्होंने गाजा में इसरेल के युद्ध परादों में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरो भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाम तो आईए आपको बताते हैं कि रेसब तैयब अर्दोवान है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है जनाम बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्क्रपती चुने गए हैं इससे पहले वो अर्दोवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं तुर्की पर लंबे समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आतातुर्क के रिकॉर्ड को तोड़ चुके हैं अर्दोवान दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोवान की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्कीय नहीं इरान भी गाजा की जग में इस्रेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को लामबन करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्कीय और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूरती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सर्वोच निता ने मुस्लिन देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान की अपील कर रहे हैं क्या ये वाख़ी हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वार के अनाउंसमेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया जिस तरह से हुटी, हिजबुल्ला, हमाज सब एक साथ इसरे इसरे को निशाना बना रहे है क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुस्लिम देश गाजा पर इसलामिक देशों को फैसला करना होगा इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे यहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहुदी देश से आर्थिक सहयोग बंद करें इसलामिक देश यह इलान ने कहा है इसे बीच इजरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का आखड़ा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इजरेल के हमले में गाजा में मौत का आखड़ा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हूती मिसाइल का विनाशक यहां पर आपको दिखाते हैं हूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटैक करने की कोशिश कर रहा है इसरेल पर यह है इसरेल का वो एर डिफेंस सिस्टम जो उसकी मिसाइलों को लगातार कभी अमेरिका तो कभी इसरेल, उसकी मिसालों को हुआ में ही बरबाद कर दे रहे हैं ये इसरेल का डिफट शिस्टम है और असमान से आने वाले किसी भी खत्रे को चाहे वो मिसाल हो, ड्रोन हो, एरक्राफ्त हो, उसको पल भर में खाब कर सकता है यह उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखे इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पैंद है मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट ने है जनरल संजय कुलकरली है अस डेफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मेरे साथ ग्रुप कैप्टन विनोद आउकस्टीन है और विनोद आउकस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और मेरे साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनरल कुलकरनी इससे इसरेल की सेना वहां घुसी है अब फाइनल जो लडाई है इन सुरंगों में लडी जानी है आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा और मैं इस मॉडल के जरीये भी आपको बढ़ाने की कोशिश करूँगा यह जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है यह उस इलाके को दर्शारा है जो गाजा पट्टी है और यह जो हरी आप देख रहे हैं यह गाजा पट्टी जो तक्रीबन आप लगा सकते हैं कि 40 किलोमेटर लंबी है और 10-12 किलोमेटर चौड़ी है तो हमास को यह लगा कि इसरेल जो है तुरंट हमला करेगा और वो इनको जो जाल बिचा रखा है इनोंने सुरूंगों का उसमें वो फस जाएगा और उस फसने के बाद इसरेल जो हार माननी पड़ेगी इसरेल को लेकिन शायद उसको इस बात के एहसास थे हुआ इसरेल ने जो है थोड़ा बहुत जो बैकोंगे जो तमाचा लगा उस तमाचे के बाद जो दो तिन दिन इसरेल ने लिए अपने आपको समारने के लिए उसके बाद जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरे जो सुरंगे बिचा रखी है उस सुरं इंट्री है, exit point है, उसको बंद किया जाए, गैस का इस्तिमाल किया जाए, किस तरीके से उन लोग, जो आप कह रहे थे, बहुत बढ़ी है, आप ने कहा कि क्यों नहीं गाजा पट्टी के लोग इंदर चले जाते हैं, जिस जो सुरंगे हैं, उनका जो लोजिस्टिक सस्तेनें है, वो उनके 50-1000 लोगों के लिए है, चाहिए वो दो मेने के लिए बनाया हूँ है, अगर लबी लड़ाई खिछती है, तो फिर आप देखेंगे जिए उधर भी पानी की कमी हो जाएगी, खाने की कमी हो जाएगी, बिजली की कमी हो जाएगी, जेनरेटर में तेल नहीं हो गया, जिनको इजलील मार रहा है, यह गाजा पटी का एक हमने यहाँ पर डीटेल माप अपने दर्शकों के सामने रखा है, और एक एक चीज हम बता रहे हैं कि यहां से शुरू करें, जो कि यह नौर्थ गाजा है, और यहां से देकर साउथ गाजा तक यह बीज का जो य जो गाजा में प्लांट से हैं, जो यहां पर जबालिया कैम बहुत सुना होगा आपने, यह सब जो है, यह कैसे यहां पर अब आईडियाफ के निशाने पर है और बहुत आसानी से वो इसको कैसे पिन पॉइंट टार्गेटेड अटाइक कर रहे हैं, यह सब हम अभी बताए ग्रूप काप्टेन विनोद आगस्टीन एक चीज मुझे बताईए, क्योंकि अब हम कह रहे हैं कि हूती भी आ रहा है, हम कह रहे हैं यहां पर अब दूसरे तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ, चाप्टेन आगस्टीन प्रती सहानुभूती है, और यह अक्रॉस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में, उसके अलावा है, जिस तरह आपने देखा, अभी आपने बताई, इरान और तुर्किये, यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए हैं, तो वो इसलिए भी गए हैं कि हमास क कैसे एनफोर्स किया जाए, या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए, हलाकि एरान और तुर्की में बिलकुल नहीं पड़ती, उनका आपस में बहुत डिवाइड है, लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है, कि एक मत्याक के हैं, पूरे इसलामिक वर्ल्ड मे कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए, और उसको एक वजन दिया जाए, उसमें वो हमास को ही नहीं, बलकि इसराइल के खिलाव भी है, और पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है, ऐसा नहीं है, लेकिन वो कितना सहयो करें हो, कि इस समय सिर्व इरान उनके साथ तुरकिये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे हैं, जो आपने तीनों एच बताए, हमास, हूती और हेजबॉला, ये तीनों इरान समर्थी थे हैं, और तीनों इरान के समर्थन में यहाँ पर जो भी अटैक हो वो करते हैं, ये येमन नहीं है, तो आप समझ सकते हैं, पूरा इसलामिक वर्ल्ड इस समय साथ हैं, लेकिन जब बात होगी कि एक्चुली इंटर्वीन करना है, तो कोई सामने नहीं आएगा, अब तक जितने भी इसलामिक कंट्रीज हैं, उन्होंने सिर्फ इनको बर्गलाया है, कि किसी ने इनको ये नहीं लिकुड पार्टी में, एक स्पीच में कहा था, कि दोस वोन्ट थौर्ट दी पॉसिबिलिटी अफ पैलिस्टीनियन स्टेट, शुड सपोर्ट इस स्ट्रेंग्रिंग अफ हमास, और ये नियॉर्क टाइम्स में है, आप बात कर रहे हैं, याप बात कर रहे हैं, इसका ये कह रहे हैं, बिल्कुल, हमास को सपोर्ट नहीं, इग्नोर करने के लिए कि उनको फंड्स आने दीजिए, उनको सपोर्ट मिलने दीजिए, ये हमारी पार्ट अफ स्ट्रेटीजी है, यानि उनकी इंटेलिजेंस फेलियर जो दिखा रहे हैं, वो शायद इंटेलिजेंस उनको पता था कि ये अटैक होने वाला है, इतने बड़े सुरंग बने हैं, एक विस्फोंट होने वाला है, उसको इगनोर किया है। मिसाइल हमले की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से ये मिसाइले यहां से निकल रही हैं, अब हूती के पास क्या वो 2200-2300 किलो मीटर तक जाने वाली मिसाइले हैं, क्योंकि ये हूती को अकर यमन से मारना है, तो इस रेल तक करीब इतनी दूरी है सर। और इसी जाने वीडियो भी जारी किया, वो वीडियो भी जारी जो किया, वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन अब तक घजा पर 11000 हमले हो चुके हैं, गैरा हजार हमले हो अब तक और अगर आप 25 दिन, लो कि आड見て 26 दिने, 25 दिन का व्रेज को निकलें तो ये करीब 40 440 हमले रोज का हिसाफ बैठता है एक 41 वाई 10 की पटी पर 440 हमले रोज और उसके बावजूद भी 11,000 हमलों के बावजूद भी हमास जो है वो टिका हुआ है नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है एक तरफ हूती हमास और हिजबुल्ला है दूसरी तरफ भी आईडियाफ है और य यह एसकेलेट हो रहा है एसकेलेट होना नहीं चाहिए और मकसर यही होगा इस्रेयल का और युएस का कि यह गाजा पट्टी तक ही सीमित रहे अगर यह एसकेलेट हो गया तो पूरा वेस्ट एश्या में और पूरे विश्वबर में क्राइसिस कहीं मुझे लगता है नजर आते हैं और उसका असर भारत पर भी बहुत जबरदस्त होगा क्योंकि तेल के जो कीमते हैं इतनी उचाई पर पहुंचेंगे यह तो आपने जो बात कही सर इतनी समझ में आती तो शायद लोग वारी नहीं करते लेकिन देखिए इसी बीच गाजा पर इस्रेली बॉम आपक लोगों की मौत हुई है और हजारों लोगों की जितना से मौत हुई है सब इस वक्त कहीं न कहीं उस खौफ के साई में जरूर होंगे लेकिन इसमीच हमास है जो कह रहा है कि हम लोहा लेंगे और हम नहीं छोड़ेंगे तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इस्रेली सिना ने हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन दक्षणी गाजा के कुछ हिसों में एरिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उतरी गाजा के उन इलाकों को में दिखाता यहां पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरीए यह 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उतरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सिटी, जुहूर, अद्दीक और अल-मुगरका में सर यह देखिए यह कोई स्ट्राटिजी दिखती है, यहां पर जिसमें आपको लगता हूँ कि इधर ही इतने अटैक क्यों हो रहे हैं, देखिएगा यह जो नौदन गाजा है, जिसमें दो डिस्ट्रिक्ट हैं, जैसे का आपने उतरी गाजा और गाजा में सिटी, यह जो इलाका है, तक्री ग्यारा किलोमेटर जो है, वो इजिप्ट के साथ लगता है, जिसको राफा बॉर्डर बोलते हैं, इजिप्ट ने भी उसको रोख के रखा हुआ है, इजिप्ट किसी भी महां से जो हमास के और फिलस्तिनी हैं, उनको आने नहीं दे रहा है, तो यह जो इलाके हैं, इनको हम वास्ते यूमन शील्ड बना रखा है, जिससे कि जितने भी पलस्तिनिन्स हैं, वो यूमन शील्ड हैं, अब देखें जिप्ट दक्षिन कभी आ गया, अब यहां पर उत्तर की बात कर रहे थे, अब दक्षिनी गाजा में बरबादी का मनजर आप देखिए, यहां पर नुस भारी तबाही मची है सर, तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि नौर्थ गाज़ा से इस्रेल ने कहा कि पलाएन करना है, इसलिए साउथ गाज़ा की तरब जाओ, लेकिन अब तो हमने साउथ गाज़ा पर भी हो रहे हैं, अब शुरू होगा साउथ गाज़ा पे, क्योंकि इ ही देश है एक इस्रेयल और दूसरा है इजिप्ट और तीसरा है यह अपना मेडिटेरेंसी तो क्या कर सकता है तो क्योंकि लोग पलाए यमन के हूती विद्रोयों ने भी इस्रेयल के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है यमन से हूती विद्रोयों ने तीसरी बार इस्रेयल पर बलेस्टिक मिसाल मारी है हलाकि इसरेयल के एरो त्री एर डिफेंस सिस्टम ने इस हमले को नाकाम कर दिया खोती विद्रोयों के निशाने पर इसरेयल के परमाडू बेस्ट थे लेकिन खोती विद्रोयों की तीसरी बार इस्तरा की हिमाकत उनकी फेल हुई और ये इशारा कर रही है कि गलती से भी अगर इसरेयल के किसी आटमी बेस्ट पर कोई मिसाल गिरती है तो इसरेयल की धरती से मिडल इस्त में न्यूकलियर तबाही बढ़ जाएगी ये 2000 किलो मिटर, 2200 किलो मिटर तक की मिसाल हुटी के पास होना ये भी एक सवाल है अपने आप में चर्चा जब इसरेयल के आटमी बेस की हो रही है तो ये भी बता देते हैं कि इसरेयल में कहां कहां परमाणू केंदर है जो हुटी और हमास के टार्गेट पर हैं डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंदर है जहाँ प्लूटोनियम उत्पादन किया जाता है अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहाँ परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके अलावा फार, जेखरिया, नाहल, सोरे, योधेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाईल मार कर चिंता बढ़ा दी है इसरेल इस वक्त तीन मोर्चो पर जंग लड़ रहा है गाजा में उसकी सीधी लड़ाई हमास से है तो लेबनन से हिजबुल्ला और यमन से हूती विद्रोही भी उसे लगातार निशाना बना रहे हैं ऐसे में अब अमेरिका ने भी इसरेल को सेन साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी है सिर्फ 24 गंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A ग्लोब मास्टर थर्ड की 53 उडान और C-5M मिलिटरी ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट की साथ उडाने देखी गई है और हर तरह से उसको मदद कर रहा है मेरे साथ ग्रूप्त करटन विनोद ऑगस्टीन है मैं उनके पास जाओ उससे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद्ध की तस्वीर अब आपकी सामने आ रही है जमीन पर इसरेल की सेना अब वहाँ अपना ऑपरेशन चला रही है लगातार वो वहाँ पर टैंकों के जरिए बुल्डोजर के जरिए पैदल सैनिक गाजा के अंदर घुस चुके हैं और नेतन्याहू तो खुद कह चुके हैं कि ये थर्ड स्टेज है इसका मतलब थर्ड स् और ज्यादा करेंगे और लेडी हुई है इसी बीच इसरेली हाइवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते हैं ये देखिए हमास ने कैसे और ये तस्वीर आपने आप में बहुत विद्वनसक है ये तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लड़ाई की इंटेंसिटी ये देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उनके पास है एंटी टैंक गाइडेट मिसाइल उनके पास हैं वहाँ पर इस तरह की मिसाइलें उनके पास है आइरन डॉम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे अटमी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हुती तो आए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूं कि कहां कहां हमास और हुती के निशाने पर कौन कौन से परमाणू ठिकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हत्यार का इस्तमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया लेकिन जब इस तरह के हत्यारों की इज्रेल के पास कार्ड की बात होती है तो इज्रेल ने पहली बार Arrow 3 Defense System का इस्तेमाल कर बताया दुनिया को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है। इसकी खास्यत यह है कि यह पहले Long Range की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके Warhead को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोल कर हवा में ही उसको तबाह कर देता है। तो Group Carton, Vinod Augustine आप तो इनी सब चीजों के माईर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे। हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिगेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बढ़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार हैं। है पॉलट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टू इंटरसेप्ट है और स्ट्रेटिजिक टार्गेटिंग करता है और स्ट्रजिकल स्ट्राइक करता है और इतना अभी मैं दर्शकों को यह बताना चाला था आप देखिए मेरे हाथ में यह ब्रोन है देखिए इसका साइस और यह कम से कम ने तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कारगर ड्रोन बन जाता है अब देख रहे हैं मेरे हाथ में जो 220 ग्राम का ड्रोन कम से कम ने तो दो या त्रीन ग्रिनेड ले जाने का काबिल है और यसी ड्रोन का एक्शन हमने रशन युक्रेन वार में देखा था यह आते हैं स्वाम में और यह बना हुआ है देखिएगा यह बना हुआ प्लास्टिक पात यह पनार्य से अ प्लास्तिक इसमें कोई पार्ट नहीं एक राईव श्री सभी दर नेकिसीगीज में पकड़ ममीश कि आएगा जान्च किया और यह से भी छोटा आठाट का अाट स्वास पितीं में सब्सक्राशरा फशान ग्र्रोन अच और बिलकुल एक के तरह एक भ़ॉर की तरह आपके आपके अधाक करेंगे ए eh hamta Hanas के पास है और Hanas के पास अंडर वार्तर डून की जो आपने शुक्त की मैं दस दिन पहले इसके बारे में बात कर रहा था लेकिन गौरव एक बहुत ही महत्वपून सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था सारे जो Muslim World और Islam के जो लोग है अगर ये एकठा आ गए तो क्या होगा ये बहुत ही मौत्पून सवाल क्यूं क्यूं है क्यूंकि अभी शिया और सुन्नी करबला के बाद 8680 के बाद एक दुसरे के खिलास है उसके बाद आप दुसरे को मानने बतुल आते हैं लेकिन उनके बीच में भी अभी एक ता नजर आना शुरू हो गया है और ये जो लब्द हम सुनते हैं तेरा मेरा रिष्टा क्या अलाई लाई इसलिए तो ये जो अगर हुआ बड़ा खत्रा है फार जेखरिया, नहल, सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं ये इसरेल के नक्षे पर आप देख सकते हैं उपर से लेकर नीचे तक ये निकलर फेसिल्टीज हैं जो हमास और हुटी के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हुटी ने भी बलेस्टिक मिसाइल मार कर चिंता और बढ़ा दी है और जिस तरह से हम लगातार देख रहे थे कि रूस और यूकरेन वार में वो परमाणू दुरगटना होने का वो चेर्नोबिल वाली 1986 के दुरगटना के बाद जैपोरीजिया में कुछ परमाणू दुरगटना ना हो जाए इसके खत्रे लगातार वहाँ पर मंड़ा रहा है उसका खत्रा मंड़ा रहा था कुछ ऐसा ही अब इसरेल में मंड़ा रहा है और इसलिया हम बोलने कि क्या परमाणू घमासान मत जाएगा नौर्थ गाज़ा में जबालिया रेफ्यूजी कैम्प पर हुए हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं क्या हुआ जबालिया कैम्प में देखे जबालिया रेफ्यूजी कैम्प यहाँ पर इसरेल की बंबारी हुई जिसमें 50 लोग मारे गए लेकिन जब इस एक्शन पर सवाल उठे तो इसरेल ने दावा किया कि जबालिया रेफ्यूजी कैम्प में फिलिस्तीनी शर्णार्थियों ने पनार ले रखी है लेकिन इनी शर्णार्थियों के बीच कुछ लड़ाकों के साथ हमास कमांडर इबराहीम बियारी छिपा था इसरेली फोर्स ने पहले उसे सरेंडर का कई बार मौखा दिया इबराहीम बियारी साथ अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था लेकिन सरेंडर नहीं करने पर इसरेली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टार्गेटेड अटाक किया इबराहीम बियारी तो मारा गया लेकिन उसमें और भी लोग मारे गए इस अटाक के बाद जो हालात हैं उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी तो हालात और विद्वण सक होंगे एर्दोवान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी हलाकि साओधी अरब ने कहा है कि युद रुके तो इसरेल से रिष्टे सामाने करेंगे तो मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है आईए इससे पहले कि हम अपने मेमानों से इस पर बात करें आपको कुछ तस्वीरे दिखा देते है जबालिया कैम्प में तीन मिनट में पचास लोगों की मौत हो गई जिसको लेकर पूरी दुन्या में अब इसरेल के खिलाफ घुसा दिख रहा है यह उसी जबालिया कैम्प की तस्वीरे हैं जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहाँ पर उसी मल्मे में उसी आग के बीच लोगों को ढूंटे हुए तो यह जबालिया कैम्प हमने अपको कल मैप दिखाया था उपर नौत गाजा की तरफ है और वहाँ पर यह हमला हुआ है गाजा में इसरेल के जमीनी हमले के बाद इसरेली सेना ने पहली बार अपने 11 सैनिकों की मौत की बात मानी है यह सैनिक हैं कारपूरल आसिफ लौगर यहाँ पर लेटेन एरियल रीच इसके लावा सारजेंट हिलेल सोलमन इसके अलावा आप देख सकते हैं सारजेंट आदी दानन, सारजेंट आदी लियोन, सारजेंट इरेज मिशलोव्सकी, कारपूरल लियोर सिबनोविड्स यह तमाम जो सैनिक, कारपूरल इदो ओवादिया और सारजेंट द्रोई दावी, यह सैनिक, 11 सैनिक इसरेल ने खोए हैं, हलाकि वार है और जाहिर सी बात है, वार में कहा था इसरेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं, लेकिन हमास को अधरवाइस अभी तब को एक हो जाते हैं, देखें, मुस्लिम वर्ल्ड कभी भी इसराइल के क्वेस्टन पे या पैलिस्टीन के क्वेस्टन पे एक नहीं रहे हैं, उनके एलीट्स में और उनकी जनता में हमेशा एक विभेद रहा है, और साओधी अरेबिया इसका सबसे बड़ा एक्जाम्पल है, आपको इस बात से अंदाजा रहेगा कि साओधी अरेबिया अभी तक हमास के फेवर में खुल कर कभी नहीं बोला है, और इस वार में भी साओधी अरेबिया ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध हमें, तो वो फिर पूरी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप्ट में धकेल दिया जाए, तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी, ये सेटल हो जाएगा, लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ, यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाहते थे लेकिन साओधे अरेबिया का सबसे बड़ा अब्जेक्शन है कि हमास मुस्लिम ब्रदर हुड का पार्ट है, जो मुस्लिम ब्रदर हुड एक तरह से इसलामिक डिमॉक्रिसी पूरे वेस्टेशिया में चाहता है, और वो इजिप्ट उसका अड़्डा है, और इसी तरह जित ग्राफिक्स आपको दिखाएंगे, क्योंकि देखिये अब पैलिस्टीन के समर्तन में आपने बहुत रहलिया देखी है, आपने नियूयॉक में आपने लंडन में देखी, आपने पैरिस में देखी, लेकिन अब यहुदी धर्म मानने वालों के खिलाफ वहां हिंसक घटना उनके खिलाफ समाज में उनको वहाँ पर जलील करने की घटनाएं बढ़ रही हैं उनके खिलाफ हेट क्राइम दिख रहे हैं आप देखिए गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहुदी विरोधी घटनाएं अचानक बढ़ गई अमेरिका के लॉस सितारे का निशान बना दिया गया जो यहुदी आस्था धर्म परंपरा और राजिका प्रतीक है यानि वो मार्किंग कर रहे हैं यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहुदी रहता है कोई यानि वो यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यह यहुदी है अब वो मार्कि कि में बात कर रहा हूं गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच लंडन में यहूदियों और मुसल्मानों के खिलाफ हेट क्राइम अचानक काफी बढ़ गया है आप देखिए यहूदियों के खिलाफ एक से 18 अक्टूबर इस घटना में 15353% का इजाफा हुआ है कैसे आपको बताता हूं 2022 में 15 घटनाएं सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए अब यहीं हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1 से 18 अक्टूबर के बीच यानि करिब साले 1300% का इजाफा हलाकि मुसल्मानों को भी निशाना बनाए गया है उनके खिलाफ भी घटनाएं हुई है इसी दरम्यान 1 से 18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी वो अब बढ़कर 101 हो गई है यानि यह 140 फिजदी जादा है लेकिन कंपैरिजन कोई नहीं है यहूदी धर मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख रहा है इन आक्टूबर के बीच दो बहुत बड़े सवाल पैदा होते दिख रहे हैं पहला क्या गाजा के लिए इसरेल में मचेगा परमाडू घमासान यह दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे क्योंकि यह दो बहुत बड़ी खबरे हैं लेकिन घाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की खौल मचेगओ यह पहले इसकी बात करते हैं मुस्लिम देश करना है तूर्किये के राश्ट्रपती ने गाजा में इस्रेल के हमले को जल्ब से जल्ब रोकने की अपील भी की है उन्होंने बेहद सक्त लहजे में कहा कि ऐसा लगता है कि इस्रेल ने अपना आपा खो दिया है एर्दोवन ने इस्रेल को युद्ध और वो क्या उनका प्रोफाइल है जरा बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्ट्रपती चुने गए हैं इससे पहले वो अर्दोवन लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं तुर्की पर लंबे समय तक शासन करने कि मुस्तफा कमाल आतातुर्क के रिकॉर्ड को तोड़ चुके हैं एर्दोवन दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोवन की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्कीय नहीं इरान भी गाजा की जंग में इसरेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को लामबन करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्कीय और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूर्ती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सर्वोच निता ने मुस्लिम देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान की अपील कर रहे है क्या ये वाकई हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वार क्या अनाउंस्मेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया जिस तरह से हुटी, हेजबुल्ला, हमाज सब एक साथ इस्रेल को निशाना बना रहे हैं क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुस्लिम देश अब तुर्किय या इरान की अपील मान कर साथ आएंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल है और अगर आते हैं तो पिर इस जंग का क्या रूप हो जाएगा ये बहुत डराम ना हो सकता है इसी बीचे एक बड़ी खबर इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला खामने की धंकी घाजा पर इसलामिक देशों को फैसला करना होगा इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे यहूदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहुदी देश से आर्थिक सयोग बंद करें इसलामिक देश ये इलान ने कहा है इसे बीच इजरेल हमास जंग से एक बड़ी खबर आ रही है गाजा में मरने वालों का अख़ड़ा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इसरेल के हमले में गाजा में मौत का अख़ड़ा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा में और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हूती मिसाइल का विनाशक यहाँ पर आपको दिखाते हैं हूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटैक करने की कोशिश कर राइज रेल पर यह है इसरेल का वो एयर डिफरेंस सिस्टम जो उसकी मिसाइलों को लगातार कभी अमरिका तो कभी इसरेल उसकी मिसाइलों को हवा में ही बरबाद कर दे रहे हैं ये इस्रेल का डिफेंस सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम जो आसमान से आने वाले किसी भी खत्रे को, चाहे वो मिसाइल हो, ड्रोन हो, एरक्राफ्ट हो, उसको पल भर में खाक कर सकता है, ये उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए, एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखिए, इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पहिंद है, मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट नेयर जनरल संजय कुल करनी है, इस डिफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका, मेरे साथ ग्रुप का सब्टन विनोद आउकस्टीन है, और विनोद आउकस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा, सर आपका भी बहुत स्वागत है और बने साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है, जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं, लेकिन जनल कुलकरणी, I'll start from you sir, मैं आप से शुरू करूँगा, ये जो गाजा में हम सुरंगे दिखा रहे हैं, हिजबुल्ला की सुरंगे दिखा रहे हैं, इन सुरंगों का क्या वक्त आ चुका है, जिस तरह से इसरेल की सेना वहाँ गुसी है, अब साइनल जो लड़ाई है, इन सुरंगों में लड़ी जानी है, आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा, और मैं इस मॉडल के जरिये भी आपको बढ़ानी की कोशिश करूँगा, ये जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है, ये उस इलाके को दर्शा जा रहा है, जो गाजा पट्टी है, और ये जो हरी, आप देख रहे हैं, ये गाजा पट्टी जो तक्रीबन आप लगा सकते हैं, कि 40 किलोमेटर लबी है, और 10 से 12 किलोमेटर चौड़ी है, और इसके नीचे 500 किलोमेटर के आप सुरंगों का जाल बिछा रखा है, और ये ज जब हमास ने हमला किया साथ अक्टूबर को तो हमास को ये लगा कि इसरेल जो है तुरंट हमला करेगा और वो इनको जाल बिछा रखा है इनोंने सुरूंगों का उसमें वो फस जाएगा और उस फसने के बाद इसरेल जो हार माननी पड़ेगी इसरेल को लेकिन शायद उसको इस बात के अहसास के हुआ कि इसरेल ने जो है थोड़ा बहुत जो बैकों गए जो तमाचा लगा उस तमाचे के बाद जो दो तिन दिन इसरेल ने लिये अपने आपको समारने के लिए तो उसके बात जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरी जो उस सुरंगे की जो लड़ाई है वो वाकि बहुत बहुत खतरनाक है और इसलिए जो मलबा बन रहा है दबा करके जो फाइरिंग हो रही है गाजा पटी के उपर उसका मकसद ही है इस सुरंगों का जो एंट्री है एक्जिट पॉइंट है उसको बंद किया जाए गैस का इस्ति सुरंगे के इदर चले जाते हैं इस जो सुरंगे हैं उनका जो लोजिस्टिक सस्टेनंस है वो उनके पचास एक हजार लोगों के लिए है चाहे वो दो मेने के लिए बनाया हो या तीन मेने के बना अगर लबी लड़ाई खिचती है तो फिर आप देखेंगे जो उधर भी पानी की कमी हो जाएगी खाने की कमी हो जाएगी बिजली की कमी हो जाएगी जेनरेटर में तेल नहीं होगा तब वो सुरेंडर करेंगे लेकिन सर मार तो रहा है हमास और मर रहा है आम फिलिस्तिनी ये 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 देखे सबसे दा कैजूल्टी तो उन लोगों की हो रही है अब वो हमास के लड़ाके हैं ये तो नहीं मालूम लेकिन ऐसा जैसा कि हमास कहता है ये आम लोग है जिनको इज्रेल मार रहा है ये गा जो गाजा में प्लांटस हैं जो यहां पर यह जबालिया कैम बहुत सुना होगा आपने यह सब यह सब जो है यह कैसे यहां पर अब आईडियाफ के निशाने पर है और बहुत आसानी से वो इसको कैसे पिन पॉंट टर्गेटेड अटायक कर रहे हैं यह सब हम अभी ग्रूप काप्टेन विनोद आगस्टीन एक चीज मुझे बताईए क्योंकि अब हम कह रहे हैं कि हूती भी आ रहा है हम कह रहे हैं यहाँ पर अब दूसरे तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ चाप्टेन विनोद आगस्टीन डिस्कनेक्ट होगा है मैं उनके पास जाओंगा लेकिन अमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रति सहानुभूती है और यह अक्रोस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्किये यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए हैं तो वो इसलिए भी गए है कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हलांकि इरान और तुर्की में बिल्कुल नहीं पड़ती उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है कि एक मत्यक के है पूरे इसलामिक वर्ल्ड में कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए और उसको एक वजन दिया जाए उसमें वो हमास को ही नहीं बलकि इसराइल के खिलाव भी है और पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है यह तीनों इरान समर्थी थे हैं और तीनों इरान के समर्थन में यहां पर जो भी अटैक हो वो करते हैं यह यहमन नहीं है तो आप समझ सकते हैं पूरा इसलामिक वर्ल्ड इस समय साथ हैं लेकिन जब बात होगी कि actually intervene करना है तो कोई सामने नहीं आएगा अब तक जितने भी इसलामिक कंट्रीज हैं उन्होंने सिर्फ इनको बर्गलाया है कि किसी ने इनको यह नहीं बताया कि देखो एक solution जो है एक शांतिपूर्ण हल ढूना जाए उसका उन्होंने कभी emphasize नहीं किया और इसको इसराइल की politics ने भी support किया है अगर आप मुझे एक मिनट का समय दें तो 2019 में नेतनियाहू ने अपने center right liquid party में एक speech में कहा था कि those who want to thwart the possibility of a Palestinian state should support the strengthening of Hamas and the transfer of money to Hamas. This is part of our strategy. और ये New York Times में है. याप बात कर रहे हैं सराइल भी पुरी तरह जानता है कि Hamas यहां आने वालाए उसका मतलब 2019 में या 2009 में आप confirm करिएगा इसको 2009 में 2019 में हमास को support करने की बात नेतनियाहू ने कही थी आप यह कह रहे हैं? बिल्कुल हमास को support नहीं ignore करने के लिए कि उनको funds आने दीजिए उनको support मिलने दीजिए यह हमारी part of strategy है यानि उनकी intelligence failure जो दिखा रहे हैं वो शायद intelligence failure नहीं है उनको पता था कि यह attack होने वाला है इत जो कह रहे हैं वो तो बात की बात होगी या नेतनियाहूं का फिर यहाँ पर इंसाफ करना लोग शुरू कर देंगे मैं आऊंगा इस पर जनर्ल कुल करनी इस पर बात करेंगे लेकिन मैं जलात कुछ तस्विरे दिखाना चाहता हूं इसरेल पर हूती का missile attack देखिए यह तस 200-300 km तक जाने वाली missile हैं क्योंकि यह हूती को अकर यमन से मारना है तो उज्रेल तक करीब इतनी दूरी है सर और इसी बीच आप देखें आपको मैं दिखाता हूं कि कैसे drones का attack भी लगातार करने की धमकी दे रहा है हूती यह कह रहा है कि हमारे पास अपनी पूरी drone brigade है और वो drone brigade का और उने एक animation वीडियो भी जारी किया वो वीडियो भी जारी जो किया वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन अब तक गाजा पर 11,000 हमले हो चुके हैं 11,000 हमले हो चुके हैं अब तक और अगर आप 25 दिन तो कि आच 26 वा दिन है 25 दिन का average निकालें तो य एक 41 वाई 10 की पटी पर 440 हमले रोज और उसके बावजूद भी 11,000 हमलों के बावजूद भी हमास जो है वो टिका हुआ है नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है एक तरफ हूती हमास और हिजबल्ला है दूसरी तरफ भी आईडियाफ है और ये इरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ ख़़े दिख रहे हैं लग राएंगी एसकेलेट हो रहा है और पूरे विश्वबर में क्राइसिस के ही मुझे लगता है नजर आते हैं और उसका असर भारत पर बहुत जबर दस्त होगा क्यूंकि तेल के हैं इतनी उचाई पे पहुँचेंगे ये तो आपने जो बात कीसर इतनी समझ में आती है तो शायद लोग वारी नहीं करते हैं लेकिन देखी इसी बीच घ्जापर इज्रेएली बम देखिए घ्रेयल के बम आपको दिखा रहा हूम है ये कैसे घ्रेल लगातार बंबारी कर रहा है ये उसकी तस्वीरे बिस вып중 है इस हजारों लोगों की जितना से वाँ मौत हुई है सब इस वक्त कहीं न कहीं उस खौफ के साई में जरूर होंगे लेकिन इस वीच हमास है जो कह रहा है कि हम लोहा लेंगे और हम नहीं छोड़ेंगे तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इसरेली सेना ने हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन डक्षनी गाजा के कुछ हिसों में एरिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उतरी गाजा के उन इलाकों को में दिखाता हूँ यहाँ पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरीए यह 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उतरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सि अल्टी, जुहूर, अद्दीक, और अल-बुगर्का में, सर यह देखिए, यहाँ ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, यह सारे आपको स्ट्राटिजी दिखती है, यहाँ पर जिसमें आपको लगता हूँ कि इधर ही इतने अटेक्स क्यों हो रहे हैं, देखिए गाई यह जो न उत्री गाजा और गाजा में सिटी, यह जो इलाका है, तकरीबन आप लगा लेजी, बीस किलोमेटर और दस किलोमेटर, यह दो सो स्क्वेर किलोमेटर का यह आपको रहते हैं, और यही एक इलाका है, जो काफी डेवलप्ट है, और जो दक्षिन भाग है, जिसके तकरीबन 11 किलومیٹر जो है वो इजिप्ट के साथ लगता है जिसको राफा बॉर्डर बोलते हैं इजिप्ट ने भी उसको रोख के रखा हुआ है इजिप्ट किसी भी महां से जो हमास के और फिलस्तिनी हैं उनको आने नहीं दे रहा है तो ये जो इलाके हैं इनको हमास ने यूमन है वो यूमन शील्ड है अब देखें सिर्फ दक्षिन कभी आ गया अब यहां पर उत्तर की बात कर रहे थे अब दक्षिनी गाजा में बर्बादी का मनजर आप देखिए यहां पर नुसरत बुराइज मगाजी अलमसद्दर दीद बला अलकरारा बानी सुहेला अबासान अ कबीरा, खुजा खान, यूनिस, अल्फुखारी, अम कमेल, अम अल्किलाब, शौकत असूफी और ताल असुल्तान ये तमाम इलाके जो लाल रंग वाले जितने हिससे यहां पर बिलिंक करते वे आपको दिख रहे हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि नौर्ट गाजा से इसरेल ने कहा कि पलायन करना है, इसलिए साउथ गाजा की तरफ जाओ, लेकिन अब तो हमने साउथ गाजा पर भी हो रहे हैं, अब शुरू होगा साउथ गाजा पे, क्योंकि इसरेल ने कहाता है, हुमेनिटेरिन अस पलायन कर पारें, और वहां पे लोगों के ऊपर अब मुझे लगता है, इसरेल भी अब हमला करना है, यह तो लग रहा है कि अब बहुत जादा बुरा वक्त आने वाला है गाजा के लोगों के लिए, क्योंकि चाए साउथ हो या नौर्थ हर तरफ हमले शुरू हो रहे हैं, यमन से हूती विद्रोयों ने तीसरी बार इसरेल पर बलेस्टिक मिसाल मारी है, हलाकि इसरेल के एरो थ्री एर डिफेंस सिस्टम ने इस हमले को नाकाम कर दिया, हूती विद्रोयों के निशाने पर इसरेल के परमाडू बेस थे, लेकिन हूती विद्रोयों की तीसरी बार कि हिमाकत उनकी फेल हुई और यह इशारा कर रही है कि गलती से भी अगर इस्रेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसाइल गिरती है तो इस्रेल की धरती से मिडल इस्ट में न्यूकलियर तबाही बढ़ जाएगी ये 2000 किलो मीटर 200 किलो मीटर तक की मिसाइल हूती के पास होना ये कलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहाँ परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके अलावा फार जेखरिया नाहल सोरेक योदेफट तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर यमन से हूती विद्रोही भी उसे लगातार निशाना बना रहे हैं ऐसे में अब अमेरिका ने भी इसरेल को सैन साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी हैं सिर्फ 24 घंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A ग्लोब मास्टर 3rd की 53 उडान और C-5M मिलिटरी ट ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट की साथ उडाने देखी गई हैं अमेरिका ने मध्यपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फॉर्स के 300 जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की इसरेल के युद्ध की तस्वीर अब आपके सामने आ रही है जमीन पर इसरेल की सेना अब वहाँ अपना ऑपरेशन चला रही है लगातार वो वहाँ पर टैंकों के जरिए बुल्डोजर के जरिए पैदल सैनिक गाजा के अंदर घुस चुके हैं और नेतन्याहू तो से गोले मार रही थी वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लड़ाई अप हमास से और ज्यादा करेंगे और लेडी हुई है इसी बीच इसरेली हाइवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते हैं यह देखिए हमास ने कैसे और यह तस्वीर अपने आप में बहुत व इस तरह की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट मियाना यह देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उनके पास है एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल उनके पास है वहाँ पर इस तरह की मिसाइले उनके पास है आइरन डॉम को भेदने वाले रॉक के निशाने पर कौन कौन से परमालू ठेकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हतियार का इस्तमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया हमास ने जिस थ्यारों की इस्रेल के पास कार्ड की बात होती है तो इस्रेल ने पहली बार Aero 3 Defense System का इस्तिमाल कर बताया दुन्या को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है इसकी खास्यत यह है कि यह पहले Long Range की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके Warhead को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोलकर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो ग्रूप कार्टेन विनोद आगस्टिन आप तो इहीं सब चीजों के माहिर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिगेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बढ़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार है दो-दो-हजार किलो मिटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बढ़ी है सर बिल्कुल निसंदे गौरव और इन तक मैं किताब भी लिख रहा हूँ हम द्रोन बनाते हैं आप जानते ही है प्रोन फेस ओफ वर जो आगे वाने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पालट करके रखा हुआ है लोग कॉस्ट है डिफिकल्ट विंटरसेप्ट है और स्ट्रेटिजिक टार्गेटिंग करता है और स्ट्रजिकल स्टैक करता है और इतना अभी मैं दर्शकों को इसका साइस और यह कम से कम नहीं तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से खुल के अपना एक कारगर ड्रोन बन जाता है अब देख रहे हैं मेरे हाथ में और यह आते हैं स्वां में और यह बना हुआ है देखेगा यह बना हुआ है प्लास्टिक का पहुत ही पतला सा प्लास्टिक इसमें कोई मेटल पार्ट नहीं है कि इस मोटर के कोई मेटल पार्ट नहीं है यह किसी भी रेडार में या किसी भी चीज में पकड़ में आएगा तो और सोचेगा यह इस से भी छोटा फाइटर जहाज लांच कर सकता है फोर्टीन टॉमकैट या एफ 15 श्राइक इगल ने एफ 18 ने ऐसे ह दाजारों ड्रोन लांच किये हैं और यह बिल्कुल एक लोकस्ट की तरह एक बहुर की तरह आपके उपर आपके अटाक करेंगे यह चमता हमास के पास है और हमास के पास अंडर वाटर ड्रोन की जो आपने जिक्र की मैं दस दिन पहले इसके बारे में बात कर रहा था अंड को मारकोस के साथ या फिरीन कमांडोस के साथ या फिर मरीन के साथ आप कंपेर कर सकते हैं इस तरह की ट्रेनिंग उनको इरान ने प्रवाइड किया हुआ है लेकिन गौरव एक बहुत ही महत्पून सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था सारे जो मुसलिम वर्ल्ट औ लेकिन उनके बीच में भी अभी एक ता नजर आना शुरू हो गया है और यह जो अगर हुआ तो यह सब लोग अपना पैसा जोकेंगे टेक्नालोजी जोकेंगे यह इस्राइल के लिए इस्राइल नूक्लियर फेसिलिटी के लिए वेस्टरन वर्ल्ड के लिए और सारी दुनिया के लिए बहुत बड़ा खत्रा है वेपन स्टोरेज सेंटर है जहां परमानू वार हैड और सुरंगे हैं इसके लाबा फार जेकरिया नहल सोरेक योदेफट तिरोश और रफाइल में भी इस्रेल के परमानू सेंटर हैं यह इस्रेल के नक्षे पर आप देख सकते हैं उपर से लेकर नीचे तक यह निकलर फे परमालू दुरगटना होने का वो चेर्णोबिल वाली 1986 के दुरगटना के बाद जैपोरीजिया में कुछ परमालू दुरगटना ना हो जाए इसके खत्रे लगातार वहाँ पर मंड़ा रहा है उसका खत्रा मंड़ा रहा था कुछ ऐसा ही अब इसरेल में मंड़ा रहा है और इसलिए हम बोलने कि का परमालू घमासान मत जाएगा नॉर्थ गाज़ा में जबालिया रेफूजी कैम्प पर हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं क्या हुआ जवा जबालिया कैम्प में देखे जबालिया रफूजी कैम्प यहा पर इसरेल की बंबारी पहले उसे सरेंडर का कई बार मौखा दिया इबराहिम बियारी 7 अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था लेकिन सरेंडर नहीं करने पर इस्रेली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टार्गेटेड अटैक किया इबराहिम बियारी तो मारा गया लेकिन उसमें और भी लोग मारे इस अटैक के बाद जो हालात हैं उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी तो हालात और विद्वण सक्क होंगे एर्दोवान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी हलाकि साओधी अरब ने कहा है कि युद रुके तो इसरेल से रिष्टे सामाने करेंगे तो मुस वहाँ पर उसी मलबे में उसी आग के बीच लोगों को ढूंटे हुए तो यह जवालिया कैम्प हमने आपको कल मैप दिखाया था उपर नौट गाजा की तरफ है और वहाँ पर यह हमला हुआ है गाजा में इसरेल के जमीरी हमले के बाद इसरेली सेना ने पहली बार अपने 11 सैनिकों की मौत की बात मानी है आईडिय अपने मंगलवार को अपने दो जवान सार्जेंट ड्रॉय वुल्फ और सार्जेंट लेवी लिफशिड्स की मौत की बात मानी थी और आज 9 अन्य सैनिकों की मौत पर उन्होंने मौर लगाई है यह सैनिक हैं कारपूरल आसिफ इसके अलावा सार्जेंट हिलेल सोलमन इसके अलावा आप देख सकते हैं सार्जेंट आदी दानन, सार्जेंट आदी लियोन, सार्जेंट इरेज मिशलोवस्की, कारपूरल लियोर सिबनोविड्स ये तमाम जो सैनिक कारपूरल इदो ओवादिया और सार्जेंट द्रोई दा हैं हलाकि war है और जाहिर सी बात है war में कहा था इस्रेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नहीं है इस्रेल के खिलाब अधरवाइस अभी तब को एक हो जाते देखे मुस्लिम वर्ड कभी भी इस्राइल के क्वेस्टन पे एक नहीं रहे हैं उनके एलीट्स में और उनकी जनता में हमेशा एक विभेद रहा है और साओधी अरेबिया इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है आपको इस बात से अंदाजा रहेगा कि साओधी अरेबिया अभी तक हमास के फेवर में खुल कर कभी नहीं बोला है और इस वार में भी साओधी अरेबिया ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध थमें तो वो फिर से अपने USA का जो गजा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप्ट में धकेल दिया जाए तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी ये सेटल हो जाएगा लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाहते थे लेकिन साओधे एरेबिया का सबसे बड़ा अब्जेक्शन है कि हमास मुस्लिम ब्रदर हुट का पार्ट है जो मुस्लिम ब्रदर हुट एक तरह से इसलामिक डिमोक्रसी पूरे वेस्टेशिया में चाता है और वो इजिप्ट उसका अड़्डा है और इसी तरह जितने भी लेकिन आपने ए क्योंकि देखिए अब पैलेस्टीन के समर्तन में आपने बहुत रहलिया देखी आपने नियुआक में देखी आपने लंडन में देखी आपने पैरिस में देखी लेकिन अब यहुदी धर्म मानने वालों के खिलाफ वहां हिंसक घटनाय बढ़ रही है उनके खिलाफ समाज पर इसके अलावा जर्मनी और दक्षिन अफ्रीका में भी यहूदियों को नफरत का सामना करना पड़ रहा है फ्रांस की राजदानी पैरिस में तो रातो रात यहूदियों के घरों पर डैविड स्टेंसिल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहूदि, आस्था, धर्म, परंपरा और राजिका प्रतीक है यानि वो माकिंग कर रहे हैं यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहूदि रहता है कोई यानि वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये यहूदी है अब वो मार्किंग किसले कर रहे हैं आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं जो लंडन में हो रही है जो नियॉक में हो रही है जो लॉस एंजलेस में हो रही है ये ये मार्किंग बहुत अपने आप में ब एक हजार पांच तीन सो तिर्पंट परसंट का इजाफा हुआ है। कैसे आपको बताता हूँ दो हजार बाइस में पंदरा घटनाएं सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए। अब यही हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं। यह पंदरा घटनाएं दो हजार तेज अबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी वो अब बढ़कर 101 हो गई है। यानि यह 140 फिजदी जादा हैं लेकिन कंपारिजन कोई नहीं है। यहूदी धर्मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख रहा है इन आकलों नमस्कार टीवी नन भारत वर्षपर आप सभी का बहुत स्वागत है मेरा नाम गौरव अगरवाल है आप देख रहे हैं अडी क्योंकि हमें है देश की पड़ी गाजा की जंग हर दिन भीशन होती जा रही है इस युद्ध के बीच दो बहुत बड़े सवाल पैदा होते द लेकिन गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीफा बनने की होल मची हुई है पहले इसकी बात करते हैं इन देशों में एक बड़ा नाम है तुर्किये का जिसके राश्ट्रपती रेसेप तैयब अर्दोगन ने इसरेल के खिलाफ बहुत बड़ी जाहिर है एर्दोगन की इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम देश करना है तुर्किये के राश्ट्रपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्ब से जल्ब रोकने की अपील भी की है उन्होंने बेहत सक्त लहजे में कहा कि ऐसा लगता है कि इसरेल न आरो भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाब तो आईए आपको बताते हैं कि रेसप तयेप अर्दोगन है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है जना बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोगन की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपना इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीज़ों की आपूरती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सरवोच निता ने मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान का अपील कर रहे है क्या यमन ने जिस तरह से वार क्या अनाउंसमेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया जिस तरह से खूती हिजबुल्ला अमास सब एक साथ इसरेल को निशाना बना रहे हैं क्या दूसरे बड़े देश बड़े मुस्लिम देश अब तुर्किये या इरान की अपील मान कर साथ आएंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल है औ इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोखने होंगे यहूदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहूदी देश से आर्थिक सयोग बंद करें इसलामिक देश ये इलान ने कहा है इसे बीच इजरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का आखड़ा बढ़ गया है हमले में अब तक 8,796 लोगों की मौत हो चुकी है इस्रेल के हमले में गाजा में मौत का आख़़ा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हूती मिसाईल का विनाशक यहाँ पर आपको दिखाते हैं खूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाईल अटैक करने की कोशिश कर रहा इसरेल पर चाहे वो मिसाइल हो, ड्रोन हो, एरक्राफ्ट हो, उसको पल भर में खाक कर सकता है यह उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है अपको प्रोफेसर अमिताप सिंग है, जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते है लेकिन जनरल कुलकरनी, I'll start from you sir, मैं आप से शुरू करूँगा यह जो गाजा में हम सुरंगे दिखा रहे हैं, हिजबुल्ला की सुरंगे दिखा रहे हैं इन सुरंगों का क्या वक्त आ चुका है जिस तरह से इसरेल की सेना वहां घुसी है अब फाइनल जो लड़ाई है इन सुरंगों में लड़ी जानी है आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा और मैं इस मॉडल के जरीये भी आपको बढ़ाने की कोशिश करूँगा ये जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है ये उस इलाके को दर्शारा है जो गाजापटी है और ये जो हरी आप देख रहे हैं ये गाजापटी जो तक्रीबबन आप लगा सकते हैं कि 40 किलोंटर लंबी है और 10 से 12 किलोंटर चोड़ी है और 375 स्क्वेर किलोंटर का इसका इस और इसके नीचे 500 km के आप सुरंगों का जाल बिचा रखा हैं और यहिकारन है कि जब हमास ने हमला किया सायத्ध अक्तूबर को तो हमास को ये लगा कि इसरेल जो है ठुरंग हमला करेगा और व जो जाल बिचा रखा है इनोंने सुरूंगों का उसमें वो फस जाएगा और उस फसने के बाद इसराइल जो हार माननी पड़ेगी इसराइल को लेकिन शायद उसको इस बात के एसास थे हुआ इसराइल ने जो है थोड़ा बहुत जो बैकोंगे उसके बाद जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरी जो सुरूंगे बिचा रखी है उस सुरूंगे की जो लड़ाई है वो वाकि बहुत बहुत खतरनाक है और इसलिए जो मलबा बन रहा है दबा क अगर के जो फाइरिंग हो रही है गाजा पटी के उपर उसका मकसद ही है कि सुरूंगों का जो एंट्री है एक्जिट पॉइंट है उसको बंद किया जाए गास का इस्तिमाल किया जाए किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे बहुत बड़ी आपने कहा कि क्यों नहीं पटी के लोग इन सुरूंगों के दर चले जाते हैं इस यो सुरूंगे हैं उनका जो लोजिस्टिक सस्तेनेंस है वो उनके पचास एक हजार लोगों के लिए है चाहे वो दो मेने के लिए बनाया हूँ या तीन मेने के बना अगर लबी लड़ाई खिचती है तो फिर आप करेंगे यूँ उधर भी पानी की कमी हो जाएगी खाने की कमी हो जाएगी बिजली की कमी हो जाएगी जेनरेटर में तील नहीं होगा तब वो सरेंडर करेंगे लेकिन सर मार तो रहा है हमास, और मर रहा है आम फिलिस्तीनी, ये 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 देखे, सबसराइदा कैजूल्टीज तो उन लोगों की हो रही है, अब वो हमास के लड़ाके हैं या नई ये तो नहीं मालूम लेकिन यसा जैसा कि हमास कहता है, ये आम लोग है जिनको इजरिल मार र हैं जो में homeless हैं जो में पॉंट हैं जो गाजा मेंwe cust मदा कि यहां पर होका कि dece सँड़ करेंगे बहुत सब के दू रहे हैं यहां पर जपी आ रहा है हम कहारे है यहां पर आप दूसरे तो तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ चाप्टन आउगस्टीन मुझे बताया जा रहा है क्पटन विनोद आउगस्टीन डिस्कनेक्ट होका है मैं उनके पास जाओंगा लेकिन अमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रति सहानुभूती है और यह अक्रॉस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने वताया इरान और तुर्की है यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए है तो वो इसलिए भी गए है कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हलांकि इरान और तुर्की में बिल्कुल नहीं पड़ती उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है कि एक मत्यक के है पूरे इसलामिक वर्ल्ड में कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए और उसको एक वजन दिया जाए उसमें वो हमास को ही नहीं बलकि इसराइल के खिलाव भी है और पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है ऐसा नहीं है लेकिन वो कितना सहयो करें हो कि इस समय सिर्व इरान उनके साथ खड़ा है तुर्किय या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे है जो आपने तीनों एच बताए हमास, हूती और हेजबॉला ये तीनों इरान समर्थी थे हैं और तीनों इरान के समर्थन में यहाँ पर जो भी अटैक हो वो करते हैं ये येमन नहीं है तो आप समझ सकते हैं पूरा इसलामिक वर्ल्ड इस समय साथ है लेकिन जब बात होगी कि एक्चुली इंटर्वीन करना है तो कोई सामने नहीं आएगा अब तक जितने भी इसलामिक कंट्रीज हैं उन्होंने सिर्फ इनको बर्गलाया है किसी ने इनको ये नहीं बताया कि देखो एक सोलूशन जो है एक शान्तिपूर्ण हल ढूना जाए उसका उन्होंने कभी एम्फेसाइज नहीं किया और इसको इसराइल की पॉलिटिक्स ने भी सपोर्ट किया है अगर आप मुझे एक मिनट का समय दें तो 2019 में नेतनियाहू ने अपने सेंटर राइट लिकूट पार्टी में एक स्पीच में कहा था कि दोस वोंट तो थौर्ट दी पॉसिबिलिटी अफ पैलिस्टीनियन स्टेट शुड सपोर्ट दी स्ट्रेंग्दिनिंग अफ हमास और ट्रांसफर अफ मनी तो हमास इस पार्ट अफ आर स्ट्रेटजी और ये नियू यॉर्क टाइम्स में है आप बात कर रहें सराब आप जो कह रहें उसका मतलब 2019 में या 2009 में आप कंफर्म करिएगा इसको 2009 में या 2019 में 2019 में हमास को सपोर्ट करने की बात नेतनियाहू ने कही थी आप ये कह रहें बिल्कुल हमास को सपोर्ट नहीं इग्नोर करने के लिए कि उनको फंड्स आने दीजिए उनको सपोर्ट मिलने दीजिए ये हमारी पार्ट अफ स्ट्रेटीजी है यानि उनकी इंटेलिजेंस फेलियर जो दिखा रहे हैं वो शायद intelligence failure नहीं है, उनको पता था कि यह attack होने वाला है, इतने बड़े सुरंग बने हैं, एक विस्फोंट होने वाला है, उसको ignore किया है। कोशिश की है, ये missile हमले की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से missile यहां से निकल रही हैं, अब हूती के पास क्या वो 2200-2300 किलो मीटर तक जाने वाली missile हैं, क्योंकि ये हूती को अकर यमन से मारना है, तो उज्रेल तक करीब इतनी दूरी है सर, और इसी बीच आप द जारी किया, वो वीडियो भी जारी जो किया, वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन अब तक गाजा पर 11000 हमले हो चुके हैं, 11000 हमले हो चुके हैं अब तक, और अगर आप 25 दिन, तो किया 26 वा दिन है, 25 दिन का एवरेज निकालें, तो ये करीब 440 हमले रोज क के बावजूद भी 11,000 हमलों के बावजूद भी हमास जो है वो टिका हुआ है नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है एक तरफ हूती हमास और हिजबुल्ला है दूसरी तरफ भी आईडियाफ है और ये एरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ खड़े दिख रहे हैं लग रहा है एसकेलेट होना नहीं चाहिए और मकसर यही होगा इसरेल का और यूएस का कि ये गाजा पट्टी तक ही सीमित रहे अगर ये एसकेलेट हो गया तो पूरा वेस्टेशा में और विश्व बर में क्राइसिस के ही मुझे लगता है नजर आते हैं और उसका असर भारत पर भी ब कौम आपको दिखा रहा हूं मैं ये कैसे गाजा पर दिन हो या रात हो या शाम हो कैसे इजरेल लगातार बंबारी कर रहा है ये उसकी तस्वीरें आसमान से बरस्ती ये मौत ये गाजा के लोगों को बिलकुल सोने नहीं देती होगी क्योंकि जिस तरह से यहाँ पर बंबा लेंगे और हम नहीं छोड़ेंगे तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इस्रेली सिना ने हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन दक्षणी गाजा के कुछ हिसों में एरिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उतरी ग्राफिक्स के जरीए ये 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उतरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सिटी, जुहूर, अद्दीक और अल-मुगरका में सर ये देखिए, यहां ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, सारे अलाके हम बता रहे हैं, सर आप वो उसको ये जो आ रहे हैं, यह ये जो अलाके हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है, और ये जो है, ये कोई स्ट्राटिजी दिखती है, यहां पर जिसमें और अधिन गाजा है, जिसमें दो डिस्ट्रिक्ट जैसे का आपने उत्री गाजा और गाजा मेंची यह जो इलाका है, तक्रीर आप लगा लगा लेजी को आने नहीं दे रहा है तो ये जो इलाके हैं इनको हमास ने यूमन शील्ड बना रखा है जिसे कि जितने भी पैलस्तिनियन्स हैं वो यूमन शील्ड अब देखें ज़र दक्षिन कभी आ गया अब यहां पर उत्तर की बात कर रहे थे अब दक्षिनी गाजा में बरबादी का ताल अस सुल्तान ये तमाम इलाके जो लाल रंग वाले जितने हिससे यहां पर बिलिंक करते वे आपको दिख रहे हैं यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर तो अभी तक हम लोग कर रहे थे कि नौर्थ गाजा से इस्रेल ने कहा कि पलायन करना है इसलिए स क्योंकि पूरी घाजा पठ्टी के साथ दो ही देश हैं एक इस्रेल और दूसरा है अजिपट और तीसरा है अपना मेटिटरियनओ क्या कर सकता है तो क्योंकि लोग पलायन कर पारे और वहाँ पर लोगों के ओपर अब मुझे लगता है इस्रेल भी अभी अभी हमला करना और गाजा में हमास और लिबनन में ह лишьbullah के लावब यमन के हूती विद्रोयों ने भी इस्रेल की खिलाफ मोरचा खोल दिया है यमन से हूती विद्रोयों ने तीसरी बार इस्रेल पर बलेस्टिक मिसाइल मारी है हलाकि इसरेल के Aero 3 Air Defense System ने इस हमले को नाकाम कर दिया खूती विद्रोयों के निशाने पर इसरेल के परमाडू बेस थे लेकिन खूती विद्रोयों की तीसरी बार इस तरह की हिमाकत उनकी फेल हुई और ये इसारा कर रही है कि गलती से भी अगर इसरेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसाइल गिरती है तो इसरेल की धरती से मिडल इस्ट में निउकलियर तबाही बढ़ जाएगी ये 2000 किलो मिटर, 200 किलो मिटर तक की मिसाइल हूती के पास होना ये भी एक सवाल है अपने आप में चर्चा जब इसरेल के आटमी बेस की हो रही है तो ये भी बता देते हैं कि इसरेल में कहां कहां परमाणू केंद्र हैं जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंद्र है जहाँ प्लूटोनियम उत्पादन किया जाता है अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहाँ परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके अलावा फार जेखरिया, नाहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलस्टिक मिसाइल मार कर चिंता बढ़ा दी हैं इसरेल इस वक्त तीन मोर्चों पर जंग लड़ रहा है गाजा में उसकी सीधी लड़ाई हमास से है तो लेबनन से हिजबुल्ला और यमन से हूती विद्रोही भी उसे लगातार निशाना बना रहे हैं ऐसे में अब अमेरिका ने भी इसरेल को सेन साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी हैं सिर्फ 24 घंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A Globe Master 3rd की 53 उडान और C-5M Military Transport Aircraft की साथ उडाने देखी गई हैं अमेरिका ने मध्यपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फोर्स के 300 जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की सबसे बड़ी ताकत भी यही अमेरिका का सपोर्ट है जो वहाँ पर हर तरह से उसको मदद कर रहा है मेरे साथ ग्रुप्त करटेंट विनोद आगस्टीन है मैं उनके पास जाओ उससे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद्ध कैसे चल रहा है यह आप देखिए गाजा के भीतर जमीन पर इसरेल के युद्ध की तस्वीर अब कि सामने आ रही है जमीन पर इसरेल की सेना अब वहां अपना ऑपरेशन चला रही है लगातार वह वहां पर टैंकों के जरिए बुल्डोजर के जरिए पैदल सैनिक गाजा के अंदर घुस चुके हैं और नेतन्याहू तो खुद कह चुके हैं कि यह थर्ड स्टेज है इसका अब यहां पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लडाई आप हमास से और ज्यादा करेंगे और लेडी हुई है इसी बीच इस्रेली हाइवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते हैं यह देखिए हमास ने कैसे और यह तस्वीर आपने आप में बहुत विद्वनसक है यह तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लडाई की इंटेंसिटी आपको बताती है यह तस्वीर बताती है कि हमास ने कैसे वहां पर पिन पॉइंट अटैक किये हैं यह मिसाइल हाइवे के दाइवाई भी गिर सकती थी लेकिन बिलकुल एक हाइवे पर इस तरह की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट मियाना यह देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उनके पास है एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल उनके पास है वहां पर इस तरह की मिसाइले उनके पास है आइरन डॉम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है अभी हमने गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हत्यार का इस्तमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल असफ गाइड़ टॉर्पीडो इसमें वारहेट ले जाने की शमता है हमास का अल असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले छोटा जरूर है लेकिन इस्रेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर है लेकिन जब इस तरह के हथियारों की इस्रेल के पास कार्ड की बात होती है तो इस्रेल ने पहली बार Aero 3 Defense System का इस्तेमाल कर बताया दुन्या को कि उनके पास किस तरह का हथियार है इसकी खास्यत यह है कि यह पहले लॉंग रेंज की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके वार हेट को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोल कर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो ग्रूप कार्टें विडियो दॉगस्टिन आप तो इनी सब चीजों के माईर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिकेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बड़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार है दो-दो-हजार किलो मीटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बड़ी है सर बिलकुल निसंदे गौरव और इन इंपक्ट मैं इसमें किताब भी लिक रहा हूँ द्रोन बनाते हैं आप जानते ही हैं ड्रोन फेस ऑफ द वार जो आगे वाने आने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पालट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टू इंटरसेप्ट है और स्ट्रेटिजिक टार्गेटिंग करता है और स्ट्रजिकल स् आप देखिए मेरे हाथ में यह ड्रोन है देखिए इसका साइस और यह कम से कम ने तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कारगर ड्रोन बन जाता है अब देख रहे हैं मेरे प्लास्टिक का बहुत ही पतला सा प्लास्टिक इसमें कोई मेटल पार्ट नहीं है तिवाय इस मोटर के कोई मेटल पार्ट नहीं है यह किसी भी रेडार में या किसी भी चीज में पकड़ में आएगा तो और सोचेगा यह इससे भी छोटा फाइटर जहाज लांच कर सकता ह इसासरों लाउन्च किया हैं और यह बिल्कुल गो उक जिंसके चप करें दर कितने करेंगे इसंए निगित निदे की मैं दस दिन पहले पर अच्छाम की नहीं उनके पास यह बी इनविशन है कि मिजट सब मरीन भी हैं ओके जो हमास के जो नेवल टर्रेस्टेंग जो आंड़ वाइटर्र टर्रिस्टेंगो इस तरह की ट्रेणिंग उनको इरन ने प्रोवाइड किया हुआ है लेकिन गॉर्म एक बहुत ही महत्तपून सवाल अपने शुरू में उठाया था वह था सारे पृम्हाम कि अब इस लोग é अगर यह एकठा आगए तो क्या होगा यह बहुत ही मौत्पून इसंय की। कि अभी शुन्मी कर बला के बाद चर्फ तरह ऑं था मुझा चॉब है एक दूसरे के तेरा मेरा रिष्टा क्या अलाहिलाहिमिल्लाह। ये जो अगर हुआ तो ये सब लोग अपना पैसा जोकेंगे, टेक्नालोजी जोकेंगे, ये इस्राइल के लिए, इस्राइल नुकलियर फेसिलिटी के लिए, वेस्टरन वर्ल्ड के लिए और सारी दुनिया के लिए बहुत बड़ा खत्रा है, तो जरह हम अपने दर्शकों को दिखा देते हैं कि वो नुकलियर फेसिलिटीज हैं कहां कहां, इस्रेल में किस किस जगा पर नुकलियर फेसिलिटीज हैं जिनको हमास, हूती इस तरह निशाना बना सकते हैं, इस्रेल में कहां कहां परमाणू केंदर हैं आपके सामने जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंदर है जहां प्लूटोनियम का उत्पादन किया जाता है अलावन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है जहां परमाणू वारहेड और सुरंगे हैं इसके लावा फार जेखरिया, नहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं ये इसरेल के नक्षे पर आप देख सकते हैं, उपर से लेकर नीचे तक ये नीकलर फेसिल्टीज हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं वो चेर्नोबिल वाली 1986 के दुरगटना के बाद जैपोरीजिया में कुछ परमाणू दुरगटना ना हो जाए, इसके खत्रे लगातार वहाँ पर मंड़ा रहा है, उसका खत्रा मंड़ा रहा था कुछ ऐसा ही अब इसरेल में मंड़ा रहा है, और इसरेल में इसलिया हम बोलने कि क्या परमाणू घमासान मत जाएगा, नौर्थ गाज़ा में जबालिया रेफ्यूजी कैम्प पर हुए हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं, क्या हुआ जबालिया कैम्प में यहां पर इसरेल की बंबारी हुई जिसमें 50 लोग मारे गए, लेकिन जब इस एक्शन पर सवाल उठे तो इसरेल ने दावा किया कि जबालिया रेफ्यूजी कैम्प में फिलिस्तीनी शर्णार्तियों ने पनाहर ले रखी है, लेकिन इनी शर्णार्तियों के बीच कुछ ल प्राहिम बियारी तो मारा गया, लेकिन उसमें और भी लोग मारे गए, इस अटाक के बाद जो हालात हैं उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी, तो हालात और विद्वनसक होंगे, एर्दौान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी, हलाकि साओधी अरब ने क कि खिलाफ घुसा दिख रहा है, यह उसी जबालिया कैम्प की तस्वीरे हैं, जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहां पर उसी मल्मे में, उसी आग के बीच लोगों को ढूनते हुए, तो यह जबालिया कैम्प हमने आपको कल मैप को दिखाय था, उपर गाजा में इसरेल के जमीरी हमले के बाद इसरेली सेनाने पहली बार अपने 11 सैनिको की मौत की बात मानी है, आइडियाफ ने मंगलवार को अपने दो जवान सार्जेन डोय वुल्फ और सार्जेन लerson लेवी लिफशिड्ड्स की मौत की बात मानी थी और आज नो अन्य सैनिकों की मौत पर उन्होंने महर लगाई हैं यह सैनिक हैं कार्पूरल आसिफ लौगर यहाँ पर लेटिन एरियल रीच इसके लावा सार्जेंट हिलेल सोलमन इसके लावा आप देख सकते हैं सार्जेंट आदी दानन, सार्जेंट आदी लियोन, सार्जेंट इरेज मिशलोवसकी, कार्पूरल लियोर सिबनोविड्स यह तमाम जो सैनिक कार्पूरल इदो ओवादिया और सार्जेंट द्रोई दावी यह सैनिक 11 सैनिक इसरेल ने खोए हैं हलाकि वार है और जाहिर सी बात है, वार में कहा था इसरेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं लेकिन हमास को छोड़ेंगे नहीं लेकिन फिर से अपने कोर मुद्ध पर आएं प्रोफेसर हमेंटाब सिंग, साओधी अरब जब यह कह दे कि हम वार खतम हो तो इसरेल से सामान रिष्टे कर लेंगे तब तो यह बताता है कि मुस्लिम वर्ल्ड में एक राय नहीं है इसरेल के खिलाब, अधरवाइस अभी तक वो एक हो जाते देखें, मुस्लिम वर्ल्ड कभी भी इसराइल के क्वेस्टन पे या पैलिस्टीन के क्वेस्टन पे एक नहीं रहे हैं उनके elites में और उनकी जनता में हमेशा एक विभेद रहा है और Saudi Arabia इसका सबसे बड़ा example है आपको इस बात से अंदाजा रहेगा कि Saudi Arabia अभी तक हमास के favor में खुल कर कभी नहीं बोला है और इस war में भी Saudi Arabia ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध थमे तो वो फिर से अपने USA का जो नजदीक आने का एक agenda था उसका वो आगे बढ़ा सके और सिर्फ Saudi Arabia ही नहीं जितने भी आसपास के देश हैं Jordan ले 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 इजिप्ट ले ले देखे इनका agenda क्या था इसराइलियों का कि किसी भी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप्ट में धकेल दिया जाए तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी once and for all ये settle हो जाएगा लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ यही हाल कुछ वो Jordan के लिए चाहते थे लेकिन साओधे अरेबिया का सबसे बड़ा objection है कि हमास Muslim Brotherhood का पार्ट है जो Muslim Brotherhood एक तरह से Islamic democracy पूरे वेस्टेशिया में चाहता है और वो इजिप्ट उसका अड़ा है और इसी तरह जितने भी चाहता है उनके खिलाफ समाज में उनको वहाँ पर जलील करने की घटनाए बढ़ रही है उनके खिलाफ हेट क्राइम दिख रहे हैं आप देखिए गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहुदी विरोधी घटनाए अचानक बढ़ गई अमेरिका के लॉस एंजलेस, ब्रिटन के लंडन, चीन में सोशल मीडिया पर इसके अलावा जर्मनी और दक्षिन अफ्रीका में भी यहुदीयों को नफरत का सामना करना पड़ रहा है फ्रांस की राजदानी पैरिस में तो रातो रात यहुदीयों के घरों पर डेविट स्टेंसल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहुदी, आस्था, धर्म, परंपरा और राजिका प्रतीक है यानि वो मार्किंग कर रहे हैं, यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहुदी रहता है कोई यानि वो यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यहुदी है अब वो मार्किंग किसलिये कर रहे हैं, आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं जो लंडन में हो रही है, जो नियॉक में हो रही है, जो लॉस एंजलेस में हो रही है, ये मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है, लेकिन जिस हेट क्राइम के मैं बात कर रहा हूँ, गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच लंडन में यहुदियों और के खिलाफ हेट क्राइम अचानक काफी बढ़ गया है आप देखिए यहूदियों के खिलाफ एक से 18 अक्टूबर इस घटना में 15353% का इजाफा हुआ है कैसे आपको बताता हूँ 2022 में 15 घटनाई सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गई अब यही हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाई 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1 से 18 अक्टूबर के बीच यानि करिब साले 1300% का इजाफा हलाकि मुसल्मानों को भी निशाना बनाए गया है उनके खिलाफ भी घटनाई हुई है इसी दर्मियान 1 से 18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाई रिपोर्ट हुई थी वो अब बढ़कर 101 हो गई है यानि यह 140 फिजदी जादा है लेकिन कंपैरिजन कोई नहीं है यहूदी धर्मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख रहा है इन आकलों में करेंगे क्योंकि यह दो बहुत बड़ी खबरें हैं लेकिन घाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की होल मची हुई है पहले इसकी बात करते हैं इन देशों में एक बड़ा नाम है तुर्किये का जिसके राश्ट्रपती रेसेप तैय Redogan ने इसरेल के किलाब बहुत बड़ी बात कह дополн était हैं तुर्किये के राश्ट्रपती ने मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ मिलकर जंग लडने को कहा है उन्होंने अपील की है इतना ही नहीं अप्रिया कि इसरेल के खिलाब सन्जिक्त सेना बनाने के लिए तुर्कि कि राश्ट्रपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्ब से जल्ब रोकने की अपील भी की है। उन्होंने बेहद सक्त लहजे में कहा कि ऐसा लगता है कि इसरेल ने अपना आपा खो दिया है। क्या उनका प्रोफाइल है जरा बिग वॉल पर आपको बताते हैं। देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्ट्रपती चुने गए हैं। इससे पहले वो अर्दोवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं। तुर्की पर लंबे समय तक शासन करने क मुस्तफा कमाल आतातुर्क के रिकॉर्ड को तोड़ चुके हैं। अर्दोवान दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं। ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि अर्दोवान की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था। तो तुर्किया ही नहीं इरान भी गाजा की जग में इस्रेल के खिलाफ मुसलिम देशों को लामबन करने में जुटा हुआ आजी अंकारा में तुर्किये और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस मीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूरती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सरवोच निता ने मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ एक ज यमन ने जिस तरह से ऐलान कर दिया, जिस तरह से खूती, हजबुल्ला, हमास सब एक साथ इस्रेल को निशाना बना रहे हैं, क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुस्लिम देश अब तुर्किये या इरान की अपील मान कर साथ आएंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, औ यहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा, यहुदी देश से आर्थिक सयोग बंद करें इसलामिक देश, ये इलान ने कहा है, इसे बीच इजरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है, गाजा में मरने वालों का आख़डा बढ़ गया है, हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है, इसरेल के हमले में गाजा में मौत का आख़डा लगतार भलता जा रहा है, मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा में, और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं, तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हैं, खूती मिसाइल का विनाशक यहां पर आपको दिखाते हैं, खूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटेक करने की कोशिश कर रहा है इसरेल पर, यह है इसरेल का वो एर डिफेंस सिस्टम जो असमान से आने वाले किसी भ पत्रे को, चाहे वो मिसाइल हो, ड्रोन हो, एरक्राफ्ट हो, उसको पल भर में खाक कर सकता है, यह उसका एक टेमो यहां पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखिए इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पैंद है, मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट नेयर जनरल संजय कुलकरनी है, अस डिफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका, मेरे साथ ग्रूप कैटन विनोद आउकस्टीन है, और विनोद आउकस्टीन सा आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले हैं, जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा, सर आपका भी बहुत स्वागत है और मेरे साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है, जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं, लेकिन जनरल कुलकरनी, I'll start from you सर, मैं आप से शुरू करूँगा, ये जो गाजा में हम सुरंगे दिखा रहे हैं, हिजबुल्ला की सुरंगे दिखा रहे हैं, इन सुरंगों का क्या वक्त आ चुका है, जिस तरह से इसरेल की सेना वहां घुसी है, अब फाइनल जो लड़ाई है, इन सुरंगों में लड़ कि 40 km लंबी है और 10-12 km चौड़ी है और 355 km का इसका इलाका है और इसके नीचे 500 km के आप सुरंगों का जाल बिछा रखा है और यह 500 km का जाल बिछा रखा है यही कारण है कि जब हमास ने हमला किया साथ अक्टूबर को तो हमास को यह लगा कि इसरेल जो है तुरंट हमला और वो इनको जो जाल बिछा रखा है इनोंने सुरंगों का उसमें वो फच जाएगा और उस फचने के बाद इसरेल जो हार माननी पड़ेगी इसरेल को लेकिन शायद उसको इस बात के हैसास ने हुआ कि इसरेल ने जो है थोड़ा बहुत जो तुमाचा लगा उस तुमाच कि जो लड़ाई है वो वाकि बहुत बहुत खतरनाक है और इसलिए जो मलबा बन रहा है दबा करके जो फाइरिंग हो रही है गाजा पटी के उपर उसका मकसद ही है कि सुरंगों का जो एंट्री है एकजिक पॉइंट है उसको बंद किया जाए गैस का इस्तिमाल किया जाए किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे बहुत बड़ी है आप ने कहा कि क्यों नहीं गाजा पटी के लोग इन सुरंगों के अदर चले जाते हैं यह यह जो सुरंगे है उनका जो लोजिस्टिक सस्तेनन्स है वो उनके पचास एक हजार लोगों के लिए है चाहे वो दो म मेहने के लिए बनाया हुआ या तीन मेहने के लिए बना अगर लबी लड़ाई खिचती है तो फिर आप देखेंगे कि उधर भी पानी की कमी हो जाएगी खाने की कमी हो जाएगी बिजली की कमी हो जाएगी जेनरेटर में तेल नहीं होगा तब वो सरेंडर करेंगे लेकिन सर म अब वो हमास के लड़ाक है यह तो नहीं मालूम लेकिन ऐसा जैसा कि हमास कहता है यह आम लोग है जिनको इज्रेल मार रहा है यह गाजा पटी का एक हमने यहां पर डीटेल मैप अपने दर्शकों के सामने रखा है और एक एक चीज हम बता रहे हैं कि यहां से शुरू करें ज यह जबालिया कैम बहुत सुना होगा आपने यह सब यह सब जो है यह कैसे यहां पर अब आईडियाफ के निशाने पर है और बहुत आसानी से वो इसको कैसे पिंपॉइंट टार्गेटेड अटैक कर रहे हैं यह सब हम अभी बताएंगे ग्रूप काप्टेन विनोद आगस काप्टेन डिसकनेक्ट होगा मैं उनके पास जाऊंगा लेकिन अमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रति सहनुभूती है और यह अक्रॉस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्की है यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए हैं तो वो हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हाला कि इरान और तुर्की में बिलकुल नहीं पड़ती है उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है कि एक मत्यक के हैं पूरे इसलामिक वर्ल्ड कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए और उसको एक वजन दिया जाए उसमें वो हमास को ही नहीं बलकि इसराइल के खिलाव भी है और पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है ऐसा नहीं है लेकिन वो कितना सहयों करें हो कि इस समय सिर्व इरान उनके साथ खड़ा है तुर्किये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे हैं जो आपने तीनों एच बताए हमास हूती और हेजबुला यह तीनों इरान समर्थी थे और तीनों इरान के समर्थन में यहाँ पर जो भी अटैक हो वो करते हैं यह येमन नहीं है तो आप समझ सकते हैं पूरा इसलामिक वर्ल्ड इस समय साथ हैं लेकिन जब बात होगी कि एक्चुली इंटर्वीन करना है तो कोई सामने नहीं आएगा अब तक जितने भी इसलामिक कंट्रीज हैं उन्होंने सिर्फ इनको बर्गलाया है कि किसी ने इनको यह नहीं बताया कि देख में एक स्पीच में कहा था कि दोस वोंट थौर्ट दी पॉसिबिलिटी अफ पैलिस्टीमियन स्टेट शुड सपोर्ट इस स्ट्रेंगरिंग ऑफ हमास और यह नियू यूर्क टाइम्ट में है आप बात कर रहे हैं इसराइल भी पूरी तरह के जानता है कि हमास यहां आने का ऐन के रहें हमास को सपोर्ट नहीं कि उनको फंड आने दीजिये उनको सपोर्ट मिलने दीजिये यह हमारी पार्ट अफ पर सवाल उठा दिये सर्वहां पर चौदा सो लोगों की मौत हो गई है अरदवान जो कह रहे हैं वो तो बात की बात होगी, या नेतनियाओं का फिर यहाँ पर इंसाफ करना लोग शुरू कर देंगे, मैं आऊंगा इस पर, जनर्ल कुल करनी इस पर बात करेंगे, लेकिन मैं जलाद कुछ तस्विरे दिखाना चाहता हूँ, इसरेल पर हूती का मिसाइल अटैक देखिए, य ये मिसाइल हमले की तस्विर हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से ये मिसाइले यहाँ से निकल रही हैं, अब हूती के पास क्या वो 2200-2300 किलो मीटर तक जाने वाली मिसाइले हैं, क्योंकि ये हूती को अकर यमन से मारना है तो उज्रेल तक करीब इतनी दूरी है सर, और वो ड्रोन ब्रिकेट का और उने एक एनिमेशन वीडियो भी जारी किया, वो वीडियो भी जारी जो किया, वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन अब तक गाजा पर 11000 हमले हो चुके हैं, 11000 हमले हो चुके हैं अब तक, और अगर आप 25 दिन, तो किया 26 वा दिन पावजूद भी हमास जो है वो टिका हुआ है नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है एक तरफ हूती हमास और हिजबुल्ला है दूसरी तरफ भी आईडियाफ है और यह इरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ खड़े दिख रहे हैं लग रहा है कि यह एसकेलेट हो रहा है और म खारत पर भी बहुत जबर्दस्त होगा क्योंकि तेल के जो कीमते हैं इतनी उचाई पर पहुंचेंगी यह तो आपने जो बात कहीं सर इतनी समझ में आती तो शायद लोग वारी नहीं करते लेकिन देखिए इसी बीच गाजा पर इसरेली बॉम आपको दिखा रहा हूँ मै क्योंकि जिस तरह से यहाँ पर बंबारी हो रही है हजारों लोगों की मौत हुई है और हजारों लोगों की जिस तरह से वाँ मौत हुई है सब इस वक्त कहीं न कहीं उस खौफ के साही में जरूर होंगे लेकिन इस वीच हमास है जो कह रहा है कि हम लोहा लेंगे और हम नही चोड़ेंगे तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इस्रेली सेना ने हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन दक्षनी गाजा के कुछ हिसों में एरिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उतरी गाजा के उन इलाकों को मैं दिखाता हूँ यहाँ पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरीए यह 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उतरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल जादिदा, रिमाल, गाजा सिटी जुहूर अद्दीक और अल्बुगरका में, सर यह देखिए, यहाँ ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, यह सारे लाखे हम बता रहे हैं, 3D ग्राफिक्स सर, आप उसको यह जो आ रहा है, यह यह जो आ रहा है, यहाँ 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है, और यह जो गजा में, सिटी, यह जो इलाका है, तक्रीबन आप लगा लेजी, 20 किलोमेटर और 10 किलोमेटर, यानि 200 स्क्वेर किलोमेटर का यह इलाका है, जिस पे तक्रीबन 12 लाख लोग रहते हैं, और यही एक इलाका है, जो काफी डेवलप्ट है, और जो दक्षिन भाग है, जिसके तक्रीबन 11 किलोमेटर जो है, वो इजिप्ट के साथ लगता है, जिसको राफा बॉर्डर बोलते हैं, इजिप्ट ने भी उसको रोख के रखा हुआ है, इजिप्ट किसी भी महां से जो हमास के और फिलस्तिनी हैं, उनको आने नहीं दे रहा है, तो यह जो इलाके हैं, इनक सुहेला, अबासान, अलकबीरा, खुजा खान, यूनिस, अलफुखारी, अम कमेल, अम अलकिलाब, शौकत असूफी और ताल असुल्तान, यह तमाम इलाके जो लाल रंग वाले जितने हिससे यहां पर बिलिंग करते हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर, तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि North गाजा से इसरेल ने कहा कि पलायन करना है, इसलिए South गाजा की तरब जाओ, लेकिन अब तो हमने South गाजा पर भी हो रहे हैं, अब शुरू होगा South गाजा पे, क्योंकि इसरेल ने कहा था Humanitarian Assistance के लिए, उन्होंने कहा था कि सारे Northern तो क्या कर सकता है तो क्योंकि लोग पलाएं नहीं कर पारे और वहाँ पे लोगों के उपर अब मुझे लगता है इसरेल भी अब हमला करना शुरूरा है इसरेल पर बलेस्टिक मिसाइल मारी है हाला कि इसरेल के एरो थ्री एर डिफेंस सिस्टम ने इस हमले को नाकाम कर दिया खूती विद्रोयों के निशाने पर इसरेल के परमाडू बेस थे लेकिन खूती विद्रोयों की तीसरी बार इस तरह की हिमाकत उनकी फेल हुई और यह अगर इसरेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसाइल गिरती है तो इसरेल की धरती से मिडल इस्ट में न्यूक्लियर तबाही बढ़ जाएगी ये 2000 किलो मिटर, 200 किलो मिटर तक की मिसाइल हूती के पास होना ये भी एक सवाल है अपने आप में चरचा जब इस्रेल के आडेमी बेस की हो रही है तो यí भी बता देते हैं कि इस्रेल में कहां कहां परमाणू केंडर हैं जो हुती और हमास के टरगेट पर है डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंदान केंडर है जहां पलूटोनियम उतपादन किया जाता है एलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहाँ परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके अलावा फार जेखरिया, नाहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं तो लेबनन से, हिजबुल्ला और यमन से हूती विद्रोही भी उसे लगातार निशाना बना रहे हैं ऐसे में अब अमेरिका ने भी इसरेल को सैन साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी है सिर्फ 24 घंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A Globe Master 3rd की 53 उडान और C-5M Military Transport Aircraft की साथ उडाने देखी गई हैं अमेरिका ने मध्यपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फोर्स के 300 जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की सबसे बड़ी ताकत भी यही अमेरिका का सपोर्ट है जो वहाँ पर हर तरह से उसको मदद कर रहा है मेरे साथ ग्रूप करटेंट विनोद आगस्टीन है मैं उनके पास जाओ उसे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद कैसे चल रहा है यह आप देखिए गाजा के भीतर जमीन पर इसरेल के युद की तस्वीर अब आपके सामने आ रही है जमीन पर इजरेल की सेना अब वहाँ अपना ओपरेशन चला रही है लगातार वो वहाँ पर टैंकों के जरिए बुल्डोजर के जरिए पैदल सैनिक गाजा के अंदर घुस चुके हैं और नेतन्याहू तो खुद कह चुके हैं कि ये थर्ड स्टेज है इसका मतलब थर्ड स्टेज के बाद अब यहाँ पर जमीन के पर और ये ऑपरेशन बढ़ जाएंगे और इजरेल की सेना जो अबी तक एर स्ट्राइक कर रही थी जो अबी तक रॉकेट मार रही थी या टैंकों से गोले मार रही थी वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लड़ाई अब हमास से और ज्यादा करेंगे और लेडी हुई है इसी बीच इस्रेली हाइवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते हैं ये देखिए हमास ने कैसे और ये तस्वीर आपने आप में बहुत विद्वनसक है की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट मियाना ये देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उनके पास है एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल उनके पास है वहाँ पर इस तरह की मिसाइले उनके पास है आइरन डॉम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे आटमी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हूती तो आएए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहां कहां हमास और हूती के निशाने पर कौन कौन से परमाणू ठेकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हत्यार का इस्तिमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तिमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल असफ गाइड़ टॉर्पीडो इसमें वार हेड ले जाने की शमता है हमास का अल असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले छोटा जरूर है लेकिन इसरेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर है लेकिन जब इस तरह के हत्यारों की इसरेल के पास कार्ड की बात होती है तो इजरेल ने पहली बार Arrow 3 Defense System का इस्तिमाल कर बताया दुनिया को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है इसकी खास्यत यह है कि यह पहले Long Range की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके Warhead को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोल कर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो Group Carton, Vinod Augustine आप तो इनी सब चीजों के माईर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिगेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बढ़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार है दो-दो-हजार किलो मिटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बढ़ी है सर बिलकुल निसंदे गौरव और इन्फाक्ट मैं इसमें किताब भी लिखना हूँ अम द्रोन बनाते हैं आप जानते ही है जो आगे वाने आने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पलट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टू इंटरसेप्ट है और स्ट्रेटिजिक टार्गेटिंग करता है और स्टर्जिकल स्ट्राइक करता है और इतना अभी मैं दर्शकों को यह बताना जागा था आप देखिए मेरे हाथ में यह ड्रोन है देखिए इसका साइस और यह कम से कम ने तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कार्गर ड्रोन बन जाता है अब देख रहे कि रराइव ड्रोन देखाए और यह उसल 59 सावान और यह बनाा है देखिएमगा यह बना हुआ है प्लासल कि इसमें G आंप नहीं है कि सीब्धू कि कोई मेंतल ने कि सीबी रेडार निया कि सीबी चीज में पकर्ड़ नहीं आएगा है तो और सोचेगा, यह इससे भी छोटा, फाइटर जहाज लाउंच कर सकता है, 14 टॉमकैट, या F-15 स्ट्राइक इगल ने, या F-18 ने, ऐसे हजारों ड्रोन लाउंच किये हैं, और यह बिल्कुल एक लोकस्ट की तरह, एक भौर की तरह आपके उपर आपके अठाक करेंगे, य और हमास के पास underwater drone की जो आपने जिक्र की, मैं दस दिन पहले बारे में बात कर रहा था, underwater drone ही नहीं, उनके पास यह भी information है कि midget submarine भी है, जो हमास के जो naval terrorist हैं, जो underwater terrorist हैं, वो मारको, मारकोस के साथ, या F-1 Commandos के साथ, या F-1 Marine, उस Marine के साथ, आप compare कर सकते हैं, इस طरह की training उन प्रवाइड किया हुआ है। लेकिन गौरव एक बहुत ही महत्पून सवाल आपने शुरू में उठाया था। वो था सारे जो मुस्लिम वर्ल्ड और इसलाम के जो लोग हैं अगर ये एकठा आ गए तो क्या होगा। ये बहुत ही महत्पून सवाल क्यूं है। क्यूंकि अभी फ्रॉषी शुया और सुन्नी करभला के बाद एक दुसरे के खिलास है। तो हम जानते ही हैं चुपने को मानने बतूल आते हैं। लेकिन उनके बीच में भी अब एक ता नजर आने शुरू हो गया है। और ये जो लफज हम अब सुनते हैं तेरा मेरा रिष्टा क्या, ला इस्रैल के लिए इसराल नूक्लियए फिसिलिटी। इकलीए वैस्ट starters वर्लडT के लिए और सारी दुमिया के लिए बहुत Проक्षा कैई के लिए बहुत बड़ा खुटर है तो ज़रह हम अपने देशकों को दिखा देते हैं कि वह नूक्लियर फिसिलटीज हैं कहां कहां इसरेल में किस किस जगा पर लुटोनियम का उत्पादन किया जाता है अलावबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है जहां परमानु वॉरहेड और सुरंगे हैं इसके लाबा फार जेखरिया, नहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं। इसरेल में इसलिए हम बोलने कि क्या परमाणू घमासान मत जाएगा, नौर्थ गाजा में जबालिया रेफ्यूजी कैम्प पर हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं। लेकिन इनी शर्णारतियों के बीच कुछ लड़ाकों के साथ हमास कमांडर इबराहीम बियारी चिपा था। इस्रेली फोर्स ने पहले उसे सरेंडर का कई बार मौखा दिया। इबराहीम बियारी 7 अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था लेकिन सरेंडर नहीं करने पर इस्रेली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टारगेटेड अटैक किया। इबराहीम बियारी तो मारा गया लेकिन उसमें और भी लोग मारे गये। इस अटैक के बाद जो हालात हैं उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी तो हालात और विद्वण सक होंगे। एर्दौान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी। हलाकि साओधी अरब ने कहा है कि युद रुके तो इसरेल से रिष्टे सामाने करेंगे। तो मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है। आईए इससे पहले कि हम अपने महमानों से इस पर बात करें आपको कुछ तस्वीरे दिखा देते हैं। जबालिया कैम्प में तीन मिनट में पचास लोगों की मौत हो गई जिसको लेकर पूरी दुनिया में अब इसरेल के खिलाफ घुसा दिख रहा है। ये उसी जबालिया कैम्प की तस्वीरे हैं जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहाँ पर उसी मल्मे में उसी आग के बीच लोगों को ढूंटे हुए। तो ये जबालिया कैम्प हमने आपको कल मैप दिखाया था उपर नौट गाजा की तरफ है और वहाँ पर ये हमला हुआ है। गाजा में इसरेल के जमीरी हमले के बाद इसरेली सेना ने पहली बार अपने 11 सैनिको की मौत की बात मानी है। आईडियाफ ने मंगलबार को अपने दो जवान सार्जेंट ड्रॉय वुल्फ और सार्जेंट लेवी लिफशिड्स की मौत की बात मानी थी। और आज 9 अन्य सैनिको की मौत पर उन्होंने मौर लगाई है। इसके अलावा आप देख सकते हैं सार्जेंट आदी दानन, सार्जेंट आदी लियोन, सार्जेंट ईरेज मिश्लोव्सकी, कार्पॉरल लियोर सिबनोविड्स, ये तमाम जो सैनिक, कार्पॉरल इदो ओवादिया और सार्जेंट द्रोई दावी, ये सैनिक, 11 सैनिक इसरेल ने खोए हैं, हलाकि वार है और जाहिर सी बात है, वार में कहा था इसरेल ने, कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं, लेकिन हमास को छोड़ेंगे नहीं, लेकिन फिर से अपने कोर मुद्दे पर आएं, प्रोफेसर मताब सिंग, साओधी अरब जब ये कह दे, कि हम ये वार खतम हो, तो इसरेल से सामान रिष्टे कर लेंगे, तब तो ये बताता है कि मुस्लिम वर्ल्ड में एक राय नहीं है इसरेल के खिलाप, अधरवाइस अभी तक वो एक हो जाते हैं, देखें, मुस्लिम वर्ल्ड कभी भी इसराइल के क्वेस्टन पे या पैलिस अरेविया ये सुनिष्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध हमें, तो वो फिर से अपने USA का जो नजदीक आने का एक एजेंडा था उसका, वो आगे बढ़ा सके, और सिर्फ साओधी अरेवी नहीं, जितने भी आसपास के देश हैं, जॉर्डन ले लें, इजिप्ट ले लें, देखिए इनका एजेंडा क्या था इसराइलियों का, कि किसी भी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप्ट में धकेल दिया जाए, तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी, once and for all, ये settle हो जाएगा, लेकिन इजिप्ट इसक उसका अड़ा है, और इसी तरह जितने भी जाएगी, लेकिन आपने एक बड़ी बात कहीं कि जनता और लोग, उनके जो नेता है, उनमें एक राए नहीं है, लेकिन कुछ ऐसे देश हैं, जहां पर सरकारें चाहें, एंटी इसरेल ना हो, लेकिन एंटी समेटिजम घटनाए वहाँ पर बहुत बढ़ गई हैं, और मैं चाहता हूँ कि मैं आप अपने वीवर्स को यह दिखा हूँ, उसके लिए मुझे आप पर स्टूडियो जाना पड़ेगा, जहां से हम वो ग्राफिक्स आपको दिखाएंगे, क्योंकि देखिए, अब पैलेस्टीन के समर्तन में आपने बहुत रहलिया देखी, आपने नियॉऔक में देखी, आपने लंडन में देखी, आपने पैरिस में देखी, लेकिन अब यहुदी धर्म मानने वालों के खिलाफ वहाँ हिंसक घटनाय बढ़ रही हैं, उनके खिलाफ हेट क्राइम दिख रहे हैं, आप देखिए, ग प्रांस की राजदानी पैरिस में तो रातो रात यहूदियों के घरों पर डैविट स्टेंसिल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहूदी आस्था, धर्न, परंपरा और राजिका प्रतीक है यानि वो मार्किंग कर रहे हैं यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहूदी है, अब वो मार्किंग किस लिए करने हैं, आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं, जो लंडन में हो रही है, जो नियॉक में हो रही है, जो लॉस एंजलेस में हो रही है, यह मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है, लेकिन जिस हेट क्रा इस घटना में 15353% का इजाफा हुआ है कैसे आपको बताता हूँ 2022 में 15 घटनाएं सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए अब यही हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच यानि करिब साले 1300% का इजाफा हलाकि मुसल्मानों को भी निशाना बनाये गया है उनके खिलाफ भी घटनाएं हुई है इसी दर्मियान 1-18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी वो अब बढ़कर 101 हो गई है यानि ये 140 फिजदी जादा है लेकिन कंपैरिजन कोई नहीं है यहूदी धर मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है ये दिख रहा है इन आक्लों में गाजा की जंग हर दिन भीशन होती जा रही है इस युद्ध के बीच दो बहुत बड़े सवाल पैदा होते दिख रहे हैं पहला क्या गाजा के लिए दुनिया भर के मुसल्मान एक होंगे और दूसरा क्या इसरेल में मचेगा परमाडू घमासान ये दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये दो बहुत बड़ी खबरे हैं लेकिन गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की होल मची हुई है पहले इसकी बात करते हैं इन देशों में एक बड़ा नाम है तुर्किये का जिसके राश्ट्रपती रेसेप तैयप अर्दोगन ने इसरेल के खिलाफ बहुत बड़ी बात कह दी है तुर्किये के राश्ट्रपती ने मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ मिलकर जंग लडने को कहा है उन्होंने अपील की है इतना ही नहीं अर्दवान ने तो यहां तक कह दिया कि इस रेल के खिलाब सन्युक्त सेना बनाने के लिए तुर्किये अपना योग्दान भी देने को तैयार है जाहिर है अर्दवान की इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम करना है तूर्किये के राश्ट्रपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्ब से जल्ब रोकने की अपील भी की है उन्होंने बेहद सक्त लहजे में कहा कि ऐसा लगता है कि इसरेल ने अपना आपा खो दिया है एर्दोवन ने इसरेल को युद्ध अपरादी बताते हुए उस से इनसाफ के कटगरे में खड़ा करने की बात भी की है उन्होंने गाजा में इसरेल के युद्ध अपरादो में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरो भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाम तो आईए आपको बताते हैं कि इस समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आतातुर के रिकॉर्ड को तोड़ चुके हैं एरदोवान दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एरदोवान की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नैटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्किया नहीं इरान भी गाजा की जंग में इस्रेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को लामबंद करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्किये और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फॉरण गाजा पर बंबार इस बीच नेता ने मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान के अपील कर रहे है क्या ये वाकई हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वार के अनाउंसमेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से क्या रूप हो जाएगा ये बहुत डराम ना हो सकता है इसी बीच एक बड़ी ख़बर इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला खामने की धंकी घाजा पर इसलामिक देशों को फैसला करना होगा इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे यहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहुदी देश से आर्थिक सयोग बंद करें इसलामिक देश ये इलान ने कहा है इसे बीच इजरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का आखड़ा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इजरेल के हमले में गाजा में मौत का आखड़ा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़ कर 8,796 हो गई है गाजा में और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अकसर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वोह वहां उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हुथी मिसाइल का विनाशक यहां पर आपको दिखाते हैं हुथी जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटैक करने की कोश़िश कर रहा इसरेल पर वीडियो उसका जारी किया गया है और देखे इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पहिंद है मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट ने है जनरल संजय कुल करनी है अस डेफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मिरे साथ ग्रूप कैटन विनोद आगस्टीन है और विनोद आगस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और मिरे साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनल कुलकरनी इससे इसरेल की सेना वहां घुसी है अब फाइनल जो लडाई है इन सुरंगों में लडी जानी है आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा और मैं इस मॉडल के जरीए भी आपको बढ़ाने की कोशिश करूँगा यह जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है यह उस इलाके को दर्शारा है जो गाजा पट्टी है और यह जो हरी आप देख रहे हैं यह गाजा पट्टी जो तक्रीबन आप लगा सकते हैं कि 40 किलोमेटर लंबी है और 10 से 12 किलोमेटर चौड़ी है और 355 किलोमेटर का इसका तक्तूबर को तो हमास को यह लगा कि इसरेल जो है तुरंट हमला करेगा और वो इनको जो जाल बिछा रखा है इनोंने सुरूंगों का उसमें वो फस जाएगा और उस फसने के बाद इसरेल जो हार माननी पड़ेगी इसरेल को लेकिन शायद उसको इस बात के एहसास थे आप देखते हैं कि पूरे की पूरी जो सुरंगे बिछा रखी है उस सुरंगे की जो लड़ाई है वो वाकि बहुत बहुत खतरनाक है और इसलिए जो मलबा बन रहा है दबा करके जो फाइरिंग हो रही है गाजा पट्टी के उपर उसका मकसद ही है कि सुरंगों का एंट् पॉइंट है उसको बंद किया जाए गास का इस्तेमाल किया जाए किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे बहुत बड़ी आप ने कहा कि क्यों नहीं गाजा पट्टी के लोग इंदर चले जाते हैं जिस जो सुरंगे हैं उनका जो लोजिस्टिक सस्टेनेंस है वो उनके पचास एक हजार लोगों के लिए है चाहे वो दो मेने के लिए बनाया हूँ अगर लबी लड़ाई खिचती है तो फिर आप देखेंगे कि उधर भी पानी की कमी हो जाएगी खाने की कमी हो जाएगी बिजली की कमी हो जाएगी जेनरेटर में तेल नहीं होगा तब वो सरें यह गाजा पट्टी का एक हमने यहाँ पर डीटेज़ मैप अपने दर्शकों के सामने रखा है और एक एक चीज हम बता रहे हैं कि यहाँ से पर बहुत सुना होगा आपने यह सब यहाँ से यहाँ पर अब IDF के निशाने पर है और बहुत आसानी से वो इसको कैसे पिन पॉइंट टार्गेटेड अटाइक कर रहे हैं यह सब हम अभी अब बताएंगे ग्रूप काप्टेन विनोद आगस्टिन एक चीज मुझे बताइए क्योंकि अब हम कह रहे हैं कि हूती भी आ रहा है हम कह रहे हैं यहां पर अब दूसरे तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ चाप्टेन आगस्टिन मुझे बताया जा रहा है क्रूप काप्टेन विनोद आगस्टिन डिस्कनेक्ट होका है मैं उनके पास जाओंगा लेकिन हमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रति सहानुभूती है और यह अक्रॉस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्की है यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए है तो वो इसलिए भी गए है कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हला कि इरान और तुर्की में बिलकुल नहीं पड़ती है उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ है कि एक मत्यक के है पूरे इसलामिक वर्ल्ड में कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए और उसको एक वजन दिया जाए उसमें वो हमास को ही नहीं बलकि इसराइल के खिलाव भी है और पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है ऐसा नहीं है लेकिन वो कितना सहयो करें हो कि इस समय सिर्व इरान उनके साथ खड़ा है तुर्किये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे है जो आपने तीनों एच बताए हमास, हूती और हेजबॉला ये तीनों इरान समर्थी थे हैं और तीनों इरान के समर्थन में यहाँ पर जो भी अटैक हो वो करते हैं ये येमन नहीं है तो आप समझ सकते हैं पूरा इस्लामिक वर्ल्ट इस समय साथ हैं लेकिन जब बात होग धूना जाए उसका उन्होंने कभी एमफेसाइज नहीं किया और इसको इसराइल की पॉलिटिक्स ने भी सपोर्ट किया है अगर आप मुझे एक मिनट का समय दें तो दो हजार उननीस में ने अपने सेंटर राइट लिकुट पार्टी में एक स्पीच में कहा था कि दोस हू प्टी में फॉलिट भी सेंटर जाएट उनने सप्राइज उन्होंने verified है नहीं दोहजार उननीस में आंट्पन करिएगा इस को बनापन कऊंहींंट करने की वात नितनयाउं न है कि अद्च आप ये कह रहे हैं बिल्कुल हमास को support नहीं, ignore करने के लिए कि उनको funds आने दीजिए, उनको support मिलने दीजिए, यह हमारी part of strategy है, यानि उनकी intelligence failure जो दिखा रहे हैं, वो शायद intelligence failure नहीं है, उनको पता था कि यह attack होने वाला है, इतने बड़े सुरंग बने हैं, एक response होने वाला है, उसको ignore किया से. इसरेल की सरकार पर सवाल उठा दिये, सर, वहाँ पर 1400 लोगों की मौत हो गई है, एर्दवान जो कह रहे हैं, वो तो बात की बात होगी, यान नेतनियाओं का फिर यहाँ पर इंसाफ करना लोग शुरू कर देंगे, मैं आऊंगा इस पर, जनरल कुल करनी इस पर बात इसरेल पर हूती का मिसाइल अटैक देखिए, यह तस्वीर आपके सामने, हूती ने कैसे इसरेल पर मिसाइल अटैक करने की कोशिश की है, यह मिसाइल हमले की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, कि किस तरह से यह मिसाइले यहाँ से निकल रही हैं, अब हूती के पास क्या व कि दंकी दे रहा है खुती यह कह रहा है कि हमारे पास अपनी पूरी ड्रोन ब्रिगेडleader और वह ड्रोन ब्रिगेड का और उने एक animation वीडियो भी जारी वुधि जारी जो किया वो वीडियो भी में आपको दिखाऊूँगा लेकिन अब तक गाजा पर 11000 हमले हो चुके 11,000 हमले हो चुके हैं अब तक और अगर आप 25 दिन, तो किया 26 वा दिन है 25 दिन का एवरेज निकालें तो ये करीब 440 हमले रोज का हिसाफ बैठता है एक 41 बाई 10 की पटी पर 440 हमले रोज और उसके बावजूद भी 11,000 हमलों के बावजूद भी हमास जो है वो टिका हुआ है नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है एक तरफ हूती हमास और हिजबुल्ला है दूसी तरफ भी आईडियाफ है और ये इरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ ख़़े दिख रहे हैं लग रहा है ये एसकेलेट हो रहा है और मकसर यही होगा इसरेल का और यूएस का कि ये गाजा पट्टी तक ही सीमित रहे अगर ये एसकेलेट हो गया तो पूरा वेस्ट इशा में और पूरे विश्वबर में क्राइसिस के ही मुझे लगता है नजर आते हैं और उसका असर भारत पर भी बहुत जबरदस्त होगा क्योंकि तेल के जो कीमते हैं इतनी उचाई पे पहुँचेंगी ये तो आपने जो बात कही सर इतनी समझ में आती तो शायद लोग वारी नहीं करते लेकिन देखिए इसे बीच गाजा पर इसरेली बॉम देखिए ये कैसे गाजा पर दिन हो या रात हो या शाम हो कैसे इजरेल लगातार बंबारी कर रहा है ये उसकी तस्वीरें आस्मान से बरस्ती ये मौत ये गाजा के लोगों को बिलकुल सोने नहीं देती होगी क्योंकि जिस तरह से यहाँ पर बंबारी हो रही है हजारों लोगों की मौत हुई है और हजारों लोगों की जितना से वाँ मौत हुई है सब इस वक्त कहीं न कहीं उस खौफ के साई में जरूर होंगे लेकिन इस वीच हमास है जो कह रहा है कि हम लोहा लेंगे और हम नहीं छोड़ेंगे तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इस्रेली सेना ने हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन दक्षणी गाजा के कुछ हिसों में ये रिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उतरी गाजा के उन इलाकों को में दिखाता हूँ यहाँ पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरीए ये 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उतरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सिट जोहूर अद्दीक और अल-बुगरका में, सर ये देखिए, यहाँ ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, यह सारे लाके हम बता रहे हैं, सर आप वो, इसको, यह जो आ रहे हैं, यह यह जो आरहे हैं, यहाँ 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है, और यह जो है, यह कोई इस पर आपको स्ट्राटीजी दिखती है, कोई स्ट्राटीजी दिखती है यहाँ पर जिसमें आपको लगता हूँ कि इधर ही इतने अटेक क्यों हो रहे हैं, देखिए गाई यह जो नौदन गाजा है, जिसमें दो डिस्ट्रिक्ट हैं, जैसे का आपने उत्री गाजा और में सिटी, यह जो इलाका है तक्रीमण आप लगा लेजी बीस किलो मेटर और दस किलो मेटर, जैने कि दो सो स्क्वेर किलो मेटर का यह इलाका है, इस पर तक्रीमण बारा लाख लोग रहते हैं, और यही एक इलाका है जो काफ्य डेवलप्त है, और जो दक्षिन भाग है, जिसके पें तक्रीबास 11 किलोमेटर जो है वो इजिपत के साथ लगता है, जिसको राफा बॉर्डर बोलते हैं, इजिप्त ने भी उसको रुख के रखा हुआ है, इजिपत किसी भी महां से जो हमास के और फिलस्तिनी हैं उनको आने नहीं दे रहा है, तो ये जो इलाके हैं, human shield بنا رکھا ہے जिसे कि जितने भी Palestinian's है वो human shield है अब देखिए ज़र दक्षिन कभी हा गया आब यहां पर उत्तर की बात कर रहे थे अब दक्षिनी गाजा में बर्बादी का मनजर आप देखिए यहां पर नुसेरत, बुराइज, मगाजी अलमसदर, दीदलबला, अलकरारा, बानी सुहेला, अबासान, अलकबीरा, खुजा खान, योनिस, अलफुखारी, अम कमेल, अम अलकिलाब, शौकत असूफी और ताल असुल्तान ये तमाम इलाके जो लाल रंग वाले जितने हिस्से यहां पर बिलिंक करते वे आपको दिख रहे हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर, तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि नौर्थ गाजा से इसरेल ने कहा कि पलायन करना है, इसलिए साउथ गाजा की लेकिन अब तो हमने साउथ गाजा पर भी हो रहे हैं, अब शुरू होगा साउथ गाजा पर, क्योंकि इसरेल ने कहाता है, हुमेनिटेरिन असिस्टन्स के लिए, उन्होंने कहाता कि सारे कि सारे नौधन गाजा से संदन गाजा में जाईएगा, वो लोग गए नहीं, पला जाई नहीं कर पारे, और वहाँ पे लोगों के उपर अब मुझे लगता है, इसरेल भी अब हमला करना शुरू है, अब बहुत जादा बुरा वक्त आने वाला है, गाजा के लोगों के लिए, क्योंकि साउथ हो या नौर्थ हर तरफ हमले शुरू हो रहे हैं, आपके पास जाउन उक्से पहले मैं याँ पर कुछ और बड़ी खबरे दिखाना चाहता हूँ, देखे हमास को खत्म करने के लिए इसरेल को तीन मुर्चों पर चुनौती मिल रही है, और गाजा में हमास और लिबनन में हिजबला के लावा यमन के हूती विद्रोयों ने भी इसरेल के हिमाकत उनकी फेल हुई, और यह इशारा कर रही है कि गलती से भी अगर इसरेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसाइल गिरती है, तो इसरेल की धरती से मिडल इस्ट में न्यूकलियर तबाही बढ़ जाएगी, यह 2000 किलो मिटर, 200 किलो मिटर तक की मिसाइल हूती के पास होना, यह भी एक सवाल है अपने आप में, चर्चा जब इसरेल के अटमी बेस की हो रही है, तो यह भी बता देते हैं कि इसरेल में कहां कहां परमाणू केंद्र हैं, जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं, डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंद्र है, जहाँ प् परमाणू सेंटर हैं, जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं, हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था, और अब हूती ने भी बलस्टिक मिसाइल मारकर चिंता बढ़ा दी है, इसरेल इस वक तीन मोर्चों पर जंग सिर्फ 24 घंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A Globe Master 3rd की 53 उडान और C-5M Military Transport Aircraft की साथ उडाने देखी गई हैं, अमेरिका ने मध्यपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फोर्स के 300 जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है, तो ये अमेरिका पास जाओं उसे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ, गाजा के भीतर इस्रेल का जमीन पर युद्ध कैसे चल रहा है, ये आप देखिए, गाजा के भीतर जमीन पर इस्रेल के युद्ध की तस्वीर अब आपके सामने आ रही है, जमीन पर इस्रेल की सेना अब वहा अब जमीन के पर और ये OPERATION बढ़ जाएंगे और इसरेल की सेनाज जो अभी तक एर स्ट्राइक कर रही थी अभी तक रोकेट मार रही थी या टैंकों से गोले मार रही थी वो अभ यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लड़ाई अब हमास से और ज़्यादा करेंगे, और लेडी हुई है इसी बीच, इस्रेली हाइवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते है यह देखिए हमास ने कैसे, और यह तस्वीर आपने आप में बहुत विद्वनसक है यह तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लड़ाई की इंटेंसिटी आपको बताती है यह तस्वीर बताती है कि हमास ने कैसे वहाँ पर पिन पॉइंट अटैक किये है यह मिसाइल हाइवे के दाइबाई भी गिर सकती थी लेकिन बिल्कुल एक हाईवेप पर इस तरह की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट में आना ये देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उनके पास है एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल उनके पास है वहाँ पर इस तरह की मिसाइले उनके पास है आइरन डॉम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे एटर्वी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हुटी तो आएे जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूँ कि कहां कहां हमास और हुटी के यहां हमास और हुती के निशाने पर कौन कौन से परमालू ठेकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हतियार का इस्तमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीड़ो का इस्तेमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से एस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल-आसफ गाइड़ टॉर्पीड़ो इसमें वारईट ले जाने की शमता है हमास का अल असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मकाबले छोटा जरूर है लेकिन इस्रेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर है लेकिन जब इस तरह के हत्यारों की इसरेल के पास काड़ की बात होती है तो इजरेल ने पहली बार Arrow 3 Defense System का इस्तमाल कर बताया दुन्या को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है इसकी खास्यत यह है कि यह पहले Long Range की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके Warhead को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोल कर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो Group Carton Winode Augustine आप तो इनी सब चीजों के माईर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिगेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बढ़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार है दो-दो-हजार किलो मिटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बढ़ी है सर बिल्कुल निसंदे गौरव और इन्टाक्ट मैं किताब भी लिखना हूँ अम ड्रोन बनाते हैं आप जानते ही है जो आगे वाने आने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पलट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टू इंटरसेप्ट है और स्ट्रेटिजिक टार्गेटिंग करता है और स्टर्जिकल स्ट्राइक करता है और इतना अभी मैं दर्शकों को यह बताना जागा था आप देखिए मेरे हाथ में यह ड्रोन है देखिए इसका साइस और यह कम से कम में तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कारगर ड्रोन बन जाता है अब देख रहे हैं मेरे हाथ में जो 220 ग्राम का ड्रोन कम से कम नहीं तो दो या त्री ग्रिनेड ले जाने का पाबिल है और यसी ड्रोन का एक्शन हमने रशन यूक्रेन वार में देखा दा यह आते हैं स्वाम में और यह बना हुआ है देखिएगा यह बना हुआ प्लास्टि यह किसी भी रेडार में या किसी भी चीज में पकड़ में नहीं आएगा तो और सोचेगा यह इससे भी छोटा फाइटर जहाज लाउंच कर सकता है रहे 14 टॉमकैट यह 15 स्वाइक इगल ने ऐसे हजारों ड्रोन लाउंच किये हैं और यह बिल्कुल एक लोकस्ट की तरह ए यह चमता शुआ खे पास है और हमास के पास अंडर वार्टर ड्रोन की थी ज़िय। दिसक्र की में दस दिन पहले इसके बारें बात कर रहा था अंडर वार्टर ड्रोन ही नहीं उनके पास यह भी इशनहें कि मिजट सब्मरीन ओक जो हमास के जो नेवल टर्रेभिस हैं साथ या फिरीन कमांडोस के साथ या फिर मरीन के साथ आप कंपेर कर सकते हैं इस तरह की ट्रेनिंग उनको इरान ने प्रवाइड किया हुआ है लेकिन गौर्व एक बहुत ही महत्पुन सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था सारे जो मुस्लिम वर्ल्ड और इसलाम के यह, अगर यह होगा है वह बहुत ही महत्पुन सवाल क्यों है क्यूँकि अभी शिया वर सुनी करबला के बाद ऐड सिरु एक्ष्यठीग ऑदे के खिलास हैं जानते ही हैं सुनी कई मिल जाते एक दुसरे को मानने बितल आए लेकिन उनके बीच में भी नहां धुन और आना जो अगर हुआ तो यह सब लोग अपना पैसा जोकेंगे टेकनालोजी जोकेंगे यह इसराइल के लिए इसराइल नूक्लियर फैसिलिटी के लिए वेस्टरन ब्रॉर्ड के लिए और सारी दुनिया के लिए बहुत बड़ा खत्रा है तो जरह हम अपने दर्शकों को दिखा द परमालू केंदर हैं या आपके सामने जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं। परमालू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाइल मार कर चिंता और बढ़ा दी है। देखे जबालिया रेफ्यूजी कैम्प यहां पर इसरेल की बंबारी हुई जिसमें 50 लोग मारे गए। लेकिन जब इस एक्शन पर सवाल उठे तो इसरेल ने दावा किया कि जबालिया रेफ्यूजी कैम्प में फिलिस्तीनी शर्णार्थियों ने पनाहर ले रखी है। लेकिन इनी शर्णार्थियों के बीच कुछ लड़ाकों के साथ हमास कमांडर इबराहीम बियारी चिपा था। इस्रेली फोर्स ने पहले उसे सरेंडर का कई बार मौखा दिया इबराहिम बियारी 7 अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था लेकिन सरेंडर नहीं करने पर इस्रेली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टारगेटेड अटैक किया इबराहिम बियारी तो मारा गया लेकिन उसमें और भी लोग मारे गए इस अटैक के बाद जो हालात हैं उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी तो हालात और विद्वण सक होंगे एर्दुआन जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी हलाकि साओधी अरब ने कहा है कि युद रुके तो इसरेल से रिष्टे सामाने करेंगे तो मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है आईए इससे पहले कि आपने मेमानों से इस पर बात करें आपको कुछ तस्वीरे दिखा देते हैं जबालिया कैम्प में तीन मिनट में पचास लोगों की मौत हो गई जिसको लेकर पूरी दुनिया में अब इसरेल के खिलाफ घुसा दिख रहा है ये उसी जबालिया कैम्प की तस्वीरे हैं जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहाँ पर उसी मल्मे में उसी आग के बीच लोगों को ढूंटे हुए तो ये जबालिया कैम्प हमने आपको कल मैप दिखाया था उपर नौट गाजा की तरफ है और वहाँ पर ये हमला हुआ है गाजा में इसरेल के जमीनी हमले के बाद इसरेली सेना ने पहली बार अपने 11 सैनिको की मौत की बात मानी है आईडियाफ ने मंगलबार को अपने दो जवान सार्जेंट ड्रॉय वुल्फ और सार्जेंट लेवी लिफशिड्स की मौत की बात मानी थी और आज नौ अन्य सैनिको की मौत पर उन्होंने मौर लगाई है यह सैनिक हैं कार्पूरल आसिफ लौगर यहाँ पर लेटिन एरियल रीच इसके लावा सार्जेंट हिलेल सोलोमन इसके अलावा आप देख सकते हैं सार्जेंट आदी दानन, सार्जेंट आदी लियोन, सार्जेंट इरेज मिशलोवस्की, कारपुरल लियोर सिबनोविड्स, ये तमाम जो सैनिक कारपुरल इदो ओवादिया और सार्जेंट द्रोई दावी, ये सैनिक, 11 सैनिक इसरेल ने खोए हैं. हलाकि war है और जाहिर सी बात है war में कहा था इस्रेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं लेकिन हमास को छोड़ेंगे नहीं लेकिन फिर से अपने कोर मुद्धे पर आएं प्रोफेसर मताब सिंग साओधी अरब जब ये कह दे कि हम ये war खतम हो तो इस्रेल से सामान रिष्टे कर लेंगे तब तो ये बताता है कि मुस्लिम वर्ल में एक राइ नहीं है इस्रेल के खिलाब अदरवाइज अभी तक दो एक हो जाते देखे, Muslim World कभी भी इसराइल के question पे या Palestine के question पे एक नहीं रहे हैं उनके elites में और उनकी जनता में हमेशा एक विभेद रहा है और Saudi Arabia इसका सबसे बड़ा example है आपको इस बात से अंदाजा रहेगा कि Saudi Arabia अभी तक हमास के favor में खुल कर कभी नहीं बोला है और इस war में भी Saudi Arabia ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध थमें तो वो फिर से अपने USA का जो नजदीक आने का एक agenda था उसका वो आगे बढ़ा सके और सिर्फ Saudi Arabia ही नहीं जितने भी आसपास के देश है जॉर्डन ले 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 इजिप्ट ले ले तेकि इनका agenda क्या था इसराइलियों का कि किसी भी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप्ट में धकेल दिया जाए तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी, once and for all ये settle हो जाएगा लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ, यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाते थे लेकिन साओधे अरेबिया का सबसे बड़ा objection है कि हमास Muslim Brotherhood का पार्ट है जो Muslim Brotherhood एक तरह से Islamic Democracy पूरे वेस्टेशिया में चाता है और वो इजिप्ट उसका अड़ा है और इसी तरह जितने भी तरह लेकिन आपने एक बड़ी बात कही कि जनता और उनके जो नेता उनमें एक राए नहीं है लेकिन कुछ ऐसे देश हैं जहां पर सरकारें चाहें एंटी इस्रेल ना हो लेकिन एंटी समेटिजम घटनाए वहाँ पर बहुत बढ़ गई है और मैं चाहता हूँ कि मैं आप अपने वीवर्स को यह दिखा हूँ उनके खिलाफ समाज में उनको वहाँ पर जलील करने की घटनाए बढ़ रही है उनके खिलाफ हेट क्राइम दिख रहे हैं आप देखिए गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहूदी विरोधी घटनाए अचानक बढ़ गई अमरिका के लॉस एंजलेस, ब्रिटन के लंडन, चीन में सोशल मीडिया पर इसके अलावा जर्मनी और दक्षिन अफ्रीका में भी यहूदीयों को नफरत का सामना करना पड़ रहा है फ्रांस की राजदानी पैरिस में तो रातो रात यहूदीयों के घड़ों पर डेविड स्टेंसल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहूदी, आस्था, धर्म, परंपरा और राजिका प्रतीक है यानि वो मार्किंग कर रहे हैं, यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहूदी रहता है कोई यानि वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये यहूदी है अब वो मार्किंग किसले कर रहे हैं आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं जो लंडन में हो रही है जो नियॉयॉक में हो रही है जो लोस एंजलेस में हो रही है ये ये मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है लेकिन जिस हेट क्राइम के मैं बात कर रहा हूं गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच लंडन में यहूदियों और मुसल्मानों के खिलाफ हेट क्राइम अचानक काफी बढ़ गया है आप देखिए यहूदियों के खिलाफ 1 से 18 अक्टूबर इस घ ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1 से 18 अक्टूबर के बीच यानि करीब साले 1300 परसंट का इजाफा हलाकि मुसल्मानों को भी निशाना बनाये गया है उनके खिलाफ भी घटनाएं हुई ह इसी दर्मियान 1 से 18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी वो अब बढ़कर 101 हो गई है यानि यह 140 फिजदी जादा है लेकिन कमपैरिजन कोई नहीं है यहूदी धर मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख र होते दिख रहे हैं पहला क्या गाजा के लिए दुनिया भर के मुसल्मान एक होंगे और दूसरा क्या इसरेल में मचेगा परमाडू घमासान यह दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे क्योंकि यह दो बहुत बड अरदोगन ने इसरेल के खिलाफ बहुत बड़ी बात कह दी है। लेज़े में कहा कि ऐसा लगता है कि इसरेल ने अपना आपा खो दिया है एर्दोवन ने इसरेल को युद्ध अपरादी बताते हुए उसे इनसाफ के कटगरे में खड़ा करने की बात भी की है उन्होंने गाज़ा में इसरेल के युद्ध अपरादो में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरोब भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाब तो आईए आपको बताते हैं कि रेसब तैयब अर्दोवन है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है जरा बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्क्रपती चुने गए हैं इससे पहले वो अर्दोवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं तुर्किये पर लंबे समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आतातुर्क के रिकॉर्ड को तोल चुके हैं अर्दोवान दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोवान की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्कीय नहीं इरान भी गाजा की जंग में इसरेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को लामबंद करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्कीय और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूर्ती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सर्वोच निता ने मुस्लिम देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान की अपील कर रहे है क्या ये वाकई हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वार क्या अनाउंस्मेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया जिस तरह से हुटी, हेजबुल्ला, हमाज सब एक साथ इस्रेल को निशाना बना रहे हैं क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुस्लिम देश गाजा पर इसलामिक देशों को फैसला करना होगा इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे यहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहुदी देश से आर्थिक सयोक बंद करें इसलामिक देश यह इलान ने कहा है इसे बीच इजरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का आखड़ा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इजरेल के हमले में गाजा में मौत का आखड़ा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संक्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अकसर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरणगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहां उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते खूती मिसाइल का विनाशक यहां पर आपको दिखाते हैं खूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटैक करने की कोशिश कर रहा इसरेल पर एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखे इसमें बाद करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पैंद है मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट नेयर जनरल संजय कुलकरली है अस डेफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मेरे साथ ग्रुप कैपटन विनोद आगस्टीन है और विनोद आगस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और मेरे साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनरल कुलकरली इससे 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 अपने बहुत बढ़ाई आपको बढ़ाने की कोशिश करूँगा ये जो बढ़िया मौडल आपने बनाया है ये उस इलाके को दरशारा है जो गाजा पट्टी है और ये जो हरी आप देख रहे हैं ये गाजा प्ट्टी जो तकरीबन आप लगा सकते हैं की 40 किलो मेटर नंबी है और 10-12 किलो मेटर चोड़ी है जो जाल बिछा रखा है इनोंने सुरंगों का उसमें वो फस जाएगा और उस फस्ते के बाद इसराइल जो हार माननी पड़ेगी इसराइल को लेकिन शायद उसको इस बात के ऐसास प्रेहले जो है थोड़ा बहुत जो तमाचा लगा उस तमाचे के बाद जो दो तिन दिन इस इसराइल ने लिए अपने आपको सवार्दे के लिए उसके बाद जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरी जो सुरंगे बिछा रखी है उस सुरंग की जो लड़ाई है वो वाकिए बहुत बहुत खतरनाक है और इसलिए जो मलबा बन रहा है दबा करके जो फाइरिंग हो रही है गाजा पटी के उपर उसका मकसद ही है कि सुरंगों का जो एंट्री है एक्जिक पॉइंट है उसको बंद किया जाए गैस का इस्तिमाल किया जाए किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे बहुत बड़ी है आपने कहा कि क्यों नहीं गाज जर भी पानी की कमी हो जाएगी खाने की कमी हो जाएगी बिजली की कमी हो जाएगी जेनरेटर में तेल नहीं होगा तब वो सरेंडर करेंगे लेकिन सर मार तो रहा है हमास और मर रहा है आम फलिस्तिनी यह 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 देखे सबस्यादा कैजूल्टी तो उन लोगों की हो र तक शूर। कि हूती भी आ रहा है हम कह रहे हैं यहां पर अब दूसरे तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ मुझे बताया जा रहा है क्पिन विनोद ऑगस्टिन डिस्कनेक्ट होगा है मैं उनके पास जाओंगा लेकिन अमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रति सहानुभूती है और यह अक्रोस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्किये यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए हैं तो वो कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हलांकि एरान और तुर्की में बिल्कुल नहीं पड़ती उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है कि एक मत्यक के हैं पूरे इसलामिक इस समय सिर्फ इरान उनके साथ खड़ा है तुर्किये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे हैं जो आपने तीनों एच बताए हमास, हूती और हेजबुला यह तीनों इरान समर्थी थे हैं और तीनों इरान के समर्थन में यहां पर जो भी अट हैं उन्होंने सिर्फ इनको बर्गलाया है कि किसी ने इनको यह नहीं बताया कि देखो एक सोलूशन जो है एक शांतिपूर्ण हल धूना जाए उसका उन्होंने कभी एमफेसाइज नहीं किया और इसको इसराइल की पॉलिटिक्स ने भी सपोर्ट किया है अगर आप मुझे एक मिनट का समय दें तो दो हजार उन्नीस में नेतनियाहु ने अपने सेंटर राइट लिकूट पार्टी में एक स्पीच में कहा था कि दोज वूट तो थौर्ट दी पॉसिबिलिटी ऑफ पलिस्टीनियन स्टेट शूट सपोर्ट इस ट्रेंग्धिन अफ हमास और यह नि नेतनियाहु ने कही थी आप यह कह रहे हैं बिल्कुल हमास को सपोर्ट ने इग्नोर करने के लिए कि उनको फंड आने दीजिए उनको सपोर्ट मिलने दीजिए यह हमारी पार्ट अफ स्ट्रेटीजी है यानि उनकी इंटेलिजेंस फेलियर जो दिखा रहे हैं वो शायद इस फेलियर नहीं है उनको पता था कि यह अटैक होने वाला है इतने बड़े सुरंग बने हैं एक विस्फोर्ट होने वाला है उसको इग्नोर किया इसरेल की सरकार पर सवाल उठा दिये सर वहां पर 1400 लोगों की मौत हो गई है एर्दवान जो कह रहे हैं वो तो बात की बात होगी या नेतनियाओं का फिर यहां पर इंसाफ करना लोग शुरू कर देंगे मैं आऊंगा इस पर जनर्ल कुल करनी इस पर बात करेंगे लेकिन मैं जलात कुछ तस्विरे दिखाना चाहता हूं इसरेल पर हूती का मिसाइल अटैक देखिए यह तस्विरे आपके सामने यह मिसाइल हमले की तस्विर आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से यह मिसाइले यहां से निकल रही हैं अब हूती के पास क्या वो 2200-2300 किलो मीटर तक जाने वाली मिसाइले हैं क्योंकि यह हूती को अकर यमन से मारना है तो उज्रेल तक करीब इतनी दूरी है सर और इसी ब वो वीडियो भी जारी जो किया वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊँगा लेकिन अब तक गाजा पर 11000 हमले हो चुके हैं 11000 हमले हो चुके हैं अब तक और अगर आप 25 दिन तो कि आच 26 बा दिन है 25 दिन का एवरेज निकालें तो यह करीब 440 हमले रोज का हिसाफ बैठता हुआ है नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है एक तरफ हूती हमास और हिजबुल्ला है दूसरी तरफ भी आईडियाफ है और यह इरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ खड़े दिख रहे हैं लग रहा है कि यह एसकेलेट हो रहा है होना नहीं चाहिए और मकसर यही होगा का और यूएस का कि यह गाजा पट्टी तक ही सीमित रहे अगर यह एसकेलेट हो गया तो पूरा वेस्टेशा में और पूरे विश्व बर में क्राइसिस के ही मुझे लगता है नजर आते हैं और उसका असर भारत पर भी बहुत जबरदस्त होगा क्योंकि तेल के जो कीमते ह इतनी उचाई पर पहुँचेंगी कि यह तो आपने जो बात कही सर इतनी समझ में आती तो शायद लोग वारी नहीं करते लेकिन देखिए इसे बीच गाजा पर इसरेली बॉम देखिए गाजा पर इसरेल के बॉम आपको दिखा रहा हूं मैं यह कैसे गाजा पर दिन हो या रात हो या शाम हो कैसे इजरेल लगातार बंबारी कर रहा है या उसकी तस्वीरे हैं आस्मान से बरस्ती ये मौत ये गाजा के लोगों को बिलकुल सोने नहीं देती होगी क्योंकि जिस तरह से यहाप पर बंबारी हो रही है हजारों लोगों की मौत हुई है और हजारों ल तो देखिए, गाजा के दोनों हिस्सों मे एस्रेली सिना ने हमले जारी कर रखे हैं, आइडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है, लेकिन दक्षणी गाजा के कुछ हिस्सों में एरिस्ट्राइक लगातार जारी है, आपको पहले उतरी गाजे के उन इलाकों को मैं दिखाता हूँ यहां पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरीए यह 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आप से देख सकते हैं उत्तरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सिटी, जुहूर, अद्दीक और अल मुगरका में, सर यह देखिए, यहां ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, यह सारे लाके हम बता रहे हैं, सर आप वो, उसको, यह जो आ रहा है, यह यह जो आ रहा है, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है, और यह जो है, यह कोई स्ट्राटिजी दिखती है, यहा यह जो आने नहीं दे रहा है, तो यह जो आने नहीं दे रहा है, तो यह जो इलाके है, इनको हमास ने यूमन शिल्ड बना रहा है, जिससे कि जितने भी पैलस्तिनिन्स हैं, वो यूमन शिल्ड है, अब देखें जिसर दक्षिन कभी आ गया, अब यहां पर उत्तर की बात कर रहे थे, अब दक्षिनी गाजा में बर्बादी का मनजर आप देखिए, यहां पर नुसरत, बुराइज, मगाजी, अलमसद्दर, दीदल ब दिख रहे हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर, तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि नौर्थ गाजा से इसरेल ने कहा कि पलाइन करना है, इसलिए साउथ गाजा की तरफ जाओ, लेकिन अब तो हमने साउथ गाजा पर भी हो रहे हैं, अब शुरू हो इसलिए के साथ दो ही देश हैं, एक इसरेल और दूसरा है इजिप्ट, और तीसरा है यह अपना मेडिटेरेंसी, तो क्या कर सकता है, तो क्योंकि लोग पलाइन नहीं कर पारें, और वहां पे लोगों के उपर अब मुझे लगता है, इसरेल भी अब हमला करना है, यह तो ल ह измен के ही रएमन के हुती विद्रोयों के थे लियुकरान नहीं करना है, और यह यह अशारा कर रही है कि गलती से भी अगर इसरेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसाई गरती है, तो इसरेल की धरती से मिडल एस्ट में निूक्लियर तबाह इро technical के मिए द dibujmos और 54 यह इन gonna थ और 2000 किलो मीटर, 200 किलो मीटर तक की मिसाइल हूती के पास होना ये भी एक सवाल है अपने आप में चर्चा जब इसरेल के आटमी बेस की हो रही है तो ये भी बता देते हैं कि इसरेल में कहां कहां परमाणू केंद्र हैं जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंद्र है जहां प्लूटोनियम उत्पादन किया जाता है अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहां परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके अलावा फार जेखरिया नाहल सोरेक योदेफट तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलस्टिक मिसाइल मार कर चिंता बढ़ा दी हैं इसरेल इस वक्त तीन मोर्चों पर जंग लड़ रहा है गाजा में उसकी सीधी लड़ाई हमास से है तो लेबनन से हिजबुल्ला और यमन से हूती विद्रोही भी उसे लगातार निशाना बना रहे हैं ऐसे में अब अमेरिका ने भी इसरेल को सेन साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी हैं सिर्फ 24 घंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A ग्लोब मास्टर 3rd की 53 उडान और C-5M मिलिटरी ट्रांसपोर्ट एरक्राप्ट की साथ उडाने देखी गई हैं अमेरिका ने मध्यपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फॉर्स के 300 जवानों को भी तैनात करने का ऐलान किया है तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की सबसे बड़ी ताकत भी यही अमेरिका का सपोर्ट है जो वहाँ पर हर तरह से उसको मदद कर रहा है मेरे साथ ग्रुप्त करटन विनोद आउगस्टीन है मैं उनके पास जाओ उससे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ लगातार वो वहाँ पर टैंकों के जरिए बुल्डोजर के जरिए पैदल सैनिक गाजा के अंदर घुस चुके हैं और नेतन्याहू तो खुद कह चुके हैं कि यह थर्ड स्टेज है इसका मतलब थर्ड स्टेज के बाद अब यहाँ पर जमीन के पर और यह ऑपरेशन बढ़ जाएंगे और इजरेल की सेना जो अबी तक एर स्ट्राइक कर रही थी जो अबी तक रॉकेट मार रही थी या टैंकों से गोले मार रही थी वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने स जिद्वनसक है यह तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लड़ाई की इंटेंसिटी आपको बताती है यह तस्वीर बताती है कि हमास ने कैसे वहाँ पर पिन पॉइंट अटैक किये हैं यह यह मिसाइल हाइवे के दाइवाई भी गिर सकती थी लेकिन बिल्कुल एक हा प्राइले उनके पास है रॉकेट आइरन डॉम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे आटमी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हूती तो आए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूं कि कहां कहां हमास और हूती के यहां हमास और हूती के निशाने पर कौन कौन से परमाणू ठिकाने हैं गाज़ा मजारी संगराम के बीच पहली बार हमास ने एक और हतियार का इस्तेमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल असफ गाइड़ टॉर्पीडो इसमें वार हेट ले जाने की शमता है हमास का अल असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले छोटा जरूर है लेकिन इसरेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर है लेकिन जब इस तरह के हत्यारों की इसरेल के पास कार्ड की बात होती है तो इजरेल ने पहली बार Aero 3 Defense System का इस्तिमाल कर बताया दुन्या को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है इसकी खास्यत यह है कि यह पहले Long Range की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके Warhead को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोलकर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो ग्रूप कार्टेन विनोद आगस्टीन आप तो इनी सब चीजों के माहिर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिकेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बढ़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार है दो-दो-हजार किलो मीटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बढ़ी है सर बिल्कुल निसंदे गौरव और इन इंपक्ट मैं किताब भी लिक रहा हूँ अम द्रोन बनाते हैं आप जानते ही है जो आगे वाने आने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पालट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टू इंटरसेप्ट है और स्ट्रेटिजिक टार्गेटिंग करता है और सर्जिकल स्ट्राइक करता है और इतना अभी मैं दर्शकों को यह बताना चाहरा था आप देखिए मेरे हाथ में यह ड्रोन है इसका साइस और यह कम से कम ने तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कार्गर ड्रोन बन जाता है अब देख रहे हैं मेरे हाथ में जो 220 ग्राम का ड्रोन कम से कम ने तो या त्री ग्रिनेड ले जाने का पाबिल है और यसी ड्रोन का एक्शन हमने रॉशन युक्रेयन वार में देखा था यह आते हैं स्वाम में और यह बना हुआ है देखिएगा यह बना हुआ है इसमें कोई मेटल पार्ट नहीं है तिवाए इस मोटर के कोई मेटल पार्ट नहीं है यह किसी भी रेडार में या किसी भी चीज में पकड़ में आएगा तो और सोचिएगा यह इससे भी छोटा फाइटर जहाज लाउंच कर सकता है रहे 14 टॉमकैट या F-15 स्वाइक इगल ने F-18 ने ऐसे हजारों ड्रोन लांच किये हैं और यह बिल्कुल एक लोकस्ट की तरह एक बहुर की तरह आपके उपर आके अटाक करेंगे यह चमता हमास के पास है और हमास के पास अंडर वाटर ड्रोन की जो आपने दिल सिक्र की मैं दस दिन पहले इसके बारे में बात कर तर्रेलिस्ट वो मारकोस के साथ या फिरीन कमांडोस के साथ या फिर मरीन के साथ आप कंपेर कर सकते हैं इस तरह की ट्रेनिंग उनको इरान ने प्रवाइड किया हुआ है लेकिन गौरव एक बहुत ही महत्पून सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था सारे जो मुस पारे ने लिए बारे अच्वाज़ के बाद एक दूसरे के खिलास हैं जो हम जानते ही हैं चाहस उनी कहीं मिल जाते हैं तो एक दूसरे को मानने बतूलाते हैं लेकिन उनके बीच में भी अभी एक ता नजर आना शुरू हो गया है और यह जो लफ़ज अब सुनते हैं तेर इसरेल नुकलियर फेसिलिटी के लिए वेस्टरन वर्ल्ड के लिए और सारी दुनिया के लिए बहुत बड़ा खत्रा है। इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है जहाँ परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं इसके लावा फार जेखरिया, नहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं ये इसरेल के नक्षे पर आप देख सकते हैं जिस तरह से हम लगातार देख रहे थे कि रूस और यूक्रेन वार में वो परमाणू दुरगटना होने का वो चेर्नोबिल वाली 1986 के दुरगटना के बाद जैपोरीजिया में कुछ परमाणू दुरगटना ना हो जाए, इसके खत्रे लगातार वहाँ पर मंड़ा रहा है, कुछ ऐसा ही अब इसरेल में मंड़ा रहा है, और इसरेल में इसलिया हम बोलने कि क्या परमाणू घमासान मत जाएगा, नौर्थ गाज़ा में जबालिया रेफ्यूजी कैम्प पर हुए हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं, क्या हुआ जबालिया कैम्प में यहां पर इसरेल की बंबारी हुई जिसमें 50 लोग मारे गए, लेकिन जब इस एक्शन पर सवाल उठे तो इसरेल ने दावा किया कि जबालिया रेफ्यूजी कैम्प में फिलिस्तीनी शर्णार्तियों ने पनाहर ले रखी है, लेकिन इनी शर्णार्तियों के बीच कुछ ल टाइम बियारी तो मारा गया, लेकिन उसमें और भी लोग मारे गए, इस अटाक के बाद जो हालात हैं उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी, तो हालात और विद्वनसक होंगे, एर्दौान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी, हलाकि साओधी अरब ने कहा पूरी दुनिया में अब इसरेल के खिलाफ घुसा दिख रहा है, यह उसी जवालिया कैम्प की तस्वीरे हैं, जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहाँ पर उसी मल्मे में, उसी आग के बीच लोगों को ढूनते हुए तो यह जवालिया कैम्प हमने आपको कल मैप दिखाया था, उपर नौट गाजा की तरफ है और वहाँ पर यह हमला हुआ है, गाजा में इसरेल के जमीरी हमले के बाद इसरेली सेना ने पहली बार अपने 11 सैनिको की मौत की बात मानी है आईडियाफ ने मंगलबार को अपने दो जवान सारजेंट ड्रॉय वुल्फ और सारजेंट लेवी लिफशिड्स की मौत की बात मानी थी और आज 9 अन्य सैनिको की मौत पर उन्होंने मौर लगाई है, यह सैनिक हैं कार्पूरल आसिफ लॉगर, यहाँ पर लेटिन एरियल रीच, इसके अलावा सारजेंट हिलेल सोलमन, इसके अलावा आप देख सकते हैं सारजेंट आदी दानन, सारजेंट आदी लियोन, सारजेंट इरेज मिशलोवस्की, कार्पूरल लियोर सिबनोविड्स, यह तमाम जो सैनिक, कार्पूरल इदो ओवादिया और सारजेंट द कोड़ेंगे नहीं लेगिन फिर से अपने कोर मुद्धे पर आएं प्रोफेसर में ताप सिंग सौधी अरब जब यह कह दे कि हम वार खतम हो तो इस देल से सामान रिष्टे कर लेंगे तब तो यह बताता है कि मुस्लिम वर्ल्ड में एक राय नहीं है इसरेल के खिलाब अधर के फेवर में खुल कर कभी नहीं बोला है और इस वार में भी साउदी अरेबिया यह सुनिष्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह यह युद्ध थमें तो वो फिर से अपने युवेसे का जो नजदीक आने का एक एजेंडा था उसका वो आगे बढ़ा सके और सिर्फ स गजापटी खाली हो जाएगी यह सेटल हो जाएगा लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाहते थे लेकिन साओधे अरेबिया का सबसे बड़ा अब्जेक्शन है कि हमास मुस्लिम ब्रदर हुड का पार्ट है जो कुछ ऐसे देश हैं जहां पर सरकारें चाहें एंटी इस्रेल ना हो लेकिन एंटी समेटिजम घटनाए वहाँ पर बहुत बढ़ गई है और मैं चाहता हूँ कि मैं अब अपने वीवर्स को यह दिखा हूँ उसके लिए मुझे आपर गोप्रो अपर स्टूडियो जाना आप देखिए गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहूदी विरोधी घटनाए अचानक बढ़ गई हैं अमेरिका के लॉस एंजलेस, ब्रिटन के लंडन, चीन में सोशल मीडिया पर इसके अलावा जर्मनी और दक्षिन अफ्रीका में भी यहूदिय का प्रतीक है, यानि वो मार्किंग कर रहे हैं, यानि वो बता रहे हैं कि ये घर जिसमें यहूदी रहता है कोई, यानि वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये यहूदी है, अब वो मार्किंग किसले कर रहे हैं, आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं, जो लं सल्मानों के खिलाफ हेट क्राइम अचानक काफी बढ़ गया है। आप देखिए, यहोदियों के खिलाफ 1-18 अक्टूबर इस घटना में 15533% का इजाफा हुआ है। कैसे आपको बताता हूँ, 2022 में 15 घटनाएं सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए। अब यहीं ग्राफिक्स आपको दिखाएं, यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है। यहोदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच, यानि करीब साले 1300% का इजाफा, हलाकि मुसल्मानों को भी निशाना बनाए गया है, उनके खिलाफ भी घटनाएं हुई इसी दर्मियान 1-18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी, वो अब बलकर 101 हो गई है। यानि यह 140 फिजदी जादा है, लेकिन कंपैरिजन कोई नहीं है। यहूदी धर्मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है, यह दि पहला होते दिख रहे हैं, पहला क्या गाजा के लिए दुनिया भर के मुसल्मान एक होंगे, और दूसरा क्या इसरेल में मचेगा परमाडू घमासान, यह दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यह दो बहुत बड़ी खबरें हैं, लेकिन गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की होल मची हुई है, पहले इसकी बात करते हैं, इन देशों में एक बड़ा नाम है तुर्किये का, जिसके राश्ट्रपती रेसेप, तैयप, अर्दोगन न अपना योगदान भी देने को तैयार है, जाहिर है, एर्दोगन की इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम देश करना है, तुर्किये के राश्ट्रपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्ब से जल्ब रोकने की अपील भी की है, उन्होंने बेहत सक् इसरेल ने अपना आपा खो दिया है, एर्दोगन ने इसरेल को युद्ध अपरादी बताते हुए, उसे इनसाफ के कटगरे में खड़ा करने की बात भी की है, उन्होंने गाजा में इसरेल के युद्ध अपरादों में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरो भी ल इससे पहले वो अर्दोगन लगातार तीन बार प्रधानमंत्री रह चुके हैं, तुर्की पर लंबे समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आतातुर के रिकॉर्ड को तोड़ चुके हैं, अर्दोगन दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं, ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोगन की चाहत है कि वो मुसलिम देशों के सबसे बड़े नेता बने, तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था, तो तुर पूरीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फॉरन गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए, मुसलिम देशों को इस्रेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूरती रोक देनी चाहिए, मुसलिम देशों को इस्रेल से आर्थिक रिश्टे भी नहीं रखने चाह है क्या यमन ने जिस तरह से वार क्या अनाउंसमेंट कर दिया, क्या यमन ने जिस तरह से खूती, हजबुला, हमास सब एक साथ इस्रेल को निशाना बना रहे हैं, क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुसलिम देश अब तुर्किये या इरान की अपील मान कर साथ इस्लामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे यहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहुदी देश से आर्थिक सयोग बंद करें इसलामिक देश यह इलान ने कहा है इसे बीच इसरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का आखड़ा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इसरेल के हमले में गाजा में मौत का आखड़ा लगातार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहां पर वो लोग वहां उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हूती मिसाइल का विनाशक यहां पर आपको दिखाते हैं हूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटैक करने की कोशिश कर रहा है इसरेल पर यह है इसरेल का वो एयर डिफेंस सिस्टम जो उसकी मिसाइलों को लगातार कभी अमरिका तो कभी इसरेल उसकी मिसाइलों को हवा में ही बरबाद कर दे रहे हैं ये इज्रेल का डिफेंस सिस्टम है एर डिफेंस सिस्टम जो आसमान से आने वाले किसी भी खत्रे को चाहे वो मिसाइल हो, ड्रोन हो, एरक्राफ्ट हो उसको पल भर में खाक कर सकता है ये उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखे इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पाइन है मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट ने जनरल संजय कुलकरली है अस डेफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मेरे साथ ग्रुप कैपटन विनोद आउकस्टीन है और विनोद आउकस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले हैं अलिमेंट जो आपने इस से पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और मेरे साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनरल कुलकरणी I'll start from you sir मैं आप से शुरू करूँगा ये जो गाजा में हम सुरंगे दिखा रहे हैं हिजबुल्ला की सुरंगे दिखा रहे हैं इन सुरंगों का क्या वक्त आ चुका है जिस तरह से इसरेल की सेना वहां घुसी है अब फाइनल जो लड़ाई है इन सुरंगों में लड़ी जानी है आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा और मैं इस मॉडल के जरीए भी आपको बढ़ानी की कोशिश करूँगा यह जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है यह उस इलाके को दर्शारा है जो गाजा पट्टी है और यह जो हरी आप देख रहे हैं यह गाजा पट्टी जो तकरीबन आप लगा सकते हैं कि 40 किलोमेटर लंबी है यही कारण है कि जब हमास ने हमला किया साथ अक्तूबर को तो हमास को यह लगा कि इसरेल जो है तुरंट हमला करेगा और वो इनको जाल बिचा रखा है इनोंने सुरूंगों का उसमें वो फच जाएगा और उस फचने के बाद इसरेल हार माननी पड़ेगी इसरेल को लेकिन शायद उसको इस बात के अहसास थे हुआ कि इसरेल ने जो है थोड़ा बहुत जो तमाचा लगा उस तमाचे के बाद जो दो तिन दिन इसरेल ने लिए अपने आपको समारने के लिए उसके बाद जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरे ज उसका मकसद ही है कि सुरंगों का जो एंट्री है, exit point है, उसको बंद किया जाए, गैस का इस्तिमाल किया जाए, किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे, बहुत बढ़ी है, आप ने कहा कि क्यों नहीं गाजा पट्टी के लोग इस सुरंगों के इंदर चले जाते हैं, जिस पर तेल नहीं होगा, तब वो surrender करेंगे, लेकिन सर मार तो रहा है हमास, और मर रहा है आम फिलिस्तिनी, ये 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 देखे, सबस्यादा casualties तो उन लोगों की हो रही है, अब वो हमास के लड़ाके हैं ये तो नहीं मालूम, लेकिन ऐसा जैसा कि हमास कहता, ये आम लोग है जो ये highway हम आपको दिखा रहे हैं, जो main main points हैं, जो camps हैं, जो गाजा में plants हैं, जो यहाँ पर, ये जबालिया camp बहुत सुना होगा आपने, ये सब, ये सब जो है, ये कैसे यहाँ पर अब IDF के निशाने पर है और बहुत आसानी से वो इसको कैसे pinpoint targeted attack कर रहे हैं, ये सब हम अ आप लोग आओ, captain Augustine मुझे बताया जा रहा है, captain Vinod Augustine disconnect होगा है, मैं उनके पास जाओंगा, लेकिन हमताब जी, muslim देश, muslim देश कैसे मानेंगे, क्या ये आपको लगता है? Islamic world में फिलिस्तीन के प्रति सहानुभूती है, और ये across जो divide है Islamic world में, उसके अलावा है, जिस तरह आपने देखा, अभी आपने बताया, इरान और तुर्की है, यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए हैं, तो वो इसलिए भी गए हैं कि हमास को कैसे enforce किया जा हाना कि इरान और तुर्की में बिल्कुल नहीं पड़ती, उनका आपस में बहुत divide है, लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है कि एक मत्यक के है पूरे Islamic world में कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए और उसको एक वजन दिया जाए, उसमें वो हमास को ही नहीं, बलकि इसराइल के खिलाव भी हैं और पॉब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है, ऐसा नहीं है, लेकिन वो कितना सहयो करें हो कि इस समय सिर्फ इरान उनके साथ खड़ा है, तुर्किये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे हैं, जो आपने तीनों H बत कि actually intervene करना है, तो कोई सामने नहीं आएगा, अब तक जितने भी Islamic countries हैं, उन्होंने सिर्फ इनको बर्ग लाया है, किसी ने इनको ये नहीं बताया कि देखो, एक solution जो है, एक शांतिपूर्ण हल ढूना जाए, उसका उन्होंने कभी emphasize नहीं किया, और इसको इसराइल की politics ने भ thought the possibility of a Palestinian state should support the strengthening of Hamas and the transfer of money to Hamas, this is part of our strategy, और ये New York Times में है, आप बात कर रहे हैं सराइल भी पूरी तरह जांता है कि Hamas यहां आने वाला है, आप कंफर्म करिएगा इसको 2009 में या 2019 में, 2019 में हमास को सपोर्ट करने की बात, नेतन्याओं ने कही थी, आप ये कह रहे हैं, बिलकुल Hamas को सपोर्ट नहीं, इग्नोर करने के लिए कि उनको फंड्स आने दीजिए, उनको सपोर्ट मिलने दीजिए, ये हमारी part of strategy है, यानि उनकी intelligence failure जो दिखा रहे हैं, वो शायद intelligence failure नहीं है, उनको पता था कि ये attack होने वाला है, इतने बड़े सुरंग बने है, एक response होने वाल करेंगे, लेकिन मैं जलाद कुछ तस्विरे दिखाना चाहता हूँ, इसरेल पर हूती का missile attack देखिए, ये तस्विरे आपके सामने, हूती ने कैसे इसरेल पर missile attack करने की कोशिश की है, ये missile हमले की तस्विर आपको दिखा रहे हैं, कि किस तरह से ये missile यहाँ से निकल रही है अब हूती के पास क्या वो 2200-2300 km तक जाने वाली missile हैं, क्योंकि ये हूती को अकर यमन से मारना है, तो उजरेल तक करीब इतनी दूरी है सर, और इसी बीच आप देखे, आपको मैं दिखाता हूँ कि कैसे drones का attack भी लगातार करने की धमकी दे रहा है हूती, हूती ये कह रहा लेकिन अब तक गाजा पर 11000 हमले हो चुके हैं, 11000 हमले हो चुके हैं अब तक, और अगर आप 25 दिन, तो किया 26 वा दिन है, 25 दिन का एवरेज निकालें तो ये करीब 440 हमले रोज का हिसाफ बैठता है, एक 41 बाई 10 की पट्टी पर 440 हमले रोज, और उसके बावजूद भी 11000 हमलों के बावजूद भी हमास जो है, वो टिका हुआ है, नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है, एक तरफ हूती हमास और हिजबल्ला है, दूसरी तरफ भी आईडियाफ है, और ये एरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ खड़े दिख रहे हैं, लग रहा है कि ये एसकेल भारत पर भी बहुत जबरदस्त होगा, क्योंकि तेल के जो कीमते हैं इतनी उचाई पर पहुंचेंगे, ये तो आपने जो बात कही सर इतनी समझ में आती तो शायद लोग वारी नहीं करते हैं, लेकिन देखिए इसी बीच गाजा पर इसरेली बॉम आपको दिखा रहा हू ये कैसे गाजा पर दिन हो, या रात हो, या शाम हो, कैसे इसरेल लगातार बंबारी कर रहा है, ये उसकी तस्वीरे हैं, आस्मान से बरस्ती ये मौत, ये गाजा के लोगों को बिल्कुल सोने नहीं देती होगी, क्योंकि जिस तरह से यहाँ पर बंबारी हो रही है, हजारो लोगों की जितना से वाँ मौत हुई है, सब इस वक्त कहीं न कहीं उस खौफ के साइब में जरूर होंगे, लेकिन इसमीच हमास है, जो कह रहा है कि हम लोहा लेंगे और हम नहीं छोड़ेंगे, तो देखिए गाजा के दोनों हिस्सों में इस्रेली सिना ने हमले जारी कर र गाजा के उन इलाकों को मैं दिखाता हूँ, यहां पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरीए, यह 3D ग्राफिक्स आपके सामने, जैसे आपसे देख सकते हैं, उत्तरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल जादिदा, रिमाल, गाजा सिटी, जुहूर अद्दीक और अल्ग्रका में, सर यह देखिए, यहां ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, यह सारे आखे हम बता रहे हैं, 3D ग्राफिक्स, सर आप वो उसको, यह जो आ रहा है, यह यह जो आ रहा है, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है, और यह जो है, यह कोई इस पर आपको स्ट्राटीजी दिखती है, यहां पर जिसमें आपको लगता हूँ कि इधर ही अतने अटेक क्यों हो रहे हैं, देखेगा यह जो नौदन गाजा है, जिसमें दो डिस्ट्रिक्ट हैं, जैसे का आपने उत्री गाजा और गाजा में सिटी, यह जो इलाका है, त इस पर तक्रीबन 11 किलोमेटर जो है, वो इजिप्ट के साथ लगता है, जिसको राफा बॉर्डर बोलते हैं, इजिप्ट ने भी उसको रोख के रखा हुआ है, इजिप्ट किसी भी महां से जो हमास के और फिलस्तिनी हैं, उनको आने नहीं दे रहा है, तो यह जो इलाके है इनको हमास ने यूमन शील्ड बना रखा है, जिससे कि जितने भी पैलस्तिनिन्स हैं, वो यूमन शील्ड हैं। 20 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर, तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि नौर्ट गाजा से इसरेल ने कहा कि पलायन करना है, इसलिए साउथ गाजा की तरफ जाओ, लेकिन अब तो हमने साउथ गाजा पर भी हो रहे हैं। अपना मेडिटेरेंसी, तो क्या कर सकता है, तो क्योंकि लोग पलायन नहीं कर पारे, और वहाँ पे लोगों के उपर अब मुझे लगता है, इसरेल भी अब हमला करना है। के लोगों के लिए, क्योंकि चाए साउथ हो या नौर्थ हर तरफ हमले शुरू हो रहे हैं। मैं आपके पास आऊं। लुक से पहले मैं यहाँ पर कुछ और बड़ी खबरे दिखाना चाहता हूं। हलाकि इसरेल के एरो थ्री एर डिफेंस सिस्टम ने इस हमले को नाकाम कर दिया। खूती विद्रोयों के निशाने पर इसरेल के परमाडू बेस थे। लेकिन खूती विद्रोयों की तीसरी बार इस तरह की हिमाकत उनकी फेल हुई। और ये इशारा कर रही है कि गलती से भी अगर इसरेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसाइल गिरती है तो इसरेल की धरती से मिडल इस्ट में निूकलियर तबाही बढ़ जाएगी। ये 2000 किलो मिटर, 200 किलो मिटर तक की मिसाइल हुटी के पास होना ये भी एक सवाल है अपने आप में। चर्चा जब इसरेल के आटमी बेस की हो रही है तो ये भी बता देते हैं कि इसरेल में कहां कहां परमाडू केंद्र हैं जो हुटी और हमास के टार्गेट पर हैं। डिमोना में नेगेव परमाडू अनुसंधान केंद्र है जहां प्लूटोनियम उत्पादन किया जाता है। अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहां परमाडू वार हेड और सुरंगे हैं। इसके अलावा फार, जेखरिया, नाहल, सोरे, योधेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाडू सेंटर हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं। हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाडू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाइल मारकर चिंता बढ़ा दी हैं। सी फाइव एम मिलिटरी ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट की साथ उडाने देखी गई हैं। अमेरिका ने मद्यपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फोर्स के तीन सो जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है। तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की सबसे बड़ी ताकत भी यही अमेरिका का सपोर्ट है जो वहाँ पर हर तरह से उसको मदद कर रहा है। मेरे साथ ग्रुप्त करटेन विनोद आउगस्टीन है। मैं उनके पास जाओ उससे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद की तस्वीर अब आपके सामने आ रही है। जमीन के पर और ये ऑपरेशन बढ़ जाएंगे और इसरेल की सेना जो अभी तक एर स्ट्राइक कर रही थी जो अभी तक रॉकेट मार रही थी या टैंकों से गोले मार रही थी वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लड़ाई अब हमास से और ज्यादा इसी बीच इसरेली हाईवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते हैं ये देखिए हमास ने कैसे और ये तस्वीर अपने आप में बहुत विद्वनसक है ये तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लड़ाई की इंटेंसिटी आपको बताती है ये तस्वीर बताती है कि हम हमास ने कैसे वहां पर पिन पॉइंट अटैक किये हैं यह यह मिसाइल हाइवे के दाइवाई भी गिर सकती थी लेकिन बिल्कुल एक हाइवे पर इस तरह की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट मियाना यह देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उ पर इस तरह की मिसाइले उनके पास है रॉकेट आइरन डॉम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे आटमी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हूती तो आए जल्दी समय आपको दिखा देता हूं कि कहां कहां हमास हमास और हूती के निशाने पर कौन कौन से परमालू ठिकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हत्यार का इस्तमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल असफ गाइड़ टॉर्पीडो इसमें वार हेट ले जाने की शमता है हमास का अल असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले छोटा जरूर है लेकिन इस्रेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर ह लेकिन जब इस तरह के हत्यारों की इस्रेल के पास कार्ड की बात होती है तो इस्रेल ने पहली बार एरो थ्री डिफेंस सिस्टम का इस्तमाल कर बताया दुन्या को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है तयार हैं दो-दो हजार किलो मिटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनौती बहुत बढ़ी है सर बिल्कुल निसंदेव गौरव एंड इंफाक्ट मैं इसमें किताब ही लिख रहा हूं अम द्रोन बनाते हैं आप जानते ही हैं जो आगे वार जो आने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पालट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टू इसना अभी मैं दर्शकों को यह बताना चाहरा था आप देखिए मेरे हाथ में यह ड्रोन है देखिए इसका साइस और यह कम से कम ने तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कार ता कार्ल विब है और इसी ड्रोन का एक्शन अमने रशच्न- युक्रेंड वार में देखा गाहिए यह आते हैं स्वाम में और यह बना हुआ है देखिएगा यह बनाव हुए प्लास्टिक का पहुत अःधी पतला सा प्लास्टिक इसमें कोई मेटल पार्ट नहीं है तॉमकैट या F-15 स्वाइक इगल ने या F-18 ने ऐसे हजारों ड्रोन लांच किये हैं और यह बिलकुल एक लोकस्ट की तरह एक बहुर की तरह आपके उपर आके अठाक करेंगे यह चमता हमास के पास है और हमास के पास अंडर वाटर ड्रोन की जो आपने दिल्सक्र की मैं दस दिन पहले इसके बारे मैं बात कर रहा था अंडर वाटर ड्रोन ही नहीं उनके पास यह बहुर कर सकते हैं इस तरह की ट्रेटिएन उनको ए रान ने प्रवाइड किया हूआ है लेकिन गौरव एक बहुत ही महत्पून सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था जो मुसलिम वर्ल्ड और इस्लाम के जो लोग है अगर ये एकठा आ गए तो क्या होगा ये बहुत ही मौत्पून सवाल क्यों है क्योंकि अभी शिया और सुनी करबला के बाद एक दूसरे के ख्लास हैं वह जानते ही हैं शिया सुनी कहीं मिल जाते हैं तो एक दूसरे को मानने बितुलाते हैं लेकिन उनके बीच में भी अभी एक ता नजर आना शुरू हो गया है और ये जो लब्ज़ हम सुनते हैं तेरा मेरा रिष्टा क्या लाहिलाई लाहिल्लाई लाहिल्लाई ये जो अगर हुआ तो ये सब लोग अपना पैसा जोकेंगे टेक्नालोजी बारे खत्रा है पार जेखरिया, नहल, सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं ये इसरेल के नक्षे पर आप देख सकते हैं उपर से लेकर नीचे तक ये नीकलर फेसिल्टीज हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाइल मार कर चिंता और बढ़ा दी है और जिस तरह से हम लगातार देख रहे थे कि रूस और यूक्रेन वार में वो परमाणू दुरगटना होने का वो चेर्णोबिल वाली 1986 के दुरगटना के बाद जैपोरीजिया में कुछ परमाणू दुरगटना ना हो जाए इसके खत्रे लगातार वहाँ पर मंड़ा रहा था कुछ ऐसा यब इसरेल में मंड़ा रहा है और इसरेल में इसलिया हम बोलने कि क्या परमाणू घमासान मत जाएगा नौर्थ गाजा में जबालिया रेफ्यूजी कैम्प पर हुए हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं क्या हुआ जबालिया कैम्प में इबराहीम बियारी चिपा था इसरेली फोर्स ने पहले उसे सरेंडर का कई बार मौखा दिया इबराहीम बियारी साथ अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था लेकिन सरेंडर नहीं करने पर इसरेली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टारगेटेड अटैक किया इबराहीम ब तो इसरेल से रिष्टे सामाने करेंगे तो मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है आईए इससे पहले कि हम अपने मेमानों से इस पर बात करें आपको कुछ तस्वीरे दिखा देते हैं जबालिया कैम्प में तीन मिनट में पचास लोगों की मौत हो गई जिसको ले तो यह जबालिया कैम्प हमने आपको कल मैप दिखाया था उपर नौत गाजा की तरफ है और वहां पर यह हमला हुआ है गाजा में इसरेल के जमीनी हमले के बाद इसरेली सेना ने पहली बार अपने 11 सैनिको की मौत की बात मानी है और आज 9 अन्य सैनिको की मौत पर उन्होंने मौर लगाई है यह सैनिक हैं कारपूरल आसिफ लौगर यहाँ पर लेटिनन एरियल रीच इसके अलावा सार्जेंट हिलेल सोलमन इसके अलावा आप देख सकते हैं सार्जेंट आदी दानन सार्जेंट आदी लियोन मिशलोव्सकी, कारपूरल लियोर सिबनोविड्स, ये तमाम जो सैनिक, कारपूरल इदो ओवादिया और सारजेंट द्रोई दावी, ये सैनिक, 11 सैनिक इसरेल ने खोए हैं, हलाकि वार है और जाहिर सी बात है, वार में कहा था इसरेल ने, कि हम अपने किसी बड़े से बड़ में एक राई नहीं है इसरेल के खिलाब, otherwise अभी तक वह एक हो जाते, देखे, मुस्लिम वर्ल्ड कभी भी इसराईल के क्वेस्टिन पे या पैलिस्टीन के क्वेस्टिन पे एक नहीं रहे हैं, उनके एलीट्स में और उनकी जनता में हमेशा एक विभेद रहा है, और साउदी अरेबिया ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध हमें तो फिर से अपने USA का जो नजदीक आने का एक एजेंडा था उसका वो आगे बढ़ा सके और सिर्फ साउदी अरेबिया भी नहीं जितने भी आसपास के देश हैं जॉर्डन ले ले इजिप्ट ले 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 देखिये इनका एजेंडा क्या था इसराइलियों का कि किसी बी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप्ट में धकेल दिया जाए तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी once and for all ये settle हो जाएगा लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाहते थे लेकिन साओधे रेबिया का सबसे बड़ा objection है कि हमास Muslim Brotherhood का पार्ट है जो Muslim Brotherhood एक तरह से Islamic Democracy पूरे वेस्टेशिया में चाहता है और वो इजिप्ट उसका अड़ा है और इसी तरह जितने भी लेकिन आपने एक बड़ी बात कही कि जनता और उनके जो नेता उनमें एक राए नहीं है लेकिन कुछ ऐसे देश हैं जहाँ पर सरकारें चाहें एंटी इस्रेल ना हो लेकिन एंटी समेटिजम घटनाए वहाँ पर बहुत बढ़ गई है और मैं चाहता हूँ कि मैं अब अपने वीवर्स को यह दिखा हूँ उनके खिलाफ समाज में उनको वहाँ पर जलील करने की घटनाए बढ़ रही हैं उनके खिलाफ हेट क्राइम दिख रहे हैं आप देखिए गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहूदी विरोधी घटनाए अचानक बढ़ गई अमरिका के लॉस एंजलेस, ब्रिटन के लंडन, चीन में सोशल मीडिया पर इसके अलावा जर्मनी और दक्षिन अफ्रीका में भी यहूदीयों को नफरत का सामना करना पड़ रहा है फ्रांस की राजदानी पैरिस में तो रातो रात यहूदियों के घरों पर डेविट स्टेंसिल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहूदी, आस्था, धर्म, परंपरा और राजिका प्रतीक है यानि वो मार्किंग कर रहे हैं, यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहूदी रहता है कोई, यानि वो यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि यहूदी है, अब वो मार्किंग किसले कर रहे हैं, आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं, जो लंडन में हो रही है, जो New York में हो रही है, जो Los Angeles में हो रही है, ये मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है, लेकिन जिस हेट क्राइम के मैं बात कर रहा हूँ, गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच लंडन में यहुदियों और मुसल्मानों के खिलाफ हेट क्राइम अचानक क गटनाए सामने आई थी, जो बढ़कर बहुत जादा हो गई, अब यही हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं, ये 15 गटनाए 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है, यहुदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच, यानि करीब साले 1300 परसंट का इसाफा, हलाकि मुस 240 फिजदी जादा है, लेकिन कंपारिजन कोई नहीं है, यहुदी धर मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है, ये दिख रहा है इन आक्टूबर के बहुत स्वागत है, मेरा नाम गौरव अग्रवाल है, आप देख रहे हैं अणी क्योंकि हमें है देश की पड़ी, गाज इसरेल में मचेगा परमारू घमासान, ये दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ये दो बहुत बड़ी खबरे हैं, लेकिन घाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने अपील की है, इतना ही नहीं, एर्दवान ने तो यहां तक कह दिया कि इसरेल के खिलाफ सन्युक्त सेना बनाने के लिए तुर्किये अपना योगदान भी देने को तैयार है, जाहिर है, एर्दवान की इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम देश करना तुर्किये के राश्टरपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्द से जल्द रोकने की अपील भी की है, उन्होंने बेहत सक्त लहजे में कहा कि ऐसा लगता है कि इसरेल ने अपना आपा खो दिया है, एर्दवान ने इसरेल को युद्ध अपरादी बताते हुए, उसे इ तैयब अर्दवान है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है, जरा बिग वॉल पर आपको बताते हैं, देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्टरपती चुने गए हैं, इससे पहले अर्दवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं, तुर्की प सबसे बड़े नेता बने, तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बापजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था, तो तुर्किया ही नहीं, इरान भी गाजा की जंग में इस्रेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए, मुस्लिम देशों को इस्रेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूरती रोक देनी चाहिए, मुस्लिम देशों को इस्रेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए, तुर्किये की तरह ही इरान के भी सर्वोच निता ने मुस्लिम देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है। अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्कियों और इरान का अपील कर रहे हैं, क्या ये वाकई हो रहा है। क्या यमन ने जिस तरह से वार के अनाउंसमेंट कर दिया, क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया, जिस तरह से हूती, हिजबुल्ला, हमाज सब एक साथ इसरेल को निशाना बना रहे हैं, क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुस्लिम देश अब तुर्किये या इरान की अपील मान कर साथ आएंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल है और अगर आते हैं तो पिर इस जंग का क्या रूप हो जाएगा ये बहुत डराम ना हो सकता है इसी बीचे एक बड़ी ख़बर इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला खामने की धंकी घाजा पर इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे येहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा येहुदी देश से इसी बीच इसरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का ख़डा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इसरेल के हमले में गाजा में मौत का आख़़ा लगातार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हूती मिसाइल का विनाशक यहाँ पर आपको दिखाते हैं हूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटैक करने की कोशिश कर रहा इसरेल पर यह है इसरेल का वो एर डिफेंस सिस्टम जो उसकी मिसाइलों को लगातार कभी अमरिका तो कभी इसरेल उसकी मिसाइलों को हवा में ही बरबाद कर दे रहे हैं ये इस्रेल का डिफेंस सिस्टम है, एर डिफेंस सिस्टम जो आस्मान से आने वाले किसी भी खत्रे को, चाहे वो मिसाइल हो, ड्रोन हो, एरक्राफ्ट हो, उसको पल भर में खाक कर सकता है, ये उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए, एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखिए, इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पहिंद है, मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट ने है, जनरल संजय कुल करनी है, आस डिफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका, मेरे साथ ग्रुप करने के लिए कब्टन विनोद आउकस्टीन है, और विनोद आउकस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा, सर आपका भी बहुत स्वागत है और में साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है, जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं, लेकिन जनल कुलकरणी, I'll start from you sir, मैं आप से शुरू करूँगा, ये जो गाजा में हम सुरंगे दिखा रहे हैं, हिजबुल्ला की सुरंगे दिखा रहे हैं, इन सुरंगों का क्या वक्त आ चुका है, जिस तरह से इस्रेल की सेन वहां घुसी है, अब फाइनल जो लडाई है, इन सुरंगों में लडी जानी है, आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा, और मैं इस मॉडल के जरिये भी आपको बढ़ाने की कोशिश करूँगा, ये जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है, ये उस इलाके को दर्शारा है जो गाजा पट्टी है, और ये जो हरी, आप देख रहे हैं, ये गाजा पट्टी जो तक्रीबन आप लगा सकते हैं, इस चालीस किलोमेटर लंबी है, और दस से बारा किलोमेटर चौडी है, और इसके नीचे 500 किलोमेटर के आप सुरंगों का जाल बिछा रखा है, और ये 500 किलोमेटर का जाल बिछा रखा है, ये यही कारण है कि जब हमास ने हमला किया साथ अक्रूबर को, तो हमास को ये लगा कि इसरेल जो है, तुरंट हमला करेगा, और वो इनको जो जाल बिछा रखा है इन्होंने सुरूंगों का, उसमें वो फस जाएगा, और उस फसने के अबाद, इसरेल जो हार मानने पड़ेगी, इसरेल को, लेकिन शायद उसको इस बाद क एहसास ने हुआ, इसरेल ने जो है, थोड़ा बहुत, तुमाचह के बाद जो दो तिन दिन इसरेल ने लिये अपने आपको सवारने के लिए, उसके बाद जो वक्त लगाया है, और फाइरिंग हो रही है गाजा पटी के ऊपर उसका मकसद ही है कि सुरंगों का जो एंट्री है एकजिट पॉइंट है उसको बंद किया जाए गास का इस्तमाल किया जाए किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे बहुत बढ़ी आपने कहा कि क्यों नहीं गाजा पटी के क्णाल कियो लेंट हो जाएगी एक छाने की कमी हो जाएगी बिजली की कभी हो जाएगी जेनरेटर में तेल नहीं होगा तब वो सरेंडर करेंगे लेकिन सर मार तो रहा है हमाज और मर रहा है आम फलपिछिन्य ये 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 येकश भ़़दा क्याशोल्टी तो उन लोगों की हो रही है अब हमास के लड़ाके हैं यह तो नहीं मालूम लेकिन यसा जैसा कि हमास कहता ही आम लोग है जिनको इज्रिल मारा है यह गाजा पट्टी का एक हमने यहां पर डीटेल माप अपने दर्शकों के सामने रखा है और एक एक आईडियाफ के निशाने पर है और बहुत आसानी से वो इसको कैसे पिन पॉइंट टार्गेटेड अटाइक कर रहे हैं यह सब हम अभी बताएंगे मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रति सहनुभूती है और यह अक्रॉस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्की है यानि इरान के विदेश मंतरी इस समय तुर्की गए हैं तो वो इसलिए भी गए हैं कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हाना कि इरान और तुर्की में बिल्कुल नहीं पड़ती उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है कि एक मत्यक के है पूरे इसलामिक वर्ल्ड में कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए और उसको एक वजन दिया जाए उसमें वो हमास को ही नहीं बलकि इसराइल के खिलाव भी है और पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है ऐसा नहीं है लेकिन वो कितना सहयो करें हो कि इस समय सिर्व इरान उनके साथ खड़ा है तुर्किये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे है जो आपने तीनों एच बताए हमास, हूती और हेजबॉला ये तीनों इरान समर्थी थे हैं और तीनों इरान के समर्थन में यहाँ पर जो भी अटैक हो वो करते हैं ये येमन नहीं है तो आप समझ सकते हैं पूरा इसलामिक वर्ल्ड इस समय साथ है लेकिन जब बात होगी क कि एक्चुली इंटर्वीन करना है तो कोई सामने नहीं आएगा अब तक जितने भी इसलामिक कंट्रीज हैं उन्होंने सिर्फ इनको बर्गलाया है कि किसी ने इनको ये नहीं बताया कि देखो एक सोलूशन जो है एक शांतिपूर्ण हल ढूना जाए उसका उन्होंने कभी एमफेसाइज नहीं किया और इसको इसराइल की पॉलिटिक्स ने भी सपोर्ट किया है अगर आप मुझे एक मिनट का समय दें तो दो हजार उन्नीस में ने अपने सेंटर राइट लिकुट पार्टी में एक स्पीच में कहा था कि दोज हूँ वांट तो थौर्ट दी पॉस 2019 में या 2009 में आप कंफर्म करिएगा इसको 2009 में 2019 में 2019 में 2019 में हमास को सपोर्ट करने की बात नेतन्याओं ने कही थी आप ये कह रहे हैं बिल्कुल हमास को सपोर्ट नहीं इग्नोर करने के लिए कि उनको फंड्स आने दीजिए उनको सपोर्ट मिलने दीजिए ये हमारी पा कार पर सवाल उठा दिये सर वहाँ पर 1400 लोगों की मौत हो गई है एर्दवान के जो कह रहे हैं वो तो बात की बात होगी या नेतनियाओं का फिर यहाँ पर इंसाफ करना लोग शुरू कर देंगे मैं आऊंगा इस पर जनल कुछ तस्विरे दिखाना चाहता हूं इसरेल पर ह मिसाइल अटैक देखिए यह तस्विरे आपके सामने हूती ने कैसे इसरेल पर मिसाइल अटैक करने की कोशिश की है यह मिसाइल हमले की तस्विर हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से यह मिसाइले यहां से निकल रही है अब हूती के पास क्या वो 2200-2300 किलो मीटर तक ज पूरी ड्रोन ब्रिगेड है और वो ड्रोन ब्रिगेड का अरो ने एक एनिमेशन वीडियो भी जारी किया वो वीडियो भी जारी जो किया वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा लेकिन अब तक गाजा पर 11,000 हमले हो चुके हैं 11,000 हमले हो चुके हैं अब तक और अगर आप 25 दिन तो किया 26 दिन है 25 दिन का एवरेज निकालें तो ये करीब 440 हमले रोज का हिसाफ बैठता है एक 41 बाई 10 की पट्टी पर 440 हमले रोज और उसके बावजूद भी 11,000 हमलों के बावजूद भी हमास चो है वो टिका हुआ है ये एसकेलेट हो रहा है एसकेलेट होना नहीं चाहिए और मकस्ण यही होगा इसरैल का और यूएस का गाजा पर दिन हो या रात हो या शाम हो कैसे इज्रेल लगतार बंबारी कर रहा है या उसकी तस्वीरें आस्मान से बरस्ती ये मौत, ये गाजा के लोगों को बिलकुल सोने नहीं देती होगी, क्योंकि जिस तरह से यहाब पर बंबारी हो रही है, हजारों लोगों की मौत चोड़ेंगे तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इस्रेली सेना ने हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन दक्षनी गाजा के कुछ हिसों में ये रिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उतरी गाजा के उन इलाकों को में दिखाता हूँ यहाँ पर अल्ट्रा मॉडन ग्राफिक्स के जरीए ये 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उतरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल जादिदा, रिमाल, गाजा सिटी, जुहूर, अद्दीक, और अल्बुगरका में, सर ये देखिए, यहाँ ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, यह सारे लाखे हम बता रहे हैं, 3D ग्राफिक्स, सर आप वो, उसको, यह जो आ रहा है, यह यह जो अलाखे हैं, यहाँ 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है, और यह जो है, यह कोई स्ट्राटीजी दिखती है, यहाँ पर जिसमें आपको लगता हूँ कि इधर ही इतने अटैक क्यों हो रहे हैं, देखेगा यह जो नौदन गाजा है, जिसमें दो डिस्ट्रिक्ट हैं, जैसे का आपने उत्री गाजा और गाजा में सिटी, यह जो इल बाग है, जिसके पर तक्रीबान ग्यारा किलमेटर जो है, वो इजिप्ट के साथ लगता है, जिसको राफा बॉर्डर बोलते हैं, इजिप्ट ने भी उसको रोख के रखा हुआ है, इजिप्ट किसी भी महां से जो हमास के और फिलस्तिनी हैं, उनको आने नहीं दे रहा है, तो ये जो इलाके हैं, इनको हमास ने यूमन शील्ड बना रखा है, जिससे कि जितने भी पैलस्तिनिन्स हैं, वो यूमन शील्ड है, अब देखें जब दक्षिन कभी आ गया, अब यहां पर उत्तर की बात कर रहे थे, अब दक्षिनी गाजा में बरबादी का मनजर आप द पुल्तान, ये तमाम इलाके जो लाल रंग वाले जितने हिससे यहां पर बिलिंग करते वे आपको दिख रहे हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर, तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि नौर्थ गाजा से इसरेल ने कहा कि पलायन करना है, इसलिए साउध गाजा पर भी हो रहे हैं? सर, यह तो लग रहा है कि अब बहुत ज़्यादा बुरा वक्त आने वाला है गाजा के लोगों के लिए, क्योंकि चाज़ साउध हो या नौर्थ हर तरफ हमले शुरू हो रहे हैं, आपके पास आओं लुक्से पहले मैं यहां पर कुछ और बड़ी खबरे दिखाना चाहता हाला कि इसरेल के एरो थ्री एर डिफेंस सिस्टम ने इस हमले को नाकाम कर दिया, खूती विद्रोयों के निशाने पर इसरेल के परमाडू बेस थे, लेकिन खूती विद्रोयों की तीसरी बार इस तरह की हिमाकत उनकी फेल हुई, और यह इशारा कर रही है कि गलती से भी इसरेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसाइल गिरती है, तो इसरेल की धरती से मिडल इस्ट में न्यूकलियर तबाही बढ़ जाएगी, यह 2000 किलो मीटर, 200 किलो मीटर तक की मिसाइल हूती के पास होना, यह भी एक सवाल है अपने आप में, चर्चा जब इसरेल के आटमी बेस की हो रही है, तो यह भी बता देते हैं कि इसरेल में कहां कहां परमाणू केंदर हैं, जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं, डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंदर है, जहाँ प्लूटोनियम उतपादन किया जाता है, अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है यहाँ परमाणू वारहेड और सुरंगे हैं इसके अलावा फार जेखरिया, नाहल सोरेक, योधेफट, तिरोश और रफाइल में भी इस्रेल के परमाणू सेंटर हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलस्टिक मिसाइल मार कर चिंता बढ़ा दी है इसरेल इस वक तीन मोर्चों पर जंग लड़ रहा है गाजा में उसकी सीधी लड़ाई हमास से है तो लेबनन से हिजबुल्ला और यमन से हूती विद्रोही भी उसे लगातार निशाना बना रहे है ऐसे में अब अमेरिका ने भी इसरेल को सैन साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी है सिर्फ 24 घंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A Globe Master 3 की 53 उडान और C-5M Military Transport Aircraft की साथ उडाने देखी गई है अमेरिका ने मध्यपूर्व में आतंकवाद विरोधी यूनिट डेल्टा फोर्स के 300 जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की सबसे बड़ी थाकत भी यही अमेरिका का सपोर्ट है जो वहाँ पर हर तरह से उसको मदद कर रहा है मेरे साथ ग्रूप करटन विनोद आगस्टीन है मैं उनके पास जाओ उसे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद कैसे चल रहा है ये आप देखिए गाजा के भीतर जमीन पर इसरेल के युद की तस्वीर अब आपके सामने आ रही है जमीन पर इजरेल की सेना अब वहाँ अपना ओपरेशन चला रही है लगातार वो वहाँ पर टैंकों के जरीए बुल्डोजर के जरीए पैदल सैनिक गाजा के अंदर घुस चुके हैं और नेतन्याहू तो खुद कह चुके हैं कि ये थर्ड स्टेज है इसका मतलब थर्ड स्टेज के बाद अब यहाँ पर जमीन पर और ये ऑपरेशन बढ़ जाएंगे और इजरेल की सेना जो अभी तक एर स्ट्राइक कर रही थी जो अभी तक रॉकेट मार रही थी या टैंकों से गोले मार रही थी वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लड़ाई अब हमास से और ज्यादा करेंगे और लेडी हुई है इसी बीच इसरेली हाइवे पर हमास का अटैक आपको दिखाते है यह देखिए हमास ने कैसे और यह तस्वीर आपने आप में बहुत विद्वनसक है यह तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लड़ाई की इंटेंसिटी आपको बताती है यह तस्वीर बताती है कि हमास ने कैसे वहाँ पर पिन पॉइंट अटैक किये है यह मिसाइल हाइवे के दाइबाई भी गिर सकती थी लेकिन बिलकुल एक हाइवे पर इस तरह की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट में आना यह देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है टॉर्पीडो उनके पास है एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल उनके पास है वहाँ पर इस तरह की मिसाइले उनके पास है आइरन डॉम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे आटमी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हुती तो आएए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूं कि कहां कहां हमास और हुती के निशाने पर कौन कौन से परमालू ठेकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हतियार का इस्तिमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडरवाटर ड्रोन या यू कहे कि टौर्पीडो का इस्तिमाल किया हमास ने जिस टौर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल-असफ गाइड़ टौर्पीडो इसमें वार हिट ले जाने की शम्ता है हमास का अल असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले छोटा जरूर है लेकिन इसरेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर है लेकिन जब इस्तरा के हत्यारों की इसरेल के पास काड़ की बात होती है तो ग्रूप कापटेन विनोद आगस्टिन आप तो इनी सब चीजों के माहिर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिगेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बड़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार हैं दो-दो-हजार किलो मिटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बड़ी है सर बिल्कुल निसंदे गौरव और इन्टाक्ट मैं एक किताब भी लिखना हूँ अम द्रोन बनाते हैं आप जानते ही हैं जो आगे वाने आने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पलट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टू इंटरसेप्ट है और स्ट्रेटिजिक टार्गेटिंग करता है और स्टर्जिकल स्ट्राइक करता है और इचना अभी मैं दर्शकों को यह बताना जो 230 यह 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कारगर ड्रोन बन जाता है अब देखने है वेरे हाथ में जो 220 ग्राम का ड्रोन कम से कम नहीं तो दो या त्रीन ग्रिनेट ले जाने का पाबिल है और इसी ड्रोन का एक्शन हमने रशन यूकरेन वार में यह आते है 심िस colonial और यह बना हुआ है देखिए का यह बना हुआजोय प्लास्टिक नीसमें कोई और तर्क्रावी प्लासिक नहीं किले है तुछीविए शुच कर दोकिज़ जानुच वह और तकप decor now ने ऐसे हजारों ड्रोन लांच किये हैं और यह बिल्कुल एक लोकस्ट की तरह एक बहुर की तरह आपके उपर आके अटाक करेंगे यह चमता हमास के पास है और हमास के पास अंडर वाटर ड्रोन की जो आपने जिक्र की मैं दस दिन पहले इसके बारे में बात कर रहा था तो मारकोस के साथ या फिरीन कमांडोस के साथ या फिर मरीन, युएस मरीन के साथ आप कंपेर कर सकते हैं इस तरह की ट्रेनिंग उनको इरान ने प्रवाइड किया हुआ है लेकिन गौरव एक बहुत ही महत्पून सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था सारे जो मुस एडिशिक्स एटी के बाद एक दुसरे के खिलास है हुआ हम जानते ही हैं चैस उनी कही मिल जाते है तो एक दुसरे को मानने बतुल आते हैं लेकिन उनके बीच में भी अभी एक ता नजर आना शुरू हो गया है और जो लफज हम सुनते हैं तेरा मेरा रिश्ता क्या लाह तो यह जो अगर हुआ तो यह सब लोग अपना पैसा जोकेंगे, टेकनालोजी जोकेंगे, यह इसराइल के लिए, इसराइल नुकलियर फेसिलिटी के लिए, वेस्टरन वर्ल्ड के लिए और सारी दुनिया के लिए बहुत बड़ा खत्रा है. आपने जो बात कही ना कि इसरेल की नुकलियर फेसिलिटीज के लिए यह बहुत बड़ा खत्रा है, तो जड़ा हम अपने दर्शकों को दिखा देते हैं कि वो नुकलियर फेसिलिटीज हैं कहां कहां, इसरेल में किस-किस जगा पर नुकलियर फेसिलिटीज हैं जिनको हमास, ह इस तरह निशाना बना सकते हैं। पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमालू बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाइल मारकर चिंता और बढ़ा दी है और जिस तरह से हम लगातार देख रहे थे कि रूस और यूकरेन वार में वो परमालू दुरगटना होन नौर्थ गाजा में जबालिया रेफुजी कैमप पर हुए हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं इबराहिम बियारी 7 अक्टूबर को हुए हमले में शामिल था लेकिन सरेंडर नहीं करने पर इस्रेली फोर्स दे उसकी लोकेशन पर टारगेटेड अटाक किया। इबराहिम बियारी तो मारा गया लेकिन उसमें और भी लोग मारे गये। इस अटाक के बाद जो हालात हैं उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी तो हालात और विद्वण सक होंगे। अर्दवान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी। हलाकि साओधी अरब ने कहा है कि युद रुके तो इस्रेल से रिष्टे सामाने करेंगे। तो मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है। आईए इससे पहले कि हम अपने मेमानों से इस पर बात करें आपको कुछ तस्वीरे दिखा देते हैं। जबालिया कैम्प में तीन मिनट में पचास लोगों की मौत हो गई जिसको लेकर पूरी दुनिया में अब इसरेल के खिलाफ घुसा दिख रहा है। यह उसी जबालिया कैम्प की तस्वीरे हैं जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहां पर उसी मलमे में उसी आग के बीच लोगों को ढूंटे हुए। ड्रॉय वुल्फ और सार्जेंट लेवी लिफशिड्स की मौत की बात मानी थी और आज नौ अन्य सैनिकों की मौत पर उन्होंने महर लगाई हैं। और सार्जेंट द्रोई दावी ये सैनिक 11 सैनिक इसरेल ने खोए हैं। की वार है और जाहिर सी बात है वार में कहा था इसरेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं। लेकिन हमास को छोड़ेंगे नहीं। लेकिन फिर से अपने कोर मुद्व पर आएं। हमास के फेवर में खुल कर कभी नहीं बोला है। और इस वार में भी साओधी अरेबिया ये सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह ये युद्ध थमें। तो वो फिर से अपने USA का जो नजदीक आने का एक एजेंडा था उसका वो आगे बढ़ा सके। और सिर्फ साओधी अरेबिया नहीं जितने भी आसपास के देश हैं। जॉर्डन ले लें, इजिप्ट ले लें। देखिए इनका एजेंडा क्या था इसराइलियों का कि किसी भी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको इजिप्ट में धकेल दिया जाए। तो ये पूरी तरह से गजा पट्टी खाली हो जाएगी, once and for all ये settle हो जाएगा। लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ। यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाते थे। लेकिन साओधी अरेबिया का सबसे बड़ा objection है कि हमास Muslim Brotherhood का पार्ट है, जो Muslim Brotherhood एक तरह से Islamic Democracy पूरे वेस्टेशिया में चाता है और वो इजिप्ट उसका अड़ा है और इसी तरह जितने भी तरह… या आपने पैरिस में देखी लेकिन अब यहुदी धर्म मानने वालों के खिलाफ वहां हिंसक घटनाय बढ़ रही है, उनके खिलाफ समाज में उनको वहां पर जलील करने की घटनाय बढ़ रही है, उनके खिलाफ हेट क्राइम दिख रहे हैं, आप देखिए गाजा में जे घरों पर डेविड स्टेंसल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहुदी आस्था, धर्म, परंपरा और राजिका प्रतीक है, यानि वो मार्किंग कर रहे हैं, यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहुदी रहता है कोई, यानि वो यह बताने की कोशिश कर रहे है कि ये यहुदी है अब वो मार्किंग किस ले करने हैं आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं जो लंडन में हो रही है जो नियॉक में हो रही है जो लोस एंजलेस में हो रही है ये ये मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है लेकिन जिस हेट क्राइम क 353% का इजाफा हुआ है कैसे आपको बताता हूँ 2022 में 15 घटनाय सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए अब यही हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाय 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच यान 2022 में 42 घटनाय रिपोर्ट हुई थी वो अब बढ़कर 101 हो गई है यानि यह 140 फिजदी जादा है लेकिन कमपैरिजन कोई नहीं है यहूदी धर मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख रहा है इन आकलों में गाजा की जंग हर दिन भीचन होती जा रही है इस युद्ध के बीच दो बहुत बड़े सवाल पैदा होते दिख रहे हैं पहला क्या गाजा के लिए दुनिया भर के मुसल्मान एक होंगे और दूसरा क्या इस रेल में मचेगा परमाडू घमासान यह दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूने की कोशिश करेंगे क्योंकि यह दो बहुत बड़ी खबरें हैं लेकिन गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की होल मची हुई है पहले इसकी बात करते हैं इन देशों में एक ब सन्युक्त सेना बनाने के लिए तुर्किये अपना योगदान भी देने को तैयार है जाहिर है एरदोण की इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम देश करना है तुर्किये के राश्टरपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्प से जल्प रोकने की उन्होंने गाजा मेजरेल के युद्ध परादों में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरो भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाब तो आईए आपको बताते हैं कि रेसब तैयब अर्दोवान है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है जरा बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्क्रपती चुने गए हैं इससे पहले वो अर्दोवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं तुर्किये पर लंबे समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आतातुर्क के रिकॉर्ड को तोल चुके हैं अर्दोवान दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोवान की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्कीय नहीं इरान भी गाजा की जग में इस्रेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को लामबंद करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्कीय और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूरती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सर्वोच निता ने मुस्लिम देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान की अपील कर रहे है क्या ये वाकई हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वाइर क्या अनाउंस्मेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया जिस तरह से हुटी, हेजب اللہ, हमास सब एक साथ इसरेल को निशाना बना रहे हैं क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुस्लिम देश अब तुर्किय या इरान की अपील मान कर साथ आएंगे ये एक बहुत बड़ा सवाल है और अगर आते हैं तो पिर इस जंग का क्या रूप हो जाएगा ये बहुत डराम ना हो सकता है इसी बीचे एक बड़ी ख़बर इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला खामने की धंकी घाजा पर इसलामिक देशों को फैसला करना होगा इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे यहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहुदी देश से आर्थिक सयोग बन करें इसलामिक देश ये इलान ने कहा है इसे बीच इजरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का अख़डा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इसरेल के हमले में गाजा में मौत का अख़डा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते खूती मिसाइल का विनाशक यहाँ पर आपको दिखाते हैं खूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटैक करने की कोशिश कर रहा इसरेल पर चाहे वो मिसाइल हो ड्रोन हो एरक्राफ्ट हो उसको पल भर में खाक कर सकता है यह उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखिए इस पर बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पैंधाल मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट नेयर जनरल संजय कुलकरनी है अस डिफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मेरे साथ ग्रूप कैप्टन विनोद आउकस्टीन है और विनोद आउकस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और मेरे साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनरल कुलकरणी मैं आप से शुरू करूँ गाजा में हम सुरंगे दिका रहे हैं हेजबुला की सुरंगे दिखा रहे हैं इन ऋरंगों का क्या वक्त आ चुका है जिस तरह से इसऍ्रेल की सेना वहां घुसी है अब फाइनल जो लड़ाई है इन सुरंगों मी लड़ी जानी है आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा और मैं इस मॉडल के जरीए भी आपको बढ़ाने की कोशिश करूँगा यह जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है यह उस इलाके को दर्शारा है जो गाजा पत्ती है और यह जो हरी आप देख रहे हैं यह गाजा पत्ती जो तक्री किलोमेटर का जाल बिचा रखा है यही कारण है कि जब हमास ने हमला किया साथ अक्तूबर को तो हमास को यह लगए लगा कि इस्रेएल जो है थुरंत करेगा और वो इनको जो जाल बिचा रखा है इन्होंने सुरूंगों का उस पर फच जाएगा और उस फचने के बाद इसराइल जो हार माननी पड़ेगी इसराइल को लेकिन शायद उसको इस बात के अहसास थे हुआ कि इसराइल ने जो है थोड़ा बहुत जो तमाचा लगा उस तमाचे के बाद जो दो तिन दिन इसराइल ने लिए अपने आपको समारने के लिए उसके बाद जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरे जो सुरंगे बिचा रखी है उस सुरंगे की जो लड़ाई है वो वाके बहुत बहुत खतरनाक है और इसलिए जो मलबा बन रहा है दबा करके जो फारिंग हो रही है गाजा पट्टी के उपर उसका मकसद ही है इस सुरंगों का जो एंट्री है एक्जिक पॉइंट है उसको बंद किया जाए गैस का इस्तिमाल किया जाए किस इस तरीके से उन लोग और जो आप कह रहेते हैं बहुत बढ़ी आपने कहा कि क्यों नहीं गाजा पट्टी के लोग इंदर चले जाते हैं जिस जो शुरंगे हैं उनका जो लोजिस्टिक सस्टेनेंस है वो उनके पचास एक हजार लोगों के लिए है चाहे वो दो मेने के ल बना हैby लंबी लडाई किकि रहे तो फिर आप देखेंगा यू उधर भी और एक एक चीज हम बता रहे हैं कि यहां से शुरू करें जो कि यह नॉर्थ गाजा है और यहां से देकर साउथ गाजा तक की बीच का जो यह हाईवे हम आपको दिखा रहे हैं जो में में पॉइंट्स हैं जो कैम से जो गाजा में प्लांट्स हैं जो यहां पर यह जबालिया आगस्टिन एक चीज मुझे बताइए क्योंकि अब हम कह रहे हैं कि हूती भी आ रहा है हम कह रहे हैं यहाँ पर अब दूसरे तो तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ मुझे बताया जा रहा है क्योंके पास जाओंगा लेकिन हमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रति सहानुभूती है और यह अक्रोस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्किये यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए हैं तो वो इसलिए भी गए हैं कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हलाकि इरान और तुर्की में बिल्कुल नहीं पड़ती उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ है कि एक मत्यक के है पूरे इसलामिक वर्ल्ड में कि फिलिस्तीन की समस्या को आगे बढ़ाया जाए और उसको एक वजन दिया जाए उसमें वो हमास को ही नहीं बलकि इसराइल के खिलाव भी है और पब्लिक ओपिनियन भी उनके साथ है ऐसा नहीं है लेकिन वो कितना सहयो करें हो कि इस समय सिर्फ इरान उनके साथ खड़ा है तुरकिये या कतर या साओधियरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे है जो आपने तीनों एच बताए हमास, हूती और हेजबॉला ये तीनों इरान समर्थी थे हैं और तीनों इरान के समर्थन में यहाँ पर जो भी अटैक हो वो करते हैं ये येमन नहीं है तो आप समझ सकते हैं पूरा इसलामिक वर्ल्ड इस समय साथ हैं लेकिन जब बात होगी कि एक्चुली इंटर्वीन करना है तो कोई सामने नहीं आएगा अब तक जितने भी इसलामिक कंट्रीज हैं उन्होंने सिर्फ इनको बर्गलाया है कि किसी ने इनको ये नहीं बताया कि देख में एक स्पीच में कहा था कि दोस वोंट थौर्ट थौर्ट थी पॉसिबिलिटी अफ पैलिस्टीनियन स्टेट शुड सपोर्ट इस ट्रेंग्ण अफ़मास और ये नियु यॉर्क टाइंट में है आप बात कर रहे हैं इसका मतलब 2019 में आप कंफर्म करिएगा इसको 2009 में 2019 में हमास को सपोर्ट करने की बात नेतनियाओं ने कही थी आप ये कह रहे हैं बिल्कुल हमास को सपोर्ट नहीं इग्नोर करने के लिए कि उनको फंड आने दीजिए उनको सपोर्ट मिलने दीजिए ये हमारी पार्ट अफ स्ट्रेटीजी है यानि उनकी इंटेलिजेंस फे अब खूती के पास क्या वो बाइस सो तईस सो किलो मीटर तक जाने वाली मिसाइले हैं क्योंकि ये खूती को अकर यमन से मारना है तो इस रेल तक करीब इतनी दूरी है सर और इसी बीच आप देखे आपको मैं दिखाता हूँ कि कैसे ड्रोन्स का आटैक भी लगातार करने की धमकी दे रहा है खूती फूती ये कह रहा है कि हमारे पास अपनी पूरी ड्रोन ब्रिगेड है और वो ड्रोन ब्रिगेड का अरोने एक एनिमेशन वीडियो भी जारी किया वो वीडियो भी जारी जो किया वो वीडियो भी मैं आपको दिखाऊँगा लेकिन अब तक गाजा पर 11,000 हमले हो चुके हैं 11,000 हमले हो चुके हैं अब तक और अगर आप 25 दिन तो किया 26 वा दिन है 25 दिन का एवरेज निकालें तो ये करीब 440 हमले रोज का हिसाफ बैठता है एक 41 वाई 10 की पटी पर 440 हमले रोज और उसके बावजूद भी 11,000 हमलों के बावजूद भी हमास जो है वो टिका हुआ है नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है एक तरफ हूती हमास और हिजबुल्ला है दूसरी तरफ भी आईडियाफ है और ये इरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ खड़े दिख रहे हैं लग रहा है कि ये एसकेलेट हो रहा है और उसका असर भारत पर भी बहुत जबर्दस्त होगा क्योंकि तेल के जो कीमते हैं इतनी उचाई पर पहुंचेंगे ये तो आपने जो बात कईसर इतनी समझ में आती तो शायद लोग वॉरी नहीं करतें लेकिन देखिए इसी बीच गाजा पर इसरेली बम देखिए गाजा पर इसरेल के बम आपको दिखा रहा हूँ मैं है कैसे गाजा पर दिन हो या रात हो या शाम हो कैसे इसरेल लगतार बंबारी कर रहा है ये उसकी तस्वेरें Mount ये गाजा के लोगों को बिलकुल सोने नहीं देती होगी क्योंकि जिस तरह से यहाँ पर बंबारी हो रही है हजारों लोगों की ओध Abigail और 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 हजारों लोगों तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इस्रेली सिना ने हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन दक्षणी गाजा के कुछ हिसों में ये रिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उत्री गाजा के उन इलाकों को मैं दिखाता हूँ यहाँ पर अल्ट्रा मॉडर्न ग्राफिक्स के जरीए यह 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उत्री गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सि पुटी, जुहूर, अद्दीक, और अल-मुगर्का में, सर यह देखिए, यहाँ ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, यह सारे लाखे हम बता रहे हैं, 3D ग्राफिक्स सर, आप वो उसको, यह जो आ रहा है, यह यह जो आ रहा है, यहाँ पचीस अक्टूबर के बाद भारी तब गाजा, और गाजा में, सिटी, यह जो इलाका है, तक्रीबन आप लगा लेजी, 20 किलोमेटर और 10 किलोमेटर, यानि कि 200 स्क्वेर का यह इलाका है, इस पे तक्रीबन 12 लाख लोग रहते हैं, और यही एक इलाका है, जो काफी डेवलप्ट है, और जो दक्षिन भाग है, जि यह जो इलाके हैं, इनको हमास ने यूमन शील्ड बना रखा है, जिससे कि जितने भी पैलस्तिनिन्स हैं, वो यूमन शील्ड है, अब देखें जब दक्षिन कभी आ गया, अब यहां पर उत्तर की बात कर रहे थे, अब दक्षिनी गाजा में बरबादी का मनजर आप देख रहे हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर, तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि नौर्थ गाजा से इसरेल ने कहा कि पलायन करना है, इसलिए साउथ गाजा की तरफ जाओ, लेकिन अब तो हमने साउथ गाजा पर भी हो रहे हैं, अब शुरू होगा Humanitarian Assistance के लिए उन्होंने कहा था कि सारे कि सारे Northern गाजा से Southern गाजा में जाईएगा, वो लोग गए नहीं, पलायन उन्हें क्या ने, क्योंकि एजिप्ट किसी को नहीं आने दे रहा है, तो क्योंकि पूरी गाजा पट्टी के साथ दो ही देश हैं, एक इसरेल और दूसरा है इ गाजा के लोगों के लिए क्योंकि चार्श साउथ हो या नॉर्थ हर तरफ हमले शुरू हो रहे हैं, बिल्कमें आपके पास आऊं लुक्से पहले मैं यहाँ पर कुछ और बडी ख़बरे दिखाना चाहता हूं, देखें, हमास को खत्म करने के लिए इसरेल को तीन मोर्चो सिस्टम ने इस हमले को नाकाम कर दिया, खूती विद्रोयों के निशाने पर इसरेल के परमाडू बेस थे, लेकिन खूती विद्रोयों की तीसरी बार इस तरह की हिमाकत उनकी फेल हुई, और यह इशारा कर रही है कि गलती से अगर इसरेल के किसी आटमी बेस पर कोई मिसा मिसाइल गिरती है, तो इसरेल की धरती से मिडल इस्ट में निउकलियर तबाही बढ़ जाएगी, यह 2000 किलो मिटर, 200 किलो मिटर तक की मिसाइल हूती के पास होना, यह भी एक सवाल है अपने आप में, चर्चा जब इसरेल के आटमी बेस की हो रही है, तो यह भी बता देते ह कि इसरेल में कहां कहां परमाणू केंदर हैं, जो हुती और हमास के टार्गेट पर हैं, डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंदर है, जहाँ प्लूटोनियम उतपादन किया जाता है, अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है, यहां परमाणू वार हेड और सुरंगे हैं, इसके अलावा फार जेखरिया, नाहल सोरेक, योधेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं, जो हमास और हुती के टार्गेट पर हैं, हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाणू ब अमेरिका ने भी इसरेल को सैने साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी हैं, सिर्फ 24 घंटे में अमेरिका से मध्यपूर्व तक C-17A ग्लोब मास्टर 3rd की 53 उडान और C-5M मिलिटरी ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट की साथ उडाने देखी गई हैं, अमेरिका ने तरह से उसको मदद कर रहा है, मेरे साथ ग्रूप्त करटन विनोद आउगस्टीन है, मैं उनके पास जाओ, उससे पहले आपको एक तस्वीर दिखाता हूँ, गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद्ध कैसे चल रहा है, यह आप देखिए, गाजा के भीतर जमीन पर इस स्टेज के बाद अब यहाँ पर जमीन के पर और यह ऑपरेशन बढ़ जाएंगे, और इसरेल की सेना जो अभी तक एर स्ट्राइक कर रही थी, जो अभी तक रॉकेट मार रही थी, या टैंकों से गोले मार रही थी, वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लड़ा यह तस्वीर हमास की ताकत बया करती है और इस लड़ाई की इंटेंसिटी आपको बताती है, यह तस्वीर बताती है कि हमास ने कैसे वहाँ पर पिन पॉइंट अटैक किये हैं, यह मिसाइल हाईवे के दाइवाई भी गिर सकती थी, लेकिन बिलकुल एक हाईवे पर इस तर कि मिसाइलें उनके पास है, आइरन डोम को भेदने वाले रॉकेट उनके पास है, अभी हमने आपको दिखाया था कि कैसे आटर्मी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हुटी, तो आएए जल्दी समय आपको दिखा देता हूं कि कहां कहां हमास और हुटी के यहां हमास और हुती के निशाने पर कौन कौन से परमालू ठिकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हत्यार का इस्तमाल करके पूरी दुनिया को चौका दिया हमास ने पहली बार अंडर वाटर ड्रोन या यू कहे कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल असफ गाइड़ टॉर्पीडो इसमें वार हिट ले जाने की शमता है हमास का अल-असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले चोटा जरूर है लेकिन इसरेल में कम दूरी के हमले के लिए माहिर है लेकिन जब इस तरह के हत्यारों की इसरेल के पास कार्ड की बात होती है तो इजरेल ने पहली बार Arrow 3 Defense System का इस्तमाल कर बताया दुन्या को कि उनके पास किस तरह का हत्यार है इसकी खास्यत यह है कि यह पहले Long Range की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके Warhead को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोल कर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो Group Captain Winode Augustine आप तो इनी सब चीजों के माईर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिगेट का यहां पर वीडियो जारी करके बहुत बढ़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार है दो-दो-हजार किलो मीटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइले और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बढ़ी है सर बिलकुल निसंदे गौरव एंड मैं इंपक्त मैं किताब ही लिख रहा हूं हम द्रोन बनाते हैं आप जानते ही हैं ड्रोन फेस ऑफ द वार जो आगे वाने आने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पलट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट टु आप देखिए मेरे हाथ में यह ड्रोन है देखिए इसका साइस और यह कम से कम ने तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कारगर ड्रोन बन जाता है अब देख रहे हैं मेरे अब रशन यूकरेन वार में देख आते हैं स्वार में और यह बना हूआ है देखिएगा यह बना हुआ है प्लस्टिका मेराम डाशेमा… arrive यह गयता वी प्लस्टिक है फाइटर जहाज लाउंच कर सकता है एक फॉर्टीन टॉमकैट या एक 15 स्वाइक इगल ने एक 18 ने ऐसे हजारों ड्रोन लाउंच किये हैं और ये बिल्कुल एक लोकस्ट की तरह एक बहुर की तरह आपके उपर आके अटाक करेंगे ये चम्ता हमास के पास है और हमास के पास ये भी information है कि मिजट सब्मरीन भी हैं जो हमास के जो नेवल टर्रेरिस्ट हैं जो अंडर वाटर टर्रेरिस्ट हैं वो मार्कोस के साथ या फिरीन कमांडोस के साथ या फिर मरीन, US मरीन के साथ आप कंपेर कर सकते हैं इस तरह की ट्रेनिंग उनको इरान ने प्रवाइड किय हुआ है लेकिन गौरव एक बहुत ही महत्पून सवाल आपने शुरू में उठाया था वो था सारे जो मुस्लिम गॉल्ड और इस्लाम के जो लोग हैं अगर ये एकठा आ गए तो क्या होगा ये बहुत ही महत्पून सवाल क्यूं क्यूं है क्यूंकि अभी शिया और सुनी क एक ता नजर आना शुरू हो गया है और ये जो लब्ज हम सुनते हैं तेरा मेरा रिष्टा क्या लाई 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 इनला ये जो अगर हुआ तो ये सब लोग अपना पैसा जोकेंगे टेक्नालोजी जोकेंगे ये इसरायल के लिए इसरायल नुकलियर फेसिलिटी के लिए वर्ल्ड के लिए और सारी दुनिया के लिए बहुत बड़ा खत्रा है परमानु वार हेड और सुरंगे हैं इसके लावा फार जेखरिया नहल सोरेक योदेफट तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमानु सेंटर हैं ये इसरेल के नक्षे पर आप देख सकते हैं उपर से लेकर नीचे तक ये निकलर फेसिलिटीज हैं जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमानु बेस को निशाना बनाया था और अब हूती ने भी बलेस्टिक मिसाइल मार कर चिंता और बढ़ा दी है और जिस तरह से हम लगातार देख रहे थे कि रूस और यूकरेन वार में वो परमानु द हम असान मत जाएगा नौर्थ गाजब में जबालिया रेफ्यूजी कैम्प पर हुए हमले को लेकर दुनिया भर में सवाल उठ रहे हैं क्या हुआ जबालिया कैम्प में देखे जबालिया रेफ्यूजी कैम्प यहां पर इस्रेल की बंबारी हुई जिसमें 50 लोग मारे अ्पम करने पर इस्रियली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टारगेटी किया इबराइम ब्यारी तो उसे सरेंडर का कई Already आटक किया इस अटैक के बाद जो हाला थे उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी तो हालात और विद्वनसक होंगे एर्दोवान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी हाला कि साओधी अरब ने कहा है कि युद रुके तो इसरेल से रिष्टे सामाने करेंगे तो मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है आईए इससे पहले कि हम अपने मेमानों से इस पर बात करें आपको कुछ तस्वीरे दिखा देते हैं जबालिया कैम्प में तीन मिनट में पचास लोगों की मौत हो गई जिसको लेकर पूरी दुनिया में अब इसरेल के खिलाफ घुसा दिख रहा है यह उसी जबालिया कैम्प की तस्वीरे हैं जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहाँ पर उसी मल्मे में उसी आग के बीच लोगों को ढूंटे हुए तो यह जबालिया कैम्प हमने आपको कल मैप दिखाया था उपर नौट गाजा की तरफ है और वहाँ पर यह हमला हुआ है गाजा में इसरेल के जमीरी हमले के बाद इसरेली सेना ने पहली बार अपने 11 सैनिको की मौत की बात मानी है IDF ने मंगलवार को अपने दो जवान सारजेंट ड्रॉय वुल्फ और सारजेंट लेवी लिफशिड्स की मौत की बात मानी थी और आज 9 अन्य सैनिकों की मौत पर उन्होंने मौर लगाई है यह सैनिक हैं कारपूरल आसिफ लॉगर यहाँ पर लेटेन एरियल रीच इसके अलावा सारजेंट हिलेल सोलमन इसके अलावा आप देख सकते हैं सारजेंट आदी दानन, सारजेंट आदी लियोन, सारजेंट इरेज मिशलोव्सकी, कारपूरल लियोर सिबिनोविड्स यह तमाम जो सैनिक, कारपूरल इदो ओवादिया और सारजेंट द्रोई दावी, यह सैनिक, 11 सैनिक इसरेल ने खोए हैं हलाकि वार है और जाहिर सी बात है, वार में कहा था इसरेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं लेकिन हमास को छोड़ेंगे नहीं, लेकिन फिर से अपने कोर मुद्धे पर आएं प्रोफेसर मेताब सिंग, साओधी अरब जब यह कह दे कि हम वार खतम हो तो इसरेल से सामान रिष्टे कर लेंगे, तब तो यह बताता है कि मुस्लिम वर्ल्ड में एक राइड नहीं है इ आपको इस बात से अंदाजा रहेगा कि साओधी अरेबिया अभी तक हमास के फेवर में खुल कर कभी नहीं बोला है, और इस वार में भी साओधी अरेबिया यह सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह यह युद्ध थमें, तो वो फिर से अपने USA का जो आने का एक एजेंडा था उसका, वो आगे बढ़ा सके, और सिर्फ साओधी अरेबिया नहीं, जितने भी आसपास के देश हैं, जॉर्डन ले ले ले, इजिप्ट ले ले, इनका एजेंडा क्या था इसराइलियों का, कि किसी भी तरह गजा पट्टी को खाली कराके इनको इ जो मुस्लिम ब्रदर हूड एक तरह से इस्लामिक डिमॉक्रसी पूरे वेस्टेशिया में चाहता है, और वो इजिप्ट उसका अड़ा है, और इसी तरह जितने भी लेकिन आपने एक बड़ी बात कही कि जनता और उनके जो नेता उनमें एक राए नहीं है, लेकिन कुछ ऐ ऐसे देश हैं, जहाँ पर सरकारें चाहें एंटी इस्रेल ना हो, लेकिन एंटी समेटिजम घटनाए वहाँ पर बहुत बढ़ गई है, और मैं चाहता हूँ कि मैं अब अपने वीवर्स को यह दिखा हूँ, उसके लिए मुझे आपर गोप्रो, आपर स्टूडियो जाना प बढ़ रही हैं, उनके खिलाब हेट क्राइम दिख रहे हैं, आप देखिए, गाजा में जेल और हमास की जंग के बीच दुनिया भर में यहूदी विरोधी घटनाए अचानक बढ़ गई हैं, अमरिका के लॉस एंजलेस, ब्रिटन के लंडन, चीन में सोशल मीडिया पर इस यानि वो मार्किंग कर रहे हैं, यानि वो बता रहे हैं कि ये घर जिसमें यहूदी रहता है कोई, यानि वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये यहूदी है, अब वो मार्किंग किसले कर रहे हैं, आप इन घटनाओं से अंदाजा लगा सकते हैं, जो लंडन में हो रही है जो नियॉयोंक में हो रही है जो लॉस एंजलेस में हो रही है यह मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है लेकिन जिस हेट क्राइम के मैं बात कर रहा हूँ गाजा में इसरेल 353% का इजाफा हुआ है कैसे आपको बताता हूँ 2022 में 15 घटनाए सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए अब यही हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच यानि करीब साले 1300% का इजाफा हलाकि मुसल्मानों को भी निशाना बनाए गया है उनके खिलाफ भी घटनाएं हुई है इसी दर्मियान 1-18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी वो अब बढ़कर 101 हो गई है यानि ये 140 फिजदी जादा है लेकिन कंपारिजन कोई नहीं है यहूदी धर्मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है ये दिख रहा है इन आक्टूबर के लिए दो बहुत बढ़े सवाल पैदा होते दिख रहे है पहला क्या गाजा के लिए दुनिया भर के मुसल्मान एक होंगे और दूसरा क्या इसरेल में मचेगा परमारू घमासान ये दो सवाल आज अपने इस शोब में हम उठाएंगे और इनका जवाब ढूनने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये दो बहुत बड़ी खबरे हैं लेकिन गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की होल मची हुई है पहले इसकी बात करते हैं इन देशों में एक बड़ा नाम है तुर्किये का जिसके राश्ट्रपती रेसेप तैयप अर्दोगन ने इसरेल के खिलाफ बहुत बड़ी बात कह दी है तुर्किये के राश्ट्रबती ने मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ मिलकर जंग लडने को कहा है उन्होंने अपील की है, इतना ही नहीं, एर्दवान ने तो यहाँ तक कह दिया कि इसरील के खिलाब सन्यूक्त सेना बनाने के लिए तर्किय अपना योगदान भी देने को तैयार है जाहिर है एर्दवान की इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम देश करना है तुर्किये के राश्ट्रपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्ब से जल्ब रोकने की अपील भी की है उन्होंने बेहत सक्त लहजे में कहा कि ऐसा लगता है कि इसरेल ने अपना आपा खो दिया है एर्दवान ने इसरेल को युद्ध अपरादी बताते हुए उसे इनसाफ के कटगरे में खड़ा करने की बात भी की है उन्होंने गाजा मेजरेल के युद्ध परादों में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरोब भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाब तो आईए आपको बताते हैं कि रेसब तैयब अर्दोवान है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है जना बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्क्रपती चुने गए हैं इससे पहले वो अर्दोवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं तुर्की पर लंबे समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आतातुर्क के रिकॉर्ड को तोड़ चुके हैं अर्दोवान दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोवान की चाहत है कि वो मुसलिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बावजूद उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्कीय नहीं इरान भी गाजा की जग में इस्रेल के खिलाफ मुसलिम देशों को लामबंद करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्कीय और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला अली खामनेई ने कहा है कि फौरन गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूर्ती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही ईरान के भी सरोच निता ने मुस्लिम देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्कियों और इरान का अपील कर रहे हैं क्या ये वाकई हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वार क्या अनाउंसमेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया ये बहुत डराम ना हो सकता है इसी बीच एक बड़ी खबर इरान के सुप्रीम लीडर आयातुल्ला खामने की धंकी घाजा पर इसलामिक देशों को फैसला करना होगा इसलामिक देशों को इजरेल के हमले रोकने होंगे यहूदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंकरना होगा यहूदी देश से आर्थिक सयोग बंकरें इसलामिक देश ये इरान ने कहा है इसे बीच इजरेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का आख़़ा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इजरेल के हमले में गाजा में मौत का आख़़ा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते हूती मिसाइल का विनाशक यहां पर आपको दिखाते हैं हूती जिस तरह से लगातार यमन से मिसाइल अटैक करने की कोशिश कर रहा है इसरेल पर यह है इसरेल का वो एर डिफेंस सिस्टम जो उसकी मिसाइलों को लगातार कभी अमरिका तो कभी इस्रेल उसकी मिसाइलों को हवा में ही बरबाद कर दे रहे हैं ये इस्रेल का डिफेंस सिस्टम है एर डिफेंस सिस्टम जो आस्मान से आने वाले किसी भी खत्रे को चाहे वो मिसाइल हो, ड्रोन हो, एरक्राफ्ट हो उसको पल भर में खाक कर सकता है यह उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है और देखिए इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पैंद है मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट ने जनरल संजय कुल करनी है इस डेफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मेरे साथ ग्रूप कैटन विनोद आगस्टीन है और विनोद आगस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और आपने साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनल कुलकरणी इन सुरंगों का क्या वक्त आ चुका है जिस तरह से इसरेल की सेना वहां घुसी है अब फाइनल जो लडाई है इन सुरंगों में लडी जानी है आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा और मैं इस मॉडल के जरीए भी आपको बढ़ानी की कोशिश करूंगा यह जो बढ़िया मॉडल आपने बनाया है यह उस इलाके को दर्शारा है जो गाजा पट्टी है और यह जो हरी आप देख रहे हैं यह गाजा पट्टी जो तक आप सो किलोमेटर का जाल बिचा रखा है यही कारण है कि जब हमास ने हमला किया साथ अक्तूबर को तो हमास को यह लगा कि इस्रेल जो है तुरंट हमला करेगा और वो इनको जो जाल बिचा रखा है इन्होंने सुरूंग का उसमें वो फश जाएगा और उस फशने के जो तमाचा लगा उस तमाचे के बाद जो दो तिन दिन इस्रेल ने लिए अपने आपको समार दे के लिए तो उसके बाद जो वक्त लगाया है और अब आप देखते हैं कि पूरे की पूरी जो सुरंगे दे बिचार रखी है उस सुरंगे की जो लड़ाई है वो वाकि किया जाए गैस का इस्तिमाल किया जाए किस तरीके से उन लोग जो आप कह रहे थे बहुत बढ़ी आपने कहा कि क्यों नहीं गाजा पट्टी के लोग इंदर चले जाते हैं जिस जो सुरंगे हैं उनका जो लोजिस्टिक सस्टेनंस है वो उनके पचास एक हजार लोगों के ल लेकिन सर मार तो रहा है हमास और मर रहा है आम फलिस्तिनी ये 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 देखिए सबस्यादा कैजूल्टी तो उन लोगों की हो रही है अब वो हमास के लड़ाके है या नहीं ये तो नहीं मालूम लेकिन ऐसा जैसा कि हमास कहता है ये आम लोग है जिनको इज्रेल मार रह और एक एक चीज हम बता रहे हैं कि यहां से शुरू करें जो कि यह नॉर्थ गाजा है और यहां से देकर साउथ गाजा तक यह बीच का जो यह हाईवे हम आपको दिखा रहे हैं जो में में पॉइंट्स हैं जो कैम से जो गाजा में प्लांट्स हैं जो यहां पर यह जबालिय एक चीज मुझे बताईए क्योंकि अब हम कह रहे हैं कि हूती भी आ रहा है हम कह रहे हैं यहाँ पर अब दूसरे तुर्किये और इरान तमाम मुस्लिम देशों से अपील कर रहे हैं कि आप लोग आओ चाप्टन आउगस्टीन मुझे बताया जा रहा है क्टन विनोद आउगस्टीन डिस्कनेक्ट होका है मैं उनके पास जाओंगा लेकिन हमताब जी मुस्लिम देश कैसे मानेंगे क्या यह आपको लगता है इसलामिक वर्ल्ड में फिलिस्तीन के प्रती सहनुभूती है और यह अक्रॉस जो डिवाइड है इसलामिक वर्ल्ड में उसके अलावा है जिस तरह आपने देखा अभी आपने बताया इरान और तुर्किये यानि इरान के विदेश मंत्री इस समय तुर्की गए हैं तो वो हैं कि हमास को कैसे एनफोर्स किया जाए या फिलिस्तीन के डिमांड को कैसे आगे बढ़ाया जाए हाला कि एरान और तुर्की में बिल्कुल नहीं पड़ती है उनका आपस में बहुत डिवाइड है लेकिन सबसे बड़ी बात यहां है कि एक मत्यक के हैं पूरे इसलामिक व तुर्किये या कतर या साओधे अरेबिया डिप्लोमाटिकली सपोर्ट कर रहे हैं जो आपने तीनों एच बताए हमास हूती और हेजबॉला यह तीनों इरान समर्थी थे हैं और तीनों इरान के समर्थन में यहां पर जो भी अटैक हो वो करते हैं यह येमन नहीं है तो इनको यह नहीं बताया कि देखो एक सोलूशन जो है एक शांतिपूर्ण हल धूना जाए उसका उन्होंने कभी एमफेसाइज नहीं किया और इसको इसराइल की पॉलिटिक्स ने भी सपोर्ट किया है अगर आप मुझे एक मिनट का समय दें तो 2019 में ने अपने सेंटर राइ अगरी अगरेमत जी सब्सक्राइब करता है और यह न्यूर्ट टाइम्स में हें हमास को सपोर्ट करने की बात नेतन्यावन हैं कही थी आप यह कह रहें बिल्कुल हमास को सपोर्ट नहीं इग्नोर करने के लिए कि उनको funds आने दीजिए, उनको support मिलने दीजिए, यह हमारी part of strategy है, यानि उनकी intelligence failure जो दिखा रहे हैं, वो शायद intelligence failure नहीं है, उनको पता था कि यह attack होने वाला है, इतने बड़े सुरंग बने हैं, एक विस्फोर्ट होने वाला है, उसको इग्नोर किया इसरेल की सरकार पर सवाल उठा दिये, सर, वहाँ पर 1400 लोगों की मौत हो गई है, एर्दवान जो कह रहे हैं, वो तो बात की बात होगी, यान नेतनियाओं का फिर यहाँ पर इनसाफ करना लोग शुरू कर देंगे, मैं आऊंगा इस पर, जनर्र कुलकरनी इस पर बात करें कि किस तरह से यह मिसाइले यहां से निकल रही हैं, अब हूती के पास क्या वो 2200-2300 किलो मीटर तक जाने वाली मिसाइले हैं, क्योंकि यह हूती को अकर यमन से मारना है तो इस रेल तक करीब इतनी दूरी है सर, और इसी बीच आप देखे, आपको मैं दिखाता हूँ कि कैस इसे ड्रोन का अटैक भी लगाता करने की धमकी दे रहा है हूती, हूती यह कह रहा है कि हमारे पास अपनी पूरी ड्रोन ब्रिगेड है, और वो ड्रोन ब्रिगेड का अरो ने एक एनिमेशन वीडियो भी जारी किया, वो वीडियो भी जारी जो किया, वो वीडियो भी मैं को दिखाऊंगा लेकिन अब तक गाजा पर 11,000 हमले हो चुके हैं अब तक और अगर आप 25 दिन को किया 26 दिन है 25 दिन का एवरेज निकालें तो ये करीब 440 हमले रोज का हिसाफ बैठता है इसा है एक 41 बाई 10 की पट्टी पर 440 हमले रोज और उसके बावजूद भी 11,000 हमलों के बावजूद भी हमास जो है वो टिका हुआ है नहीं लेकिन हमास टिका हुआ है एक तरफ हूती हमास और हिजबुल्ला है दूसरी तरफ भी आईडियाफ है और ये इरान और तुर्की जिस तरह से उनके साथ खड़े दिख रहे हैं लग रहा है कि ये एसकेलेट हो रहा है और मकसर यही होगा इसरेल का और यूएस का कि ये गाजा पट्ची तक ही सीमित रहे अगर ये एसकेलेट हो गया तो पूरा वेस्ट एश्या में और पूरे विश्वबर में क्राइसिस के ही मुझे लगता है नजर आते हैं और उसका असर भारत पर भी बहुत जबरदस्त हो होगा क्योंकि तेल के जो कीमते हैं इतनी उचाई पर पहुंचेंगे ये तो आपने जो बात कही सर इतनी समझ में आती तो शायद लोग वारी नहीं करते लेकिन देखिए इसी बीच गाजा पर इसरेल के बॉम आपको दिखा रहा हूं मैं ये कैसे गाजा पर दिन हो या रा हजारों लोगों की जितना से वाँ मौत हुई है सब इस वक्त कहीं न कहीं उस खौफ के साइब में जरूर होंगे लेकिन इस बीच हमास है जो कह रहा है कि हम लोहा लेंगे और हम नहीं छोड़ेंगे तो देखिए गाजा के दोनों हिसों में इसरेली सिना ने हमले जारी कर रखे हैं आईडियाफ का फोकस उतरी गाजा पर जादा है लेकिन दक्षणी गाजा के कुछ हिसों में ये रिस्ट्राइक लगातार जारी है आपको पहले उतरी गाजा के उन इलाकों को में दिखाता हूँ यहाँ पर अल्ट्रा मॉडन ग्राफिक्स के जरीए ये 3D ग्राफिक्स आपके सामने जैसे आपसे देख सकते हैं उतरी गाजा के बीत हनून, बीत लाहिया, जबालिया, अल-जादिदा, रिमाल, गाजा सिट जोहूर, अद्दीक और अल-बुगरका में, सर ये देखिए यहां ग्राफिक्स जरीए आ रहा है, सारे आपको स्ट्राइजी दिखती है, यहां पर जिसमें आपको लगता हूँ कि इधर ही इतने अटैक क्यों हो रहे हैं? देखेगा यह जो Northern Gaza है जिस पे दो डिस्ट्रिक्ट हैं जैसे का आपने उत्री गाजा और Gaza मेन सिटी यह जो इलाका है तक्रीबन आप लगा लेजी बीस किलोमेटर और दस किलोमेटर जानी कि दो सो स्क्वेर किलोमेटर का यह इलाका है जिस पे तक्रीबन बारा लाख लोग और यही एक इलाका है जो काफी developed है और जो दक्षिन भाग है जिसके तक्रीबन ग्यारा किलोमेटर जो है वो इजिप्ट के साथ लगता है जिसको राफा बॉर्डर बोलते हैं इजिप्ट ने भी उसको रोख के रखा हुआ है इजिप्ट किसी भी महां से जो हमास के और फि देखिए यहां पर नुसरत, बुरैज, मगाजी, अल्मसदर, दीदल्बला, अलकरारा, बानी सुहेला, अबासान, अलकबीरा, खुजा खान, योनिस, अल्फुखारी, अम कमेल, अम अल्किलाब, शौकत अस्सूफी और ताल अस्सुल्तान, यह तमाम इलाके जो लाल रंग वाले जितने हिससे यहां पर बिलिंग करते वे आपको दिख रहे हैं, यहां 25 अक्टूबर के बाद भारी तबाही मची है सर, तो अभी तक हम लोग कह रहे थे कि नौर्थ गाजा से इसरेल ने कहा कि पलायन करना है, इसलिए साउथ गाजा की तरफ जाओ, लेकिन अब तो ह इसरेल और दूसरा है इजिप्ट और तीसरा है यह अपना मेडिटेरियन सी, तो क्या कर सकता है, तो क्योंकि लोग पलायन नहीं कर पारें, और वहां पे लोगों के उपर अब मुझे लगता है, इसरेल भी अब हमला करना है, यह तो लग रहा है कि अब बहुत जादा बुर इसरेल पर बलेस्टिक मिसाल मारी है, अला कि इसरेल के एरो थ्री एर डिफेंस सिस्टम ने इस हमले को नाकाम कर दिया, खूती विद्रोयों के निशाने पर इसरेल के परमाडू बेस थे, लेकिन खूती विद्रोयों की तीसरी बार इस तरह की हिमाकत उनकी फैल हुई, और दो हजार किलो मीटर, बाइस सो किलो मीटर तक की मिसाइल हूती के पास होना, ये भी एक सवाल है अपने आप में, चर्चा जब इसरेल के आडिमी बेस की हो रही है, तो ये भी बता देते हैं कि इसरेल में कहां कहां परमाडू केंद्र हैं, जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं, डिमोना में नेगेव परमाडू अनुसंधान केंद्र है, जहाँ प्लूटोनियम उत्पादन किया जाता है, अलेबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है, यहाँ परमाडू वारहेड और सुरंगे हैं, इसके अलावा फार जेखरिया, नाहल, सोरे, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाडू सेंटर हैं, जो हमास और हूती के टार्गेट पर हैं, हमास ने भी दावा किया था कि उसने रॉकेट से परमाडू बेस को निशाना बनाया था, और अब हूती ने भी बलस्टिक मिसाइल मारकर च जंग लड़ रहा है, गाजा में उसकी सीधी लड़ाई हमास से है, तो लेबनन से हिजबुल्ला और यमन से हूती विद्रोही भी उसे लगातार निशाना बना रहे हैं, ऐसे में अब अमेरिका ने भी इसरेल को सैन साजो सामान की आपूर्ती अचानक बढ़ा दी हैं, सिर् इल्टा फोर्स के तीन सो जवानों को भी तैनात करने का एलान किया है, तो ये अमेरिका फुल सपोर्ट देता हुआ इसरेल को और शायद इसरेल की सबसे बड़ी थाकत भी यही अमेरिका का सपोर्ट है, जो वहाँ पर हर तरह से उसको मदद कर रहा है, मेरे साथ ग्रुप् इसरेल के तस्वीर दिखाता हूँ, गाजा के भीतर इसरेल का जमीन पर युद्ध की सामने आ रही है, जमीन पर इसरेल की सेना अब वहाँ अपना ऑपरेशन चला रही है, लगातार वो वहाँ पर टैंकों के जरीए, बुल्डोजर के जरीए, पैदल सैनिक गाजा के अंद अब तक एर स्ट्राइक कर रही ती, जो अब तक रॉकेट मार रही थी, या टैंकों से गोले मार रही थी, वो अब यहाँ पर जमीनी सैनिक आमने सामने की लड़ाई आप हमास से और ज्यादा करेंगे, और लेडी हुई है, इसी बीच इस्रेली हाइवे पर हमास का अटैक आती है कि हमास ने कैसे वहां पर पिन पॉइंट अटैक किये हैं ये ये मिसाइल हाइवे के दाइबाई भी गिर सकती थी लेकिन बिलकुल एक हाइवे पर इस तरह की मिसाइल गिरना और एक कार का उसकी चपेट मियाना ये देखिए आप सोचिए क्या हमास की ताकत है प्रभी बेस को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हमास और हुटी तो आएए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूं कि कहां कहां हमास और हुटी के निशाने पर कौन-कौन से परमानू ठिकाने हैं गाजा मजारी संग्राम के बीच पहली बार हमास ने एक और हतियार का इ प्रोन या यू कहें कि टॉर्पीडो का इस्तमाल किया हमास ने जिस टॉर्पीडो से इस्रेल पर हमला बोला उसका नाम है अल-असफ गाइड़ेट टॉर्पीडो इसमें वारहेट ले जाने की शमता है हमास का अल-असफ टॉर्पीडो दूसरे देशों के मुकाबले छोट इसकी खास्यत यह है कि यह पहले लॉंग रेंज की मिसाइलों को डिटेक्ट करता है और फिर उसके वारहेट को ट्रैक करता है और फिर उस पर हमला बोल कर हवा में ही उसको तबाह कर देता है तो ग्रूप कार्टेन विनोद आगस्टिन आप तो इनी सब चीजों के माहिर है उस दिन आप हमें ड्रोन दिखा रहे थे हूती ने आज एक ड्रोन ब्रिगेट का यहाँ पर वीडियो जारी करके बहुत बड़ी चुनोती दे दी कि हमारे ड्रोन तयार हैं दो-दो-हजार किलो मिटर लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइलें और हमास के पास इस तरह का टॉर्पीडो चुनोती बहुत बड़ी है सर बिल्कुल निसंदे गौरव और इन्टाक्ट मैं एक किताब भी लिखना हूँ अम द्रोन बनाते हैं आप जानते ही हैं दो फेस ओफ वर जो आगे वांने वाले जो फ्यूचर वारफेर का पूरा काया पलट करके रखा हुआ है लो कॉस्ट है डिफिकल्ट त्विंटरसेप्ट है और स्ट्रेटिजिक टार्गेटिंग करता है और सर्जिकल करता है और इतना अभी मैं दर्शकों को यह बताना चाला था आप देखिए मेरे हाथ में यह ड्रोन है देखिए इसका साइस और यह कम से कम ने तो दो ग्रिनेड ले जा सकता है इसका अपना सेल्फ वेट मात्र दो 230 या 220 ग्राम है और यह इस तरह से देखिए खुल के अपना एक कार अगर ड्रोन बन जाता है अब देख रहे हैं मेरे हाथ में जो 220 ग्राम का ड्रोन कम से कम ने तो दो या त्रीन ग्रिनेड ले जाने का काबिल है और यसी ड्रोन का एक्शन हमने रशन यूक्रेन वार में देखा दा यह आते हैं स्वाम में और यह बना हुआ है देखिएगा यह बना हुआ हुए प्लास्तिक का प्लास्तिक इसमें कोई मेटल पार्ट नगी है किवाए इस मोटर के कोई मेटल पार्ट नहीं है यह किसी भी रेडार में किसी भी चीज़ में पकड़ने मिया थतो आएगा तोर अने नो hp Ser Rom ф.8 ऐसे मिद्दीन भोट हम लांच किया है और यह बिल्कुल एक लोकस्ट की तरह एक बहुर की तरह आपके उपर आके अटाक करेंगे यह चमता हमास के पास है और हमास के पास अंडर वाटर ड्रोन की जो आपने जिक्र की मैं दस दिन पहले इसके बारे में बात कर रहा था अंडर वाटर ड्रोन ही नहीं उनके पास यह भी कि मिजट सब्मारीन भी है जो हमस के जो अनगोर्ड से साथ आपकर हुर Colon के साथ वह अ ऐसक दरह के लिग को इस्रीका वहलें थे एक बहुत ही मदफ़ून सवाल आपसे शुरू ने उठाया था वह था सारी जो मुसलिम फॉर्ड ऑर इस्लाम के जो लोग हैं अगर ये एकठा आ गया है, तो क्या होगा? यह बहुत ही मौत्कून सवाल क्यूं क्यूं है? क्यूंकि अभी शिया और सुन्मी करबला के बाद, AD680 के बाद एक दुसरे के खिलास हैं, जो हम जानते ही हैं, चाह सुनी कहीं मिल जाते हैं, तो एक दुसरे को मानने बतुल आते हैं, लेकिन उनके बीच में भी अभी एक ता नजर आना शुरू हो गया है, और यह जो लफज हम सुनते हैं, तेरा मेरा रिष्टा क्या, लाहिला आईगि यह जो अगर हुआ, तो यह सब लोग अपना पैसा जोकेंगे, टेकनालोजी जोकेंगे, यह इसराईल के लिए, इसराईल न्यूक्लियर फेसिलिटी के लिए, वेस्टरन वर्ल्ड के लिए और सारी दुनिया के लिए, बहुत बड़ा खत्रा है, तो जड़ा हम इसकी जगापर नुकलर फेसिल्टीज हैं जिनको हमास, हूती इस तरह निशाना बना सकते हैं। इसरेल में कहां कहां परमाणू केंदर हैं या आपके सामने जो हूती और हमास के टार्गेट पर हैं। डिमोना में नेगेव परमाणू अनुसंधान केंदर है जहां प्लूटोनियम का उत्पादन किया जाता है। अलाइबन में इसरेल का दूसरा सबसे बड़ा वेपन स्टोरेज सेंटर है जहां परमाणू वारहेड और सुरंगे हैं। इसके लाबा फार जेखरिया, नहल सोरेक, योदेफट, तिरोश और रफाइल में भी इसरेल के परमाणू सेंटर हैं। इसरेल के दुर्गटना के बाद जैपोरीजिया में कुछ परमाणू दुर्गटना ना हो जाए, इसके खत्रे लगातार वहां पर मंड़ा रहा है। इसरेली फोर्स ने पहले उसे सरेंडर का कई बार मौखा दिया। इसरेली फोर्स ने उसकी लोकेशन पर टार्गेटेड अटैक किया। इब्राहिम बियारी तो मारा गया लेकिन उसमें और भी लोग मारे गए। इस अटैक के बाद जो हालात हैं उसके हिसाब से कैजवल्टी बढ़ेगी तो हालात और विध्वनसक होंगे। अर्दोवान जैसे मुस्लिम नेताओं की अपील बढ़ेगी। हलाकि साओधी अरब ने कहा है कि युद रुके तो इसरेल से रिष्टे सामाने करेंगे। तो मुस्लिम देशों में अभी एक राइड नहीं है। आईए इससे पहले कि हम अपने मेमानों से इस पर बात करें आपको कुछ तस्वीरे दिखा देते हैं। जबालिया कैम्प में तीन मिनट में पचास लोगों की मौत हो गई जिसको लेकर पूरी दुन्या में अब इसरेल के खिलाफ घुसा दिख रहा है। यह उसी जबालिया कैम्प की तस्वीरे हैं जहां आप देखिए बंबारी के बाद लोग कैसे वहाँ पर उसी मल्मे में उसी आग के बीच लोगों को ढून्टे हुए। अपने ग्यारा सैनिकों की मौत की बात मानी है। इसरेज मिशलोव्सकी, कारपूरल लियोर सिबनोविड्स, यह तमाम जो सैनिक, कारपूरल इदो ओवादिया और सारजेंट द्रोई दावी, यह सैनिक, ग्यारा सैनिक इसरेल ने खोए है। हलाकि वार है और जाहिर सी बात है, वार में कहा था इसरेल ने कि हम अपने किसी बड़े से बड़े नुकसान के लिए तयार हैं लेकिन हमास को छोड़ेंगे नहीं। लेकिन फिर से अपने कोर मुद्व पर आएं प्रोफेसर मेताब सिंग। साओधी अरब जब यह कह दे कि हम वार खतम हो तो इसरेल से सामान रिष्टे कर लेंगे, तब तो यह बताता है कि मुस्लिम वर्ल्ड में एक राइड नहीं है इसरेल के खिलाप, अधरवाइस अभी में खुल कर कभी नहीं बोला है, और इस वार में भी साओधी अरेबिया यह सुनिश्चित करने में लगा हुआ है कि किसी तरह यह युद्ध थमें, तो वो फिर से अपने USA का जो नज़दीक आने का एक एजेंडा था उसका, वो आगे बढ़ा सके, और सिर्फ साओधी अरे हमास के देश है, जॉर्डन ले लें, इजिप्ट ले लें, लेकिन इजिप्ट इसके लिए कभी तयार नहीं हुआ, यही हाल कुछ वो जॉर्डन के लिए चाते थे, लेकिन साओधी अरेबिया का सबसे बड़ा अब्जेक्शन है कि हमास मुस्लिम ब्रदर हुड का पार्ट है, जो मुस्लिम ब्रदर हुड एक तरह से इस्लामिक डिमॉक्रसी पूरे में स्टेशिया में चाता है, और वो इजिप्ट उसका अड़ा है, और इसी तरह जितने भी लेकिन आपने एक बड़ी बात कही कि जनता और उनके जो नेता है उनमें एक राए नहीं है, लेकिन कु आपने लंडन में देखी, आपने पैरिस में देखी, लेकिन अब यहुदी धर्म मानने वालों के खिलाफ वहां हिंसक घटनाय बढ़ रही है, उनके खिलाफ समाज में उनको वहां पर जलील करने की घटनाय बढ़ रही है, उनके खिलाफ हेट क्राइम दिख रहे हैं, आप की राजदानी पैरिस में तो रातो रात यहूदियों के घरों पर डेविट स्टेंसल सितारे का निशान बना दिया गया जो यहूदी आस्था, धर्म, परमपरा और राजिका प्रतीक है यानि वो मार्किंग कर रहे हैं यानि वो बता रहे हैं कि यह घर जिसमें यहूदी रहत यह मार्किंग बहुत अपने आप में बहुत कुछ कहती है लेकिन जिस हेट क्राइम के मैं बात कर रहा हूं गाजा में इसरेल और हमास की जंग के बीच लंडन में यहूदियों और मुसल्मानों के खिलाफ हेट क्राइम अचानक काफी बढ़ गया है आप देखिए यहूदिय में 15 घटनाएं सामने आई थी जो बढ़कर बहुत जादा हो गए अब यहीं हम ग्राफिक्स आपको दिखाएं यह 15 घटनाएं 2023 में बढ़कर 218 हो जाती है यहूदियों के खिलाफ केवल लंडन में 1-18 अक्टूबर के बीच यानि करीब साले 1300 परसंट का इजाफा हलाकि को भी निशाना बनाए गया है उनके खिलाफ भी घटनाएं हुई है इसी दर्मियान 1-18 अक्टूबर के दौरान अगर बात करें तो जहां 2022 में 42 घटनाएं रिपोर्ट हुई थी वो अब बढ़कर 101 हो गई है यानि यह 140 फिजदी जादा है लेकिन कंपैरिजन कोई नहीं है यहूदी धर मानने वालों के खिलाफ जादा हो रहा है यह दिख रहा है इन आकलों में कोशिश करेंगे क्योंकि यह दो बहुत बड़ी खबरें हैं लेकिन घाज़ा में इसरेल और हमास की जंग के बीच कुछ देशों में खलीपा बनने की होल मची हुई है पहले इसकी बात करते हैं इन देशों में एक बड़ा नाम है तुर्किये का जिसके राश्ट्रपती र किलाब सन्युक्त सेना बनाने के लिए तुर्किये अपना योगदान भी देने को तैयार है जाहिर है एर्दवान की इस अपील का मकसद गाजा की जंग को इसरेल बना मुस्लिम देश करना है तुर्किये के राश्ट्रपती ने गाजा में इसरेल के हमले को जल्द से जल्द रोकने की अपील भी की है उन्होंने बेहद सक्ट लह्जे में कहा कि ऐसा लगता है कि इस्रेल ने अपना आपा खो धिया है अर्दोवण ने इस्रेल को युद्ध अपरादी बताते हुए उसे इंसाफ के कटगरे में ख़़ा करने की बात भी की है उन्होंने गाजा मेजरेल के युद्ध परादों में अमेरिका और यूरॉप के शामिल होने का आरो भी लगाया है तो जब इतनी बड़ी बड़ी बाती ये कर रहे हैं जनाब तो आईए आपको बताते हैं कि रेसब तैयब अर्दोवान है कौन और वो क्या उनका प्रोफाइल है जरा बिग वॉल पर आपको बताते हैं देखें लगातार तीसरी बार तुर्किये के राश्क्रपती चुने गए हैं इससे पहले वो अर्दोवान लगातार तीन बार प्रधान मंत्री रह चुके हैं तुर्किये पर लंबे समय तक शासन करने के मुस्तफा कमाल आतातुर्क के रिकॉर्ड को तोल चुके हैं अर्दोवान दुनिया भर में मुसल्मानों के मुद्दे पर काफी मुखर रहते हैं ये बात अब पूरी दुनिया जानती है कि एर्दोवान की चाहत है कि वो मुस्लिम देशों के सबसे बड़े नेता बने तुर्की के नेटो का सदस्य होने के बाबजूत उन्होंने रूस यूकरेन की जंग में पश्चमी देशों के उलट भी रुख अपनाया था तो तुर्कीय नहीं इरान भी गाजा की जंग में इसरेल के खिलाफ मुस्लिम देशों को लामबंद करने में जुटा हुआ है आजी अंकारा में तुर्कीय और इरान के विदेश मंत्रियों की एक बैठक होनी है इस बीच इरान के सबसे बड़े धार्मिक नेता ने बड़ा बयान दिया है इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला अली खामनेई ने कहा है कि फौरण गाजा पर बंबारी रुकनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल को तेल और खाने पीने की चीजों की आपूरती रोक देनी चाहिए मुस्लिम देशों को इसरेल से आर्थिक रिष्टे भी नहीं रखने चाहिए तुर्किये की तरह ही इरान के भी सर्वोच निता ने मुस्लिम देशों से इस्रेल के खिलाफ एक जुट होने की अपील की है अब ये जो सवाल है कि ये जो तुर्किये और इरान की अपील कर रहे है क्या ये वाकई हो रहा है क्या यमन ने जिस तरह से वार क्या अनाउंस्मेंट कर दिया क्या यमन ने जिस तरह से एलान कर दिया जिस तरह से हुटी, हेजबुल्ला, हमाज सब एक साथ इस्रेल को निशाना बना रहे हैं क्या दूसरे बड़े देश, बड़े मुस्लिम देश गाजा पर इसलामिक देशों को फैसला करना होगा इसलामिक देशों को इसरेल के हमले रोकने होंगे यहुदी देश में तेल और खाने का निर्यात बंद करना होगा यहुदी देश से आर्थिक सयोग बंद करें इसलामिक देश यह इलान ने कहा है इसे बीच इज्रेल हमास जंग से एक बड़ी कबर आ रही है गाजा में मरने वालों का आखड़ा बढ़ गया है हमले में अब तक 8796 लोगों की मौत हो चुकी है इज्रेल के हमले में गाजा में मौत का आखड़ा लगतार भलता जा रहा है मरने वालों की संख्या बढ़कर 8796 हो गई है गाजा और जब हम बात गाजा की कर रहे हैं तो अक्सर आपके जहन में आता होगा कि गाजा में लोगों के घरों में इतनी सुरंगे हैं तो फिर वो वहाँ पर वो लोग वहाँ उन सुरंगों में क्यों नहीं चले जाते खूती मिसाइल का विनाशक यहां पर आपको दिखाते हैं इसरेल का डिफ़ेंस सिस्टम हो अधिया जो आसमान से आने वाले किसी भी खत्रे को चाहे वो मिसाइल हो ड्रोन हो एर क्राफ्ट हो उसको पल भर में खाक कर सकता है यह उसका एक टेमो यहाँ पर आप देखिए एक वीडियो उसका जारी किया गया है कर देखिए इसमें बात करने के लिए मेरे साथ एक बड़ा पंधायल मेरे साथ इस वक्त लेफ्ट ने जनरल संजय कुल करनी है इस डिफेंस एक्सपर्ट सर बहुत स्वागत है आपका मेरे साथ ग्रूप कैपटन विनोद आउकस्टीन है और विनोद आउकस्टीन साब आज आपको फिर कुछ ऐसा सर्प्राइजिंग दिखाने वाले एलिमेंट जो आपने इससे पहले कभी नहीं देखा होगा सर आपका भी बहुत स्वागत है और मेरे साथ प्रोफेसर अमिताप सिंग है जो इन मामलों को बहुत अच्छे से समझते हैं लेकिन जनल कुलकरणी I'll start from you sir मैं आप से शुरू करूँगा ये जो गाजा में हम सुरंगे दिखा रहे हैं हिजबुल्ला की सुरंगे दिखा रहे इन सुरंगों का क्या वकत आ चुका है जिस तरह से दरशारा है जो गाज़ापट्टी है और यह जो हरी आप देख रहें है यह गाज़ापट्टी जो तक्रीबन आप लगा सकते हैं । और वो इनको जो जाल बिछा रखा है इनोंने सुरूंगों का उसमें वो फस जाएगा और उस फसने के बाद इसराइल जो हार माननी पड़ेगी इसराइल को लेकिन शायद उसको इस बात के अहसास पे हुआ कि इसराइल ने जो है थोड़ा बहुत जो तमाचा लगा उस इसराइल की जो लड़ाई है वो वाकि बहुत बहुत खतरनाक है और इसलिए जो मलबा बन रहा है दबा करके जो फारिंग हो रही है गाजा पटी के उपर उसका मकसद ही है कि सुरंगों का इंट्री है एक्जिट पॉइंट है उसको बंद किया जाए गैस का इस्तिमाल किया झाल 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 झाल